अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप ठीक ठाक होगे, मज़े में होगे और जमकर पढ़ाई कर रहे होगे। वन शॉट लेक्चर सीरीज़ में आज का जो हमारा टॉपिक है that is the phenomena of work power and energy. ये क्विक रिवीजन सीरीज़ या टॉपिकल वन शॉट लेक्चर है किन लोगों के लिए? बेटे अगर आप बोर्ड के स्टूडेंट हो और एक बार आप अपने कोचिंग में, कॉलेज में या मेरी क्लास 11 की प्लेलिस्ट से डिटेल वाले लेक्चर्स कंप्लीट कर चुके हो जहां हमने डेरिवेशंस वगैरह सारी की थी, और अब आप पूरे चैप्टर को एक शॉट में रिवाइज करना चाह रहे हो या कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग इन्हेंस करना चाह रहे हो, तो आपके लिए ये आइडियल लेक्चर है। सिमिलरली बेटे अगर आप इंजीनियरिंग या मेडिकल कॉलेज के एंट्री टेस्ट की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि ज़ाहिर है एंट्री टेस्ट के अंदर एमसीक्यूज आते हैं, डेरिवेशंस तो आपसे कोई नहीं पूछेगा, और आप चाह रहे हो कि आपको किताब में लिखी हुई चीज़ें समझ में आना शुरू हो जाएं, तो उसके लिए चीज़ें रिवाइज कर रहे हो, तो आपके लिए भी आइडियल लेक्चर है। आप नोट करोगे कि हम हमारा कोई भी कॉन्सेप्ट उठाएंगे बेसिक से और उसको बिल्डअप करते हुए एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे, और साथ ही साथ पास पेपर में, चाहे वो किसी अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज का हो, चाहे वो किसी अच्छे मेडिकल कॉलेज का हो, जितने पास पेपर के क्वेश्चंस आए हुए हैं वो सारे के सारे हम यहाँ पर साथ-साथ बनाते जाएंगे। ठीक है बेटे, स्टार्ट करते हैं। वर्क पावर एनर्जी, छोटा सा आसान सा मासूमाना चैप्टर है। जो जो कुछ इसमें से वो आपसे पूछता है वो हम सब कुछ डिस्कस करते हुए जाएंगे। सबसे पहले अपने पास हेडिंग लगा लीजिए वर्क। ठीक है, पहले वर्क पढ़ेंगे, फिर एनर्जी पढ़ेंगे, then we will move towards power. Work को डिफाइन कैसे करते हैं, क्या होता है वर्क डन। अब देखो भैया, जब भी हम कभी आगे पीछे किसी से पूछते हैं ना, क्या आपने काम किया, क्या आपने काम किया, सब बोलते हैं हाँ मैंने पूरे दिन में बहुत काम किया। एक बंदा अगर कंप्यूटर टेबल पे बैठा हुआ है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, सॉफ्टवेयर लिख रहा है बैठा हुआ, वो भी उसके नज़दीक वो बहुत काम कर रहा है। इसी तरह आपके जैसा एक बच्चा जो Physics पढ़ रहा है सुबह से शाम तक, सर बिलाल के लेक्चर देखे जा रहा है, वो भी बहुत काम कर रहा है। मेरे जैसा एक निकम्मा जो लेक्चर बना रहा है, हमें लगता है हम भी बहुत काम कर रहे हैं। एक मजदूर जो सर पे कुछ उठा के खड़ा हुआ है, उसे लगता है वो भी बहुत काम कर रहा है। अब पहले ये समझ लेना यहाँ पे कि भैया डेली रूटीन के अंदर जो वर्क डन होता है और Physics जिसे वर्क डन कहता है, इनमें बहुत फ़र्क है। डेली रूटीन में हर वो काम जो करने से जान जा रही हो, जिसको करने से स्वेटिंग हो रही हो, जिसको करना मेहनत तलब लग रहा हो, हर वो काम हमारे नज़दीक क्या होता है, वर्क डन। जैसे Physics करना बहुत सारे लोगों के लिए बहुत मुश्किल काम है, क़यामत आ जाए लेकिन Physics ना आए वक्त से पहले, तो Physics पढ़ना उनके लिए एक बहुत बड़ा टारगेट होता है, काम होता है। Physics की दुनिया में ऐसे किसी भी चीज़ को वर्क डन नहीं कहते। Physics की दुनिया में वर्क डन क्या है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि यहाँ जितने बच्चे बैठे हुए हैं सब रिवीजन पर्पस के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है। ऑल्दो अगर आप पहली दफ़ा भी देख रहे हो आपको सब समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। वर्क डन क्या होता है Physics की दुनिया में? बेटे आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, आपने उसके ऊपर ताकत लगाई और आपके ताकत लगाने के नतीजे में उसने कुछ फासला कवर किया।
तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वर्क डन मिल जाएगा। सर फिर बताएं, देखो एक डब्बा था, इस डब्बे पे आपने ताकत लगाई। मान लीजिए मेरा बेटा यहाँ कहीं पे मेरे पास एक कोई बक्सा था, एक कोई बॉक्स था, आपने क्या करा, इस बॉक्स के ऊपर फोर्स अप्लाई करी, जिसके नतीजे में बॉक्स आगे गया और उसने कुछ डिस्टेंस कवर किया। इसको हम कहते हैं भैया work is done. Work is done. Work क्या है? प्रोडक्ट है। किस किस का भैया? फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट है। अब यहीं तक की कहानी रहती अगर आप बचपन में क्लास टेन में या छोटी क्लासेस में पढ़ रहे होते थे, क्या पढ़ते थे? Work done is the product of force and displacement. अब यहां पे कुछ और चीजें निकल के आती हैं सामने, क्या आती हैं सर? देखो बेटे, हमें ये बात पता है कि जो फोर्स है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है और जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी एक क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। और वेक्टर को वेक्टर से मल्टीप्लाई करने के दो तरीके होते हैं, या तो आप डॉट प्रोडक्ट लेते हो या आप क्रॉस प्रोडक्ट लेते हो। वेक्टर्स का देखा होना बहुत ज़रूरी है आगे चलने के लिए। तो मैं ये मान के चलूंगा कि आपने वेक्टर्स ऑलरेडी रिवाइज किया हुआ है जो मैं प्रीवियसली अपलोड कर चुका हूं। तो बेटे जब हम वर्क डन को डिफाइन करते हैं, हम कहते हैं work done is the dot product of force and displacement. Sir अब डॉट प्रोडक्ट से क्या मुराद है? बेटे डॉट प्रोडक्ट से ये मुराद होती है कि आपने दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई किया और आंसर में एक अदद क्या आ रहा है, स्केलर आ रहा है। इस पर अभी और भी बात करते हैं। फिलहाल पहले ये समझ लो वर्क डन की डेफिनेशन Physics के लिहाज से क्या है। Work done is the dot product of force and displacement. आपने किसी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई करी और फोर्स लगाने के नतीजे में बॉडी ने कुछ फासला कवर किया, कुछ डिस्प्लेसमेंट कवर किया। अगर आप इन दोनों वेक्टर्स को मल्टीप्लाई कर दोगे, कैसा मल्टीप्लाई? डॉट मल्टीप्लाई, तो नतीजे में जो प्रोडक्ट निकल के आएगा उसको अपन लोग क्या कहते हैं, वर्क डन कहते हैं। अच्छा भैया, अगर मैं यहां पे इसको ओपन करता हूं तो हमें ये नजर आ रहा है भाई साहब फॉर्मूला क्या बन जाएगा, F S cos of theta. अगर किसी के जहन में आ रहा है कि मैंने ये फॉर्मूला कैसे लिखा है, तो मेरा बेटा मैं फिर वही कहूँगा कि आप एक बार वेक्टर्स रिवाइज कर लो। उसमें मैंने आपको डॉट प्रोडक्ट सिखाया था कि A dot B equals A B cos theta. Vector A dot multiply by vector B, ये क्या चीज है, ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये क्या है, बी वेक्टर का magnitude, and theta is the angle between A and B. ये थीटा कौन सा एंगल है? ये थीटा मेरा बेटा हमारे पास कहलाता है म्यूचुअल एंगल, या इसको मैंने आपको एक और नाम देना सिखाया था जिसको हम कहा करते थे टेल टू टेल एंगल। दो वेक्टर की टेल के दरमियान में बनने वाला एंगल, यानी कि ये अगर मिसाल के तौर पे डिस्प्लेसमेंट है, ये मिसाल के तौर पे मेरा बेटा फोर्स है, तो इन दोनों की जहां टेल मिल रही होगी उसके दरमियान में बनने वाला जो एंगल होता है उसको हम यहाँ पे किससे शो कर रहे होते हैं, थीटा से शो कर रहे होते हैं। समझ आती है इतनी बात? फिलहाल हमें क्या समझ में आ गया? फिलहाल ये समझ में आ गया कि भाई वर्क डन है क्या। वर्क डन एक स्केलर क्वांटिटी है। अच्छा, स्केलर और वेक्टर में फर्क किस चीज का होता है? डायरेक्शन का होता है। वेक्टर के पास डायरेक्शन होता है, स्केलर के पास डायरेक्शन नहीं होता। अब आप पहचानोगे कैसे? ये चीज मैं रिवाइज करा रहा हूं, वेक्टर्स में हमने ऑलरेडी पढ़ी हुई है। हमें पता है भाई साहब कि हमारे पास तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस होते हैंगे।
एक राइट साइड पे जो जा रहा है एक्स एक्सिस, अपवर्ड जो जा रहा है वाई एक्सिस, और ऐसे बाहर की तरफ जो आ रहा है this is Z axis. अगर कोई बॉडी हमारी एक्स के अलोंग मूव करती है या एक्स के अलोंग डायरेक्शन को शो करने के लिए हम यूनिट वेक्टर यूज करते हैं आई कैप। वाई के अलोंग डायरेक्शन को यूज करने के लिए, अ, वाई के अलोंग डायरेक्शन को शो करने के लिए यूनिट वेक्टर यूज होता है जे कैप। जेड के अलोंग डायरेक्शन को इंडिकेट करने के लिए यूनिट वेक्टर कौन सा होता है, के कैप। मैंने आप लोगों को वेक्टर की पहचान बताई थी कि अगर कभी भी वेक्टर लिखा हुआ है तो आप कैसे पहचानोगे। वेक्टर के पास डायरेक्शन होती है, तो आपके पास जैसे मिसाल के तौर पे आपके पास फोर्स कहीं पे ऐसे लिखी हुई है, three I cap minus four J cap plus का टू के कैप। तो इससे बेटे क्या मुराद है? इससे मुराद ये है, ये जो फोर्स है इसका एक्स के अलोंग कंपोनेंट थ्री है, इसका माइनस वाई के अलोंग कंपोनेंट फोर है। माइनस वाई इसलिए कि ये जे कैप के साथ माइनस आ रहा है। अगर अपवर्ड प्लस वाई है तो डाउनवर्ड क्या होगा, माइनस वाई। ऊपर के लिए प्लस जे कैप है तो नीचे के लिए क्या होगा, minus J cap. Similarly Z के अलोंग इसका कंपोनेंट कितना है, टू है। और अगर मुझे इस फोर्स का मैग्नीट्यूड निकालना होगा तो अल्टीमेटली मैग्नीट्यूड क्या होता है, under root x square plus y square plus z square. X कितना है यहाँ, थ्री, वाई कितना है यहाँ, माइनस का फोर, जेड कितना है यहाँ पे बच्चे, टू हो गया। ये ये सब हम ऑलरेडी सीख चुके हैं करना। थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, टू का स्क्वायर फोर, नौ प्लस नौ प्लस सोलह पच्चीस, पच्चीस प्लस चार उनतीस, तो under root twenty nine newton. Solve करेंगे फाइव पॉइंट फोर समथिंग आ रहा होगा। खैर आगे चलते हैं हम जरा, ठीक है। तो वर्क डन हमें समझ में आ गया, डॉट प्रोडक्ट होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का। साथ साथ हमें यह भी नजर आ रहा है कि वर्क डन हमारे पास कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी क्यों है? क्योंकि इसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है। सर आपको कैसे पता चला? ऐसे पता चला कि मुझे वर्क डन के बारे में पता है कि वर्क डन को इंडिकेट करने के लिए आपको डायरेक्शन नहीं चाहिए। आपको पता चल गया भाई फलाने डब्बे के ऊपर इतनी ताकत लगी, उसने इतनी डिस्प्लेसमेंट कवर करी, दोनों का डॉट प्रोडक्ट लिया तो वो मिल जाएगा। वरना आप टेक्निकली यहां से भी आंसर कर सकते हो। जब कभी भी दो वेक्टर्स आपस में डॉट मल्टीप्लाई होते हैं तो उनका जो आंसर आता है वो हमेशा क्या होता है, स्केलर होता है। यहां से भी पता चल रहा है। अच्छा, अब अगर मैं आपसे पूछता हूं कि भैया वर्क डन की यूनिट बताइए, तो देखो यूनिट क्या-क्या बन सकती है इसकी। अगर हम एसआई सिस्टम की बात करें तो एसआई सिस्टम जो स्टैंडर्ड इंटरनेशनल है, फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट की यूनिट क्या है, मीटर। तो न्यूटन मीटर बन जाएगा, या इसको अपन लोग जूल भी कहते हैंगे, न्यूटन मीटर या जूल। अच्छा एक और चीज देखो जरा, ये जो न्यूटन मीटर है मेरा बेटा, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, न्यूटन की जगह पे मैं लिख सकता हूं kilogram metre per second square, हाँ या ना, और मीटर आ गया एज it is. ये कैसे लिखा सर आपने? बच्चे जो न्यूटन है ये किसकी यूनिट है?
हमें याद पड़ रहा है कि न्यूटन हमारी यूनिट किसकी है? फोर्स की है। और फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? मास टाइम्स एक्सेलरेशन। तो मास की यूनिट क्या है? किलोग्राम। एक्सेलरेशन क्या है? Metre per second square. Sir आपने ये यूनिट ऐसे क्यों लिखी? बेटे ताकि मैं इसकी आपको डायमेंशन निकाल के दिखा सकूं। ये सब चीज़ें जो मैं बोलता जा रहा हूँ ना भैया, इसको टू एक्स की स्पीड पे लगाकर देखने के बजाय साथ साथ नोट्स बनाते जाना ताकि आपके लिए चीज़ें रिवाइज करना आसान रहे। अच्छा, किलोग्राम मास की डायमेंशन क्या होती है? M. M into M, M क्या है? मीटर, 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 मीटर सा मीटर स्क्वायर। और मीटर की डायमेंशन क्या होती है? एल। तो दो बार लिखा हुआ है, मल्टीप्लाई हो रहा है तो एल स्क्वायर आ गया। एस क्या है? सेकंड। सेकंड किसके लिए? टाइम। तो ऊपर क्या आ गया? टाइम का स्क्वायर। क्या बन गया ये? एम एल स्क्वायर टी की power minus two. This is the dimension of work done. अब आपका एग्जामिनर अक्सर आपसे सवाल पूछता है कि भाई सेम यही डायमेंशन और किस फिजिकल क्वांटिटी की होती है, तो अपने पास नोट डाउन कर लीजिएगा, सेम यही डायमेंशन आपके पास टॉर्क की भी होती है। टॉर्क, वो जो आप पढ़ते हो ना, turning effect of a force, बचपन में आपने कभी ये फॉर्मूला पढ़ा होगा, tau equals F into D. Actual formula है R cross F. R position vector होता है, एफ फोर्स होता है, इनका क्रॉस प्रोडक्ट जो होता है वो टॉर्क के बराबर होता है। ये भी एक फॉर्मूला है, ये tau equals R cross F से ही ड्राइव हुआ हुआ है। इसमें एफ से मुराद फोर्स है, डी से मुराद मोमेंट आर्म होता है। मोमेंट आर्म क्या होता है? जिस पॉइंट पे फोर्स लग रही है वहां से लेके जो पिवट वाला पॉइंट है जहां पे उसने घूमना है वहां तक का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, वो सब हम पढ़ेंगे जब रोटेशनल मोशन आपको पढ़ा रहे होंगे। फिलहाल आप यह देखो कि tau equals F into D, F की यूनिट क्या है? न्यूटन। मोमेंट आर्म एक डिस्टेंस है, भले परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो लेकिन है तो डिस्टेंस, और डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है? मीटर। तो जब आप न्यूटन मीटर की डायमेंशन निकालोगे तब भी यही निकल कर आएगी। तो टॉर्क और वर्क डन इनकी सेम डायमेंशन होती है। आप आगे चल के देखोगे एनर्जी की भी सेम डायमेंशन होती है। क्यों? क्योंकि देखो भैया न्यूटन मीटर को आप क्या कहते हो? जूल कहते हो, और एनर्जी का यूनिट क्या होता है? वो भी तो जूल होता है। ठीक है, तो माजी में कई दफा ये क्वेश्चन पूछा गया है कि टॉर्क की डायमेंशन या वर्क डन की डायमेंशन किसके सिमिलर है। वर्क की डायमेंशन टॉर्क के और टॉर्क की डायमेंशन वर्क के सिमिलर है। ठीक है भैया। अच्छा, एक हमने इसकी यूनिट पढ़ ली जूल, ये तो एसआई वाली यूनिट हो गई, या इसी को हम एमकेएस वाली यूनिट भी कहते हैं। एसआई एमकेएस का एडवांस वर्जन है, पढ़ चुके हैं हम ये बात चैप्टर नंबर वन में। इसी तरह मेरा बेटा आपके पास एक यूनिट होती है बीटीयू, ये होती है ब्रिटिश इंजीनियरिंग सिस्टम में। हमारे पास एक बीटीयू बराबर होता है one zero double five joules के। ये फ्री के नंबर हैं, कभी कभार पूछ लेता है, एक बार माजी में पूछा हुआ है कि एक बीटीयू में कितने जूल्स होते हैं। आपको पता नहीं याद है या नहीं याद है, मैं आपको मिसाल से रिवाइज करा देता हूं।
आ, पुराने ज़माने में ना एक छोटे वाले एसी का इश्तिहार आया करता था, मेरा ख्याल है मित्सुबिशी स्लिम हुआ करता था उसका नाम, if I am not wrong, बता देना मुझे अगर मैं गलत कह रहा हूँ। मित्सुबिशी स्लिम, जिसमें ना उनका एड का मोटिव ये था कि भाई आप एसी के साइज़ पे नहीं जाएं, आप देखें ये कूलिंग कितनी धमाकेदार जानदार करता है। तो वो एक खातून अदाकारा थी उसके अंदर, ये एक खातून जो एड बना रही थी वो ये कहा करती थी उसके अंदर कि आप इसके साइज़ पे नहीं जाएं, आप ये देखें कूलिंग कैसे करता है, पूरे बी टी यूज़ और पूरी कूलिंग, पूरे बी टी यूज़ और पूरी कूलिंग। तो पूरे B T Us, B T U stand for British thermal unit. पता बना पता बता उन्हें कख कुछ नहीं होगा, वो जो एड शूट कर रही थी कि बी टी यू क्या है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए बी टी यू क्या है, एक यूनिट है वर्क डन का। ठीक हो गया। अच्छा, सिमिलरली मेरा बेटा जब हम लोग सब एटॉमिक लेवल पे काम करते हैं ना, सब एटॉमिक लेवल पे जब हम क्लास ट्वेल्थ के अंदर मॉडर्न फिजिक्स पढ़ेंगे, एटॉमिक स्पेक्ट्रा पढ़ेंगे, न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ेंगे, जहां हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, पॉजिट्रॉन, फोटॉन इनकी बात करते हैं, they are very small particles, very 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 small particles. Electron का मास कितना है, 9.1 पावर माइनस थ्री वन किलोग्राम, इतना छोटा मास है। तो जब इतना छोटा मास होता है ना, वहां पे joule is a very large and very huge unit of energy. तो वहां पे हम, हम यूजुअली जूल को यूज नहीं करते, हम वहां पे इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूज करते हैं। तो मेरा बेटा एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है 1.6 पावर माइनस नाइनटीन जूल के। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है 1.6 पावर माइनस नाइनटीन जूल के। अच्छा बेटे, एक चीज़ मैं यहाँ पे, अ, आपको बता दूं कि इसमें से कोई भी चीज़ ना रट्टा नहीं है। जब हम ये चैप्टर पढ़ रहे होंगे ना तो आपको ये सब निकालना समझ में आ जाएगा। जब हम हीट एंड थर्मोडायनामिक्स पढ़ेंगे तो ये सीख लेंगे, जब हम सब एटॉमिक लेवल पे बात करेंगे तो ये आपको बताऊंगा ये कैसे आया। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पूरा कॉन्सेप्ट है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का, वहां पे हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट, प्रोटॉन वोल्ट दोनों डिफाइन करते हैं। वन शॉट में भी आएगा अभी ये सब, ठीक है। इसी तरह जब हम करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ेंगे वहां हमें एनर्जी का एक और यूनिट मिलेगा, that is kilowatt hour. One kilowatt hour हमारे पास बराबर है 3.6 टेन की पावर 6 जूल्स के। ये मेरा बेटा हमारे पास कमर्शियल यूनिट है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। क्या मतलब सर? बच्चे आपके घर में कभी ना कभी बिल तो आया होगा बिजली का। जब बिल आता है बिजली का तो उस पर कहीं ना कहीं लिखा होता है आपने इस महीने कितने यूनिट्स इस्तेमाल करे, 400 यूनिट यूज़ करे, 500 यूनिट यूज़ करे, 600 यूनिट यूज़ करे, 1500 यूनिट यूज़ करे, तो उस हिसाब से आपका बिल बनता है। एक यूनिट का मतलब होता है एक किलोवाट आवर और एक किलोवाट आवर का मतलब है 3.6 पावर 6 जूल्स। इसको ऐसे समझ लो, अगर किसी के घर में बिल आया और उसमें लिखा हुआ है कि उसने एक यूनिट इस्तेमाल किया पूरे महीने में, कितना? एक यूनिट इस्तेमाल किया, तो इसका मतलब उसने 3.6 पावर 6 जूल की एनर्जी यूज करी पूरे मंथ के अंदर। ठीक है मेरा बेटा। अच्छा ये हो गया हमारे पास। इसी तरह जैसे मैंने आपको एसआई में इसका यूनिट बता दिया, इसी तरह मेरा बेटा हमारे पास सीजीएस के अंदर भी इसका यूनिट होता है।
देखो एसआई में हमारे पास क्या था, न्यूटन मीटर। न्यूटन किसके लिए है, एक मिनट चेक कर लूं, नजर भी आ रहा है। एसआई में हमारे पास क्या है, न्यूटन मीटर। एसआई में हमारे पास क्या था मेरा बेटा, न्यूटन मीटर। न्यूटन किसके लिए होता है, फोर्स के लिए होता है। मीटर किसके लिए होता है, मीटर होता है लेंथ के लिए। सीजीएस के अंदर फोर्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं डाइन से। किससे करते हैं, डाइन से। और लेंथ को रिप्रेजेंट करते हैं सेंटीमीटर से। तो जो यूनिट वर्क डन का एसआई के अंदर न्यूटन मीटर है, सीजीएस में जाके वो क्या बनता है, डाइन सेंटीमीटर। ठीक है, और ये भी जहन में रखना कि एक न्यूटन मीटर या एक जूल मेरा बेटा बराबर होता है टेन की पावर सेवन डाइन सेंटीमीटर के। ये कैसे निकाला ये मैं बता भी देता हूं भैया। एक न्यूटन में होते हैं टेन की पावर फाइव डाइन और एक मीटर में होते हैं टेन की पावर टू सेंटीमीटर। करके देख लो ना, एक न्यूटन में क्या हो गया, टेन की पावर फाइव डाइन। अरे भैया हम कर देते हैं, चलो हम कर देते हैं यहाँ पे, देखो इधर, समझो इधर, ये सब चीजें नोट करते जाना मेरा बेटा, आपके शॉर्ट नोट्स बनते जाएंगे और तैयारी होती जाएगी। देखो एक न्यूटन मीटर, देखो जरा, एक न्यूटन में होता है टेन की पावर फाइव डाइन। सिमिलरली एक मीटर में होता है टेन की पावर टू सेंटीमीटर। तो भैया मिला के क्या बन गया, टेन की पावर सेवन डाइन सेंटीमीटर। ये जो डाइन सेंटीमीटर होता है ना मेरा बेटा, इसको हम अर्ग भी कहते हैं, ये इसके यूनिट है अर्ग। इसी तरह हमारे पास जो एक और सिस्टम है F P S system. F P S system में जो न्यूटन मीटर है ये बेसिकली बराबर होता है आपके पास पाउंड फुट के। न्यूटन मीटर नहीं होता भाई एफपीएस में यूनिट, एफपीएस में यूनिट होता है पाउंड फुट। पाउंड फुट क्या है भाई, न्यूटन किसका है, फोर्स का यूनिट है। यहाँ पे फोर्स के लिए हम यूज करते हैं पाउंड। पाउंड मास के लिए इस्तेमाल नहीं होता, फोर्स के लिए इस्तेमाल होता है। अगर आपने कभी डब्ल्यू डब्ल्यू ई रेसलिंग देखी है तो उसमें मिसाल के तौर पे बिग शो जब इंटर हो रहा होता है तो जो अनाउंसर होता है वो क्या अनाउंस करता है, बिग शो वेइंग 333 पाउंड, मिसाल दे रहा हूं, weighing this much pounds. Weight क्या है, फोर्स है। वेट क्या है, फोर्स है। फोर्स की यूनिट क्या होती है, पाउंड होती है एफपीएस के अंदर। जहन में रखना, वेट और मास अलग-अलग चीजें हैं भैया, पढ़ चुके हैं हम ये सब बातें, ठीक है। वेट वो ताकत है जिससे अर्थ अट्रैक्ट करता है किसी भी बॉडी को अपने सेंटर की तरफ। मास किसी भी बॉडी का कंटेंट है, ठीक है। और मीटर लेंथ के लिए था और इसके अंदर लेंथ के लिए क्या होता है, फुट होता है। तो पाउंड फुट, फुट वही है, आपकी हाइट कितनी है सर, मेरी हाइट छः फीट है, मेरी हाइट पाँच फीट दस इंच है, तो वो चीज़ हो गई, ठीक है मेरा बेटा। तो वर्क डन स्केलर क्वांटिटी है, हमें समझ में आ गया। अगर वर्क डन स्केलर क्वांटिटी है, इसका मतलब आप जब भी कभी सॉल्व करोगे तो ना तो इसके आंसर में आई कैप आएगा, ना इसके आंसर में जे कैप आ सकता है, ना इसके आंसर में के कैप आ सकता है, क्योंकि वेक्टर के साथ होती है डायरेक्शन। और अगर कहीं वेक्टर लिखा हुआ है और वेक्टर फॉर्म में लिखा हुआ है तो उसके साथ I cap, J cap, K cap तीनों भी हो सकते हैं, कोई से दो हो सकते हैं या एक अकेला भी हो सकता हैगा।
क्लियर हो गया मेरा बेटा इतना हिस्सा? कॉपी कर लो जल्दी से, आगे चलते हैं। चलो मेरा बेटा आगे चलते हैं और कुछ और चीज़ें इसके अंदर समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे मेरा बेटा एक और हमारे पास मसला निकल करके सामने आता है। वो एक और मसला हमारे पास क्या निकल के सामने आता है ज़रा वो भी समझ लो। देखो भाई साहब, हमारे पास मसला ये निकल के आता है कि आज तक आपने जो पढ़ा हुआ है ना कॉन्सेप्ट, आज तक जब हम लोग क्लास ट्वेल्थ में थे हम हमेशा ये पढ़ के आते थे कि भाई साहब वर्क डन बराबर है एफ इंटू डी के। अब अचानक से आज आपने कह दिया कि भाई वर्क डन बराबर है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के डॉट प्रोडक्ट के, और इसको ओपन करते हैं तो ये बनता है F S cos of theta. Sir इससे क्या मुराद है, हमें ज़रा ये बात समझाइए। देखो अब अगर आप चीज़ को कॉन्सेप्चुअली बिठाओगे ना तो एकदम परफेक्ट समझ में आ जाएगा। समझो ज़रा, सपोज करो ये मेरे पास एक डब्बा है, इस डब्बे के ऊपर एक कोई फोर्स लग रही है इस डायरेक्शन में, ये फोर्स लग रही है। अब अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं मेरा बेटा बताओ डब्बे पे अगर फोर्स ऐसे लग रही है तो डब्बा जाएगा कहां पे? क्या डब्बा ऐसे ही उड़ता हुआ आ जाएगा हवा में? कोई लाजमी नहीं है, हो सकता है ऐसे आए, हो सकता है ऐसे ही चलना शुरू हो जाए। सर ये कैसे हो सकता है, फोर्स यहां लग रही है और डब्बा ऐसे कैसे जाएगा? मिसाल देते हैं आपको। आपने कभी छोटे बच्चों की गाड़ी देखी है, वो जिसके साथ धागा या रस्सी बांध के खेल रहे होते हैं, वो जो छोटी सी गाड़ी होती है वो मान लो वो ऐसे रखी हुई है और एक रस्सी है मेरे हाथ में, मैं फोर्स ज़मीन के साथ ऐसे चिपक के लगा रहा हूँ या मैं ऐसे खड़े खड़े फोर्स लगा रहा हूँ? ऑब्वियस सी बात है मैं ऐसे खड़े खड़े फोर्स लगा रहा हूँ। जब मैं ऐसे फोर्स लगाता हुआ जा रहा हूँ, देखो फोर्स कैसे लग रही है इस डायरेक्शन में। गाड़ी ऐसे हवा में उड़ते हुए मेरे मुंह पे नहीं आ रही, गाड़ी ऐसे ज़मीन पे चलते हुए आगे जा रही है। पॉइंट समझ आ रहे हैं? फोर्स मैं ऐसे लगा रहा हूँ इस डायरेक्शन में, ये मैं फोर्स लगा रहा हूँ और गाड़ी चल ऐसे रही है, यानी कि गाड़ी चल ऐसे रही है। पॉइंट समझ में आ रहा है? ये रहा, ये आ गया डिस्प्लेसमेंट। समझ आती है बात की? और इन दोनों के दरमियान में एंगल कितना बन रहा है, थीटा बन रहा है। अब यहां पे मेरा बेटा जरा वर्क डन का कॉन्सेप्ट तगड़े तरीके से समझ लेना, ताकि मैं जब आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन कराऊंगा वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं यहां पे फोर्स के कंपोनेंट्स बनाता हूं, जैसे हमने वेक्टर्स में बनाना सीखे थे, अगर मैं फोर्स के कंपोनेंट्स बनाता हूं तो फोर्स का एक कंपोनेंट ये बनेगा, इसको मैंने कह दिया this is F cos theta. Force का एक कंपोनेंट ये वाला बनेगा, इसे मैं कह सकता हूं एफ साइन थीटा, हाँ या ना। अब आप नोट करो मेरा बेटा, जो दो कंपोनेंट्स मेरे पास बन रहे हैं, एक को मैंने कहा है एफ पैरेलल, एक को मैंने कहा है एफ परपेंडिकुलर। किसके पैरेलल किसके परपेंडिकुलर, गौर से देखो। एफ पैरेलल फोर्स का वो कंपोनेंट है जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसी के अलोंग आपको कंपोनेंट नजर आ रहा होगा। एफ परपेंडिकुलर फोर्स का वो कंपोनेंट है जो डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है। अब गौर से सुनना, जो कंपोनेंट डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है वो कोई काम नहीं करता, वर्क डन is zero. ये पॉइंट नोट कर लेना, क्योंकि आगे जब हम सर्कुलर मोशन पढ़ेंगे वहां पे एक कॉन्सेप्ट आएगा कि work done by the centripetal force is always zero. ऐसा इसलिए होता है कि सेंट्रीपिटल फोर्स हमेशा टुवर्ड्स the centre act करती है और डिस्प्लेसमेंट हमेशा टेंजेंशियल होती है, दरमियान का एंगल होता है 90 डिग्री, जिस वजह से वर्क डन क्या होता है, जीरो। समझ रहे हो बात को? अब जरा देखो यहां पे, तो परपेंडिकुलर कंपोनेंट कोई काम नहीं करता, work is always done by the parallel component. क्या सीखा आपने? आपने ये सीखा कि अगर हमें वर्क डन की डेफिनेशन लिखनी हो तो हम वर्क डन की डेफिनेशन यूं लिखेंगे। वर्क डन क्या है भाई, गौर से देखना, component of force, component of force in the direction of displacement multiply by the displacement. ये चीज समझ में आई है? Component of force in the direction of displacement multiply by the displacement, यानी कि work is always done by the component of force जो कि पैरेलल होता है किसके, डिस्प्लेसमेंट के। समझना यहां पे जरा बात। अगर मैं आपको कहता हूं, गौर से सुनना, अगर मैं आपको कहता हूं कि भाई ये एक फोर्स है जो ऐसे एक्ट कर रही है, ऐसे एक्ट करने का मतलब है इसके पास एक्स कंपोनेंट भी है, वाई कंपोनेंट भी है, तो वर्क डन कौन कर रहा है? वर्क डन सिर्फ एक्स वाला कंपोनेंट कर रहा है जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है। अगर हाँ हाँ अगर बॉडी की डिस्प्लेसमेंट भी इसी के अलोंग होती तो फिर दोनों कंपोनेंट काम कर रहे होते। भैया बॉडी जहां डिस्प्लेस करेगी उसके अलोंग जो कंपोनेंट आएगा वो वर्क डन करेगा। तो ये वर्क डन का डेफिनेशन है या कॉन्सेप्ट है। इसी को हम ड्राइव भी कर सकते हैं। ड्राइव किस तरह से लिखते हैं देखो इधर, हम कहते हैं ना एफ एस कॉस थीटा। अगर मैं देखो बेटे इसको रीअरेंज करूं, क्योंकि हैं तो सारे नंबर्स, भाई अगर मेरे पास कहीं लिखा हुआ है two multiply by three multiply by four, देखो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। आप इनको किसी भी ऑर्डर में लिख दो, पहले फोर लिख दो, फिर टू, फिर थ्री, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा फिर ट्वेंटी फोर, उल्टा कर दो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा फिर क्या होगा ट्वेंटी फोर। ऑर्डर चेंज करने से आंसर की शेप पे फर्क नहीं पड़ता मल्टीप्लीकेशन में। Same is the case here. अगर मैं इसको ऐसे लिखूं F cos theta multiply by S, तो देखो भाई ये वही बात बन गई जो मैंने यहां पे लिखी हुई है, हाँ या ना। वर्क डन क्या है? Component of force in the direction of displacement, देख रहे हो, component of force in the direction of displacement multiply by the displacement. सीखा क्या यहां पे, कंक्लूजन क्या है, टेक अवे पॉइंट क्या है, जहन में क्या रखोगे? वर्क डन करने के लिए वर्क डन क्या है, आपने किसी बॉडी पे ताकत लगाई, बॉडी ने फासला कवर किया, तो ताकत का वो हिस्सा जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है multiply by the displacement will give you the work done. Clear है? वर्क डन क्या है? प्रोडक्ट है, किस किस का? Component of force in the direction of displacement multiply by displacement. अब ये क्लास 11 का कॉन्सेप्ट है।
आप जब मैट्रिक क्लास में पढ़ते हो वहां पे आप अपना कॉन्सेप्ट क्या पढ़ते हो कि भाई वर्क डन का फॉर्मूला होता है एफ इंटू डी। अब मेरा बेटा ये भी समझ लेना कि आप ये क्यों पढ़ते हो। भाई साहब ये आप इसलिए पढ़ते हो कि जब आप छोटे बच्चे होते हो ना, मासूम से क्लास टेन में, उसमें होता क्या है कि जिस डायरेक्शन में फोर्स होती है हमेशा उसी डायरेक्शन में क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट होती है। तो ऐसे वर्क डन हो रहा होता है। पॉइंट समझ आ रहा है? आपने क्लास टेन में या छोटे लेवल पे कभी भी ये नहीं देखा होगा कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान में कोई एंगल थीटा बन रहा है। वहां पे हमेशा फोर्स जिस डायरेक्शन में होती है डिस्प्लेसमेंट भी उसी डायरेक्शन में होती है, इसलिए आसानी के लिए फॉर्मूला पढ़ा दिया जाता है एफ मल्टीप्लाई बाय डी। लेकिन अब आपको ये समझ में आना चाहिए कि मोर प्रैक्टिकल या मोर जनरल सिनेरियो क्या हो सकता है, फोर्स कहीं लगे और उसका सारा कंपोनेंट वर्क डन करा ही ना रहा हो, एक पार्ट वर्क डन करा रहा हो, एक पार्ट वर्क डन नहीं करा रहा हो, तो जो पार्ट वर्क डन करा रहा होगा वर्क डन के फॉर्मूले में सिर्फ वही हिस्सा आएगा। पॉइंट समझ आ गया? एक मिसाल से आपको मजीद बात समझाता हूं मैं। सपोज करो, सपोज करो मेरा बेटा आपको कहा जा रहा है कि भाई साहब एक कोई फोर्स है three I cap plus four J cap, और आपको कहा है ये फोर्स जब किसी बॉडी पे एक्ट करती है तो इसकी वजह से बॉडी डिस्प्लेस होती है। कितना डिस्प्लेस होती है? टू आई कैप माइनस का फोर जे कैप। अब आप देखो मेरा बेटा नजर आ रहा है कि जो फोर्स लग रही है ये भी एक्स वाई प्लेन में लग रही है और जो डिस्प्लेसमेंट आ रही है ये भी कहां आ रही है, एक्स वाई प्लेन में आ रही है। अगर आपको बोला जाए वर्क डन निकालो तो भैया वर्क डन निकालने का तरीका हमें पता है। आप क्या करोगे, डॉट प्रोडक्ट ले लोगे किस किस का, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट आ जाएगा। अच्छा भैया फोर्स कितनी है आपके पास, थ्री आई कैप प्लस का four J cap dot displacement कितनी है, टू आई कैप माइनस का फोर जे कैप। सॉल्व कर लो इसे। देखो जब हमने डॉट प्रोडक्ट निकालना वेक्टर में सीखा था, आई वाला आई से, जे वाला जे से, के वाला के से, तो भाई आई के पीछे क्या है थ्री, वहां क्या है टू, तो थ्री टू ज़ा सिक्स और I dot I one, ये सब बातें वेक्टर्स की आ चुकी, ठीक है। जे के पीछे क्या है फोर, वहां क्या है माइनस फोर, प्लस माइनस ज़ा माइनस फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और जे डॉट जे क्या हो गया वन हो गया। क्या आंसर आ रहा है, माइनस का टेन जूल्स का वर्क डन। यानी कि जब ये फोर्स लगी किसी बॉडी पे, इसने डिस्प्लेसमेंट कराई इतनी, तो वर्क डन कितना आ रहा है, माइनस का टेन जूल्स। क्लियर हो गया भैया, पॉइंट समझ में आ गया, सेट है। अच्छा अब जो मैंने यहां पे ये बात बताई थी कि आपके पास फोर्स का सिर्फ वो हिस्सा वर्क डन डिफाइन करेगा जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग होगा, उसको भी एक मिसाल से समझते हैं। देखो यही वाली मिसाल के तौर पे फोर्स है मेरे पास, एक कोई बॉडी है उसके ऊपर ये फोर्स लग रही है three I cap plus four J cap. इससे पहले कि मैं डिस्प्लेसमेंट लिखूं, आप जरा अपने दिमाग में ना इसकी पिक्चर क्लियर कर लो।
ये जब मैं फोर्स लिखता हूं वेक्टर फॉर्म में तो आपके जहन में क्या चीज आती है? मेरे जहन में ये चीज आती है कि ये कोई ऐसी फोर्स है जिसका x के अलोंग कंपोनेंट थ्री है, y के अलोंग कंपोनेंट फोर है। यही आता है जहन में। X के अलोंग कंपोनेंट कितना है? थ्री है, और y के अलोंग कंपोनेंट कितना है? फोर है। X के अलोंग थ्री है, y के अलोंग कितना है? फोर है। इतनी बात अगर समझ में आती है तो आगे वाला पार्ट आपको आराम से क्लियर हो जाएगा। ठीक हो गया। चलो देखो अब जरा, x के अलोंग थ्री है, y के अलोंग फोर है, और इसके नतीजे में होता क्या है कि ये बॉडी डिस्प्लेसमेंट कवर करती है टू आई कैप मीटर्स। ये ऊपर यूनिट न्यूटन दी हुई थी, टू आई कैप मीटर्स। अब देखो एग्जामिनर क्या कह रहा है, एग्जामिनर कह रहा है कि बॉडी ने डिस्प्लेसमेंट कहां कवर करी, टू मीटर कवर करी अलोंग एक्स एक्सिस। अब अगर आपको वर्क डन निकालना है तो मैंने कहा था वर्क डन में आप ये करोगे, फोर्स का कंपोनेंट जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है, तो भाई डिस्प्लेसमेंट कहाँ है, एक्स के अलोंग, कौन सा कंपोनेंट है, ये वाला एक्स का कंपोनेंट है यानी कि थ्री, और डिस्प्लेसमेंट कितनी है टू, तो थ्री टू का कितना आ रहा है सिक्स जूल। ये डायरेक्ट तरीका था कि फोर्स का कंपोनेंट जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है। अब नॉर्मल तरीका क्या है, नॉर्मल तरीका ये है कि आप डॉट प्रोडक्ट ले लो, बात वही आ जाएगी जो मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको समझा रहा था। फोर्स यहाँ क्या दी हुई है, थ्री आई कैप प्लस का four J cap dot displacement कितनी दी है, टू आई कैप, आगे जे कैप नहीं है तो इसका मतलब मैं जीरो जे कैप लिख सकता हूं। मल्टीप्लाई कर दो, थ्री टू ज़ा सिक्स, I dot I कितना हो गया वन, प्लस फोर जीरो ज़ा जीरो, और जे डॉट जे कितना हो गया जीरो, तो सॉरी जे डॉट जे तो वन होता है लेकिन one multiply by zero will be zero. तो क्या आंसर आ रहा है, सिक्स जूल्स आंसर आ रहा है। ये जे कैप नहीं है, ये जूल है वर्क डन की यूनिट। तो भैया इतना पॉइंट क्लियर हो गया, पॉइंट समझ में आता है। चलो कॉपी कर लो जल्दी से, आगे चलते हैं। अब मेरा बेटा यहाँ पे हमारे पास एक दो चीज़ें और हैं सीखने वाली, उसके बाद मैं आपके साथ पास पेपर के कुछ क्वेश्चन शेयर करूंगा। अगर मैं आपसे पूछ, पूछता हूं कि भाई वन जूल वर्क डन कितना होता है, वन जूल को डिफाइन करो, तो हमें पता है जूल किसके बराबर होता है भाई साहब, न्यूटन मीटर के बराबर होता है। तो वन जूल क्या होगा, one newton multiply by one metre. मतलब सर वर्क डन की डेफिनेशन रिवाइज करो, क्या था वर्क डन? किसी बॉडी पे फोर्स लगे और बॉडी डिस्प्लेसमेंट कवर करे, इस फिनोमिना को अपन लोग क्या कहते हैं, वर्क डन। तो एक जूल वर्क डन कब होगा, जब किसी बॉडी पे एक न्यूटन फोर्स लगे और उस एक न्यूटन फोर्स के नतीजे में वो एक मीटर डिस्प्लेसमेंट कवर करे। एक न्यूटन फोर्स लगे और वो एक मीटर डिस्प्लेसमेंट कवर करे, इसे हम क्या कहते हैं, वन जूल वर्क डन। एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज मेरा बेटा, अगर मैं मिसाल के तौर पे आपके पास यहां पे एक फोर्स डिस्प्लेसमेंट का कर्व बनाता हूं, फोर्स डिस्प्लेसमेंट का कर्व, एफ डी कर्व कहलाता है ये अमूमी तौर पे, और इस तरीके का एक कर्व बनाता हूं, तो आपको इससे क्या-क्या बातें समझ में आती हैं। पहली बात तो समझ में आती है कि ये वाला जो ग्राफ है ये किसी ऐसी फोर्स का ग्राफ है जो कांस्टेंट फोर्स है, फोर्स चेंज नहीं हो रही। भाई क्यों? क्योंकि जब डिस्प्लेसमेंट जीरो थी तब भी यही फोर्स लग रही थी, जब डिस्प्लेसमेंट बढ़ के इतनी हो गई तब भी फोर्स की वैल्यू यही है, जब डिस्प्लेसमेंट यहाँ आ गई तब भी आपके पास फोर्स इतनी है। ये कांस्टेंट फोर्स का ग्राफ है। अगर फोर्स कांस्टेंट नहीं होती तो ग्राफ कैसे होता वो भी देख लो भैया। मिसाल के तौर पे कुछ ऐसा होता है ग्राफ। अब इसमें देखो वक्त के साथ साथ फोर्स क्या हो रही है, बढ़ रही है। पहले फोर्स जीरो थी, जब यहाँ पे आई डिस्प्लेसमेंट तो फोर्स बढ़ के इतनी हो गई, यहाँ आई तो फोर्स और बढ़ गई। फोर्स वक्त के साथ साथ क्या हो रही है, बढ़ रही है। सर हमें ये सब आप क्यों बता रहे हैं? बेटे आपको ये सब इसलिए बताया जा रहा है कि अगर आप यहाँ पे इस फोर्स डिस्प्लेसमेंट कर्व का area under the curve calculate करते हो, एरिया कैसे कैलकुलेट होता है? लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। जाहिर है ये इसकी लेंथ हो जाएगी और ये इसकी पूरी क्या हो जाएगी, विड्थ हो जाएगी। ऐसे ही है ना मेरा बेटा, ये पूरा एक क्या है, रेक्टेंगल है। रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकालते हैं? लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ से निकालते हैं। भाई पढ़ा है ना ये सब, ठीक है। लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ, जब आप लेंथ की बात करते हो आपने यहाँ पे क्या लिया हुआ है, फोर्स लिया हुआ है, यानी कि ये हो गया हमारे पास फोर्स। विड्थ की बात करते हैं यहाँ पे, तो आपने यहाँ पे क्या कंसीडर किया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट लिया हुआ है। तो फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट ये किसके बराबर होता है, वर्क डन के बराबर होता है। हाँ ना, अभी तो आपने ये बात पढ़ी थी कि जब कभी भी आप फोर्स और डिस्प्लेसमेंट को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको नतीजे में क्या निकल के मिलेगा, वर्क डन निकल के आएगा। पॉइंट समझ में आ रहा है, क्या निकल के आएगा, वर्क डन निकल के आएगा। तो नजर आ रही है बात, ये क्या हो गया अपने पास, वर्क डन हो गया भैया। अच्छा, जब ये वर्क डन हो गया तो आप अपने पास लिखोगे क्या, आप लिखोगे फोर्स डिस्प्लेसमेंट में एरिया अंडर द कर्व क्या शो करता है, वर्क डन शो करता है। अगर आपको फोर्स डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ दिया हुआ है, उसके अंडर द कर्व अगर आप एरिया निकालते हो तो उससे आपको क्या मिल जाएगा, वर्क डन मिल जाएगा। ठीक हो गया। अच्छा, दूसरी चीज, कांस्टेंट फोर्स का ग्राफ कैसा होता है, a straight line which is parallel to displacement axis. ये लिख लेना, कांस्टेंट फोर्स का ग्राफ कैसा होता है, एक स्ट्रेट लाइन है which is parallel to displacement axis. इसके अलावा कोई भी ग्राफ होगा तो अल्टीमेटली आपके पास कांस्टेंट डिस्प्लेसमेंट का नहीं होगा। एक बात। दूसरी बात, अगर आपके पास कोई ग्राफ इस तरह से दिया हुआ है, जरा समझना, कोई ग्राफ आपको ऐसे दिया हुआ है, ठीक है, कोई ग्राफ आपको इस तरह से दिया हुआ है, ऐसे दिया हुआ है ग्राफ। अब जाहिर है आप जब यहां पे निकालोगे तो आपको पॉजिटिव एरिया मिल रहा होगा और यहां पे मिलाओगे तो आपको नेगेटिव एरिया मिल रहा होगा। यानी कि जब आप एक्स एक्सिस के ऊपर ऊपर एरिया कैलकुलेट करोगे वो पॉजिटिव होगा, एक्स के नीचे कैलकुलेट करोगे वो नेगेटिव होगा। क्यों सर ऐसा क्यों हो रहा है? बेटे ऐसा इसलिए हो रहा है, देखो वर्क डन डॉट प्रोडक्ट है किस किस का, फोर्स का और डिस्प्लेसमेंट का।
और दोनों में से एक भी क्वांटिटी अगर नेगेटिव हो जाएगी तो वर्क डन कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। देखो जब आप यहां की बात कर रहे हो तो इस वाले शेडेड एरिया के अंदर ये फोर्स की वैल्यू कैसी हो गई है, नेगेटिव हो गई है, डिस्प्लेसमेंट जबकि क्या है, पॉजिटिव है। तो खैर आप इतना ध्यान में रखना, एक्स एक्सिस से ऊपर जब हम एरिया निकालेंगे वो पॉजिटिव आएगा, नीचे निकालेंगे तो वो नेगेटिव आएगा। सेम यही बात हमने काइनेमेटिक्स के पार्ट नंबर थ्री में जहां उसके ग्राफ पड़े थे वहां भी डिस्कस की थी। क्लियर हो गया। अभी इसके पास पेपर के क्वेश्चन आएंगे बहुत सारे, ठीक है। चलो ये बात भी हमें समझ में आ गई अच्छे से, ये भी क्लियर हो गया, ये भी समझ में आ गया, बेहतरीन हो गया। चलो अब कुछ एक दो सवाल हम पास पेपर के डिस्कस कर लेते हैं आगे बढ़ने से पहले। अच्छा मेरा बेटा, अब आपके सामने मैंने कुछ सवालात मेंशन किए हैं। देखो सवालों को करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये होता है कि भैया आप पहले इन सवालों को चार चार पाँच पाँच लाइनें छोड़ के उतारो और ख़ुद अटैम्प्ट करो। खुद अटैम्प्ट करने में ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, गलती करोगे पेपर में, फिर ये गलती रिपीट नहीं करोगे। देखो भाई पहला सवाल मेडिकल में आया हुआ है जो आपके पास लम्स यूनिवर्सिटी है। एक लम्स है Lahore university of management sciences, एक है Larkana university of health and medical sciences करके, ठीक है। तो वहाँ का बेसिकली ये सवाल है, कहता है आपके पास एक फोर्स है this much newton displaces a particle up to displacement d, work done आपने निकालना है। अब देखो इस सवाल में ख़ास बात कोई भी नहीं है, बस सिर्फ उसने यहाँ पे आपके साथ गेम क्या कर दिया बेटे, उसने आपके साथ छोटी सी चालाकी ये कर दी कि उसने यहाँ पे वेक्टर को लिखने का जो तरीका है वो इसने ऑर्डर्ड पेयर वाला यूज़ किया। अब जिस बच्चे का वेक्टर्स क्लियर नहीं है वो यहाँ पे मार खा जाएगा, वो बोलेगा सर ये आउट ऑफ कोर्स है, ये पता नहीं क्या लिखा हुआ है। भाई ये, ये लिखा हुआ है टू आई कैप माइनस का जे कैप प्लस का फोर के कैप। पहले हमेशा आई वाला होता है एक्स कंपोनेंट, फिर जे वाला और फिर के वाला। डॉट प्रोडक्ट डिस्प्लेसमेंट कितना दिया है, थ्री आई कैप प्लस का टू जे कैप माइनस का के कैप, ठीक है मेरा बेटा। अब डॉट प्रोडक्ट निकाल लो, आई के पीछे क्या है टू, यहाँ क्या है थ्री, तो टू थ्री जा सिक्स, I dot I हो गया वन, प्लस आ गया, माइनस जे के पीछे क्या लिखा है मेरा बेटा माइनस वन, यहाँ क्या है प्लस टू। देखो इधर जे के पीछे कुछ नहीं लिखा हुआ लेकिन जे लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ क्या है वन है, तो माइनस वन, यहाँ क्या है प्लस टू, माइनस प्लस जा माइनस वन टू जा हो गया टू प्लस, यहाँ प्लस फोर है यहाँ माइनस वन है, तो प्लस माइनस जा माइनस और फोर वन जा फोर। सॉल्व कर लेते हैं इसे, सिक्स प्लस माइनस जा माइनस टू प्लस माइनस जा माइनस का फोर, छः में से दो गया चार, चार में से चार गया तो जीरो। वर्क डन कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। पॉइंट समझ में आ रहा है? मतलब ये बॉडी जब इसके ऊपर फोर्स लगा के इतनी डिस्प्लेसमेंट कर रही है तो Physics के लिहाज से वर्क डन कितना हो रहा है, जीरो हो रहा है। अभी इसको जहन में रखना कि वर्क डन जीरो हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, ये इसका आंसर अभी थोड़ी देर में मिलेगा जब हम आपको परपेंडिकुलर वेक्टर्स का कॉन्सेप्ट पढ़ा देंगे, ठीक है। अब अगला सवाल देखो, ये अगला सवाल आया हुआ है engineering university NED के अंदर 2004 में, और अगर मुझे सही याद पड़ रहा है जब मैं लेक्चर डिज़ाइन कर रहा था तो ये बलूचिस्तान बोर्ड की एक एग्जाम्पल भी है। इसलिए मैं आपको बार-बार इस बात पे एम्फेसाइज करता हूं कि मेरा बेटा आपको जो Text Books दी जा रही हैं पीडीएफ फॉर्म में, उनके एंड ऑफ चैप्टर प्रॉब्लम और एग्जाम्पल्स लाजमी सॉल्व करो। जब आप सॉल्व करोगे तो आप देखोगे पेपर में कई सारी एग्जाम्पल्स आपको एज it is नजर आ रही होंगी। आया हुआ है अब ये सवाल क्या कहता है, man pushes a lawn roller through a distance of 40 metre. आपको यहाँ पे उसने डिस्टेंस दे दिया 40 metre under the action of 50 newton which makes an angle of 60 degree with the direction of the motion. सवाल दोबारा पढ़ो, man pushes a lawn roller. Lawn roller क्या होता है बेटे? अगर आपने देखा होगा ना, वो जो हमारे, अ, बाहर जो गार्डन वगैरह होता है उसमें जो माली बाबा होता है वो जब ग्रास की कटिंग करता है, घास फूस की कटिंग करता है, तो ऐसे रोलर होता है, उसे, उसे ऐसे लेके चल रहा होता है। परफेक्ट एग्जाम्पल है जो मैंने स्टार्ट में एक कहानी सुनाई थी उसकी, मैंने टॉय कार वाली मिसाल दी थी, ये लॉन रोलर एक और एग्जाम्पल है। लॉन रोलर को वो ऐसे लेके चल रहा होता है, अब लॉन रोलर चल रहा ऐसे होता है, फोर्स उस पर ऐसे लग रही है, यानी कि कहानी कुछ ऐसी है, लॉन रोलर यूं चल रहा है, फोर्स ऐसे लग रही है, यही कहा जा रहा है कि फोर्स कितनी लग रही है 50 न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट कितनी कवर करी 40 मीटर, और दरमियान का एंगल कितना दिया हुआ है 60 डिग्री। आपने क्या निकालना है, वर्क डन निकाल लो भैया। क्या फॉर्मूला है, F S cos of theta. F कितना है 50, एस कितना है 40, cos of 60 degree, basic maths सब सिखाया था मैंने ये। फोर फाइव ज़ा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, एक जीरो एक जीरो, दो जीरो मैंने यहाँ और लगा दिए। अब मल्टीप्लाई बाय one by two, two thousand से जब मैं टू को डिवाइड करूंगा तो क्या बनता है ये 1000, यानी कि टोटल 1000 जूल का आपके पास क्या हो रहा है, वर्क is being done. ठीक है बेटे, आगे देखो अगला सवाल, एनटीएस 2018 में पूछा गया क्वेश्चन। क्या कहता है भाई ये क्वेश्चन? कहता है आपके पास काम हुआ 60 जूल का, work is done of 60 joules when a force of 10 newton, force कितनी है 10 न्यूटन की, produces a displacement of 12 metre in an object. Angle बताना है। बोलता है भाई आपके पास किसी बॉडी के ऊपर ताकत लगी बा-, 10 न्यूटन की, जिसके नतीजे में उसने डिस्प्लेसमेंट कितनी कवर करी, 12 मीटर की करी। आपने बताना है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान का म्यूचुअल एंगल या टेल टू टेल एंगल क्या था। कोई मसला नहीं है, हमें फॉर्मूला पता है, W equals F S cos of theta. Simple है। वर्क डन मेरा बेटा आपको पता है कितना है, 60 जूल है। फोर्स कितना दिया है 10, डिस्प्लेसमेंट कितना है 12, आगे आगे आपका एंगल जो आपने निकालना है। ठीक है मेरा बेटा, सिंप्लीफाई कर लो, एक जीरो से एक जीरो मर गया, ये हो गया six upon twelve will be equal to cos theta.
Six upon twelve, six one ज़ा सिक्स टू ज़ा, आपके पास कॉस थीटा कितना आ रहा है, हाफ आ रहा है। जब आप कॉस इनवर्स कर लोगे तो अल्टीमेटली ये हो जाएगा कॉस इनवर्स ऑफ हाफ। ये चीज़ भी मैं आपको विदाउट यूजिंग कैलकुलेटर करना सिखा चुका हूँ। कॉस के उसमें कहाँ पे आता है हाफ, 60 डिग्री पे आता है, यानी कि इन दोनों के दरमियान में एंगल कितना है मेरा बेटा आपके पास 60 डिग्री है। तो आसान आसान से क्वेश्चन थे, बकरी बकरी से क्वेश्चन पास पेपर में आए हुए, कॉपी कर लो जल्दी से। आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अब देखो मेरा बेटा, आपके सामने मैंने एक सवाल मेंशन किया है, ये सवाल हमसे पूछा गया जे आई के आई के अंदर, Ghulam Ishaq Khan institute of technology के अंदर 2018 या 19 के रिक्रिएशन में हमारे पास ये क्वेश्चन आया था। अब आप क्वेश्चन देखो, हमने अब तक जितनी कहानियां डिस्कस करी हैं उसी से रेलिवेंट ये एक सवाल है जो पास पेपर में आया हुआ है। और अगर आपने अपने दिमाग के सारे ढक्कन ढुक्कन खोल के लेक्चर सुना है तो आपको इसकी किताब, इसकी लिखी हुई एक एक बात समझ में आ रही होगी। कहता है भैया पोजीशन डिपेंडेंट फोर्स, क्या कह रहे हैं, Position dependent force F. Position dependent force का मतलब क्या है कि ये एक वेरिएबल है, ये एक वेरिएबल फोर्स है, सेट हो गया, ये एक वेरिएबल फोर्स है, is acting on a particle और उसका फोर्स पोजीशन ग्राफ या फोर्स डिस्प्लेसमेंट ग्राफ is shown, ये दिया हुआ है। Work done on the particle निकालना है फ्रॉम 0 टू 5, यानी कि यहां से पार्टिकल जब यहां तक आ गया, यानी कि 0 मीटर से जब उसने 5 मीटर की डिस्प्लेसमेंट पूरी कवर कर ली, तब आपने बताना है total work done. Work done मैंने आपको बताया था एरिया अंडर द कर्व, यानी कि देखो जब आप नेट वर्क डन कैलकुलेट करने जाओगे तो total area under the curve आएगा। अब आप सिर्फ नोट करोगे तो आपको नजर आएगा जब तक पार्टिकल 0 से 3 मीटर पे गया, 0 से 3 मीटर पे गया, तब तक आपका जो वर्क डन है वो कैसा होगा, पॉजिटिव, क्योंकि एरिया अबव एक्स है। सिमिलरली जब आपका पार्टिकल 3 से 5 गया, जब आपका पार्टिकल 3 मीटर से 5 मीटर मार्क पे गया, तब आपका वर्क डन कैसा होगा, नेगेटिव, क्योंकि वो जो है बेसिकली आपका क्या है, एरिया बिलो एक्स एक्सिस है। ठीक है मेरा बेटा, पॉइंट समझ में आ गया होगा यहां तक का। अब देख लो जरा इसको हमने कैसे करना है। वर्क डन कैलकुलेट करने के लिए आपने सीधा सीधा एरिया अंडर द कर्व निकालना होता है। अब देखो अगर मैं इस हिस्से की बात करूं तो मुझे यहां पे जो शक्लें नजर आ रही हैं, 1 2 3, पहली शक्ल जो मुझे नजर आ रही है वो ट्रायंगल है। एरिया नंबर 1 की अगर मैं बात करूं, ट्रायंगल क्या होता है, half multiply by base multiply by height. Base देखो ये 1 लिखा हुआ है, ये यहां 0 है, ये 1 है, तो बेस कितनी हो गई 1, हाइट कितनी है 10। देखो बेटे बेस कितना है 1, हाइट कितना है 10, तो सॉल्व कर लिया, ये कितना आ रहा है 5, एरिया 1 आ गया। अब एरिया 2 निकालिए जरा, एरिया 2 ये रहा, और ये क्या है, मुझे एक तरह रेक्टेंगल या स्क्वायर टाइप चीज नजर आ रही है, तो लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ कर देंगे। ये कितना है, टू से वन, विड्थ कितनी है, टू से लेके वन, तो टू माइनस वन कितना हुआ, वन हो गया बच्चे, गौर से सुनना, टू माइनस वन कितना हुआ, वन, और हाइट कितनी है या लेंथ कितनी है, टेन हो जाएगा बेसिकली ये। भैया अगर इसे विड्थ कह रहे हो तो ये लेंथ हो जाएगी, इसे विड्थ कह रहे हो तो ये लेंथ हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, ठीक है। ये आ गया अपने पास टेन। इसी तरह मु-, मुझे एरिया नंबर थ्री निकालना है, ये मैंने अपनी मर्जी से इतने हिस्से की फिगर को वन, इसे टू और इसे क्या कह दिया, थ्री कह दिया। फिगर में तोड़ तोड़ के एरिया निकाल रहे हैं, ठीक है। ये थ्री आ गया। अच्छा, half multiply by base multiply by height, base ये रही टू से लेके थ्री तक, यानी कि थ्री माइनस टू वन, ये मेरी बेस हो गई। हाइट कितनी है, ये आ गया टेन तक आ गया ये मेरे पास। हाइट कितनी है बेटे, ये टेन तक आ रही है, ठीक है। सॉल्व कर लिया इसे, टेन अपॉइंट टू कितना हो रहा है, फाइव, यानी कि मेरे पास टोटल पॉजिटिव एरिया कितना आ रहा है, A one plus A two plus A three, या एक ही बार निकाल लेंगे बाद में, छोड़ो, ठीक है। ये आ गया टोटल मेरे पास, ठीक हो गया। अब इसको मैं कह रहा हूँ ये मेरी फिगर नंबर फोर है, इसे मैं कह रहा हूँ ये मेरी फिगर नंबर फाइव है। भाई ये ट्राइंगल मेरी फिगर फोर है, ये स्क्वायर मेरा फिगर फाइव है। अब अगर आप फोर निकालते हो, देखो ये एक ट्राइंगल है, यानी कि half multiply by base multiply by height. Base देखो कितना है बेटे, थ्री से फोर, तो फोर माइनस थ्री हो गया वन। हाइट कितनी है, देखो बेटे ये हाइट है, ये कितनी दी हुई है, माइनस टेन दी हुई है, तो माइनस टेन आ गई यहाँ पे। ये सिंप्लीफाई कर लिया तो क्या बनता है, माइनस का फाइव। वैसे ही हमें बात पता है कि एक्स के नीचे जो एरिया होता है वो कैसा होता है, नेगेटिव होता है, यहां से भी आ गया। अब एरिया नंबर फाइव आपने निकाला यहां से, ये है एरिया फाइव, ये मुझे स्क्वायर नजर आ रहा है, क्या बन जाएगा, length multiply by width, five से फोर तक कितना हो गया वन, और ये कितना है माइनस का टेन। तो भैया सॉल्व कर लो, क्या बनता है, माइनस का टेन। नेट वर्क डन निकालना है तो इन सारे एरियाज को आप ऐड कर दोगे। एरिया वन कितना है फाइव, एरिया टू कितना है टेन, एरिया थ्री कितना है फाइव, एरिया फोर कितना है माइनस फाइव, और एरिया फाइव कितना है माइनस का टेन। जो मर रहा है मार लो, टेन से टेन बढ़ गया, बढ़ गया मतलब खत्म हो गया, मर गया या माइनस हो गया। फाइव से फाइव चला गया, क्या बना ये पांच जूल का नेट वर्क डन बना। यानी कि ये जो फोर्स है जिसकी आप पोजीशन, अ, जो पोजीशन पे डिपेंड कर रही थी, जो वेरी कर रही थी बेसिकली पोजीशन के साथ साथ, उसने टोटल वर्क डन कितना किया, पांच जूल किया, ये हमें मिल रहा है यहाँ पे। अब आप देखो एग्जामिनर की चालाकी देखो, अगर आप सिर्फ अपने जहन से ये सारा काम आप सही करो, अगर आप अपने जहन से सिर्फ ये वाला पॉइंट निकाल दो कि एक्स एक्सिस के ऊपर वाला एरिया पॉजिटिव होता है, नीचे वाला नेगेटिव होता है, देखो आपका आंसर गलत कैसे होगा। आप इन सबको जमा करोगे तो five plus ten fifteen, fifteen plus five कितना होता है twenty, twenty plus five twenty five, twenty five plus ten, ये ना थर्टी फाइव ऑप्शन में मौजूद है। इसी तरह कोई अल्लाह का नेक बंदा अगर सिर्फ नीचे वाला एरिया निकालता है तो पाँच प्लस दस वो भी यहाँ मौजूद है, पंद्रह का ऑप्शन दिख रहा है हमें। पॉइंट समझ आ रहा है? तो आपका एग्जामिनर जब कभी भी ऑप्शन डिफाइन करते हैं ना, ये चीज़ जहन में रखना, वो ऑप्शन हमेशा कुछ ना कुछ इस तरह के होते हैं जो आप कोई ना कोई बोंगी मारोगे तो उसका आंसर यहाँ पे मौजूद होगा। दिमाग के ढकने शकने खुल गए, कॉपी कर लो, आगे चलते हैं। चलो मेरे बेटा आगे चलते हैं और कुछ एक दो कॉन्सेप्ट्स और लेके चलते हैं और उससे रिलेटेड फिर पास पेपर के क्वेश्चन देखते हैं। बच्चे इस तरह से टॉपिकल वन शॉट बेहतरीन हो जाएगा ना, हम टॉपिकल चीज़ें डिस्कस करते जाएंगे और टॉपिकल जो जो क्वेश्चंस आपके आए हुए उनको आप करते जाओगे। इससे at the end of day फ़ायदा ये होगा, जब आप किताब पढ़ रहे तो आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होंगे, क्योंकि जाहिर है जो न्यूमेरिकल है वो थ्योरी की सपोर्ट से ही आगे बढ़ती है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा अब देखो मेरा बेटा, अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि वर्क डन जीरो कब कब हो सकता है, समझिएगा ज़रा इस बात को। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि भाई वर्क डन जीरो कब कब हो सकता है, तो मेरा बेटा आप बोलोगे सर वर्क डन का फॉर्मूला हमारे पास होता है F S cos theta. Work done depend करता है फोर्स पे, वर्क डन डिपेंड करता है डिस्प्लेसमेंट पे, वर्क डन डिपेंड करता है cosine of the angle in between force and displacement. अगर इन तीनों में से कुछ भी जीरो हो जाएगा तो अल्टीमेटली आपका वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो। भाई फोर्स अगर जीरो है, डिस्प्लेसमेंट कुछ भी हो, कॉस थीटा कुछ भी हो, work done is zero. Displacement अगर जीरो है, ये सब लिख भी लेते हैं, यानी कि मेरा बेटा एक पॉइंट ये है कि अगर आपके पास फोर्स एक अदद नल वेक्टर है या फोर्स एक जीरो वेक्टर है, फोर्स ही नहीं एक्ट कर रही, तो वर्क डन जीरो होगा। सिमिलरली अगर फोर्स लग रही है लेकिन डिस्प्लेसमेंट कवर नहीं हो रही, यानी कि डिस्प्लेसमेंट नल वेक्टर है, तब भी वर्क डन जीरो होगा। मान लो आप अपने घर की दीवार को धक्का मारते जा रहे हो, दीवार की अपने घर की दीवार को धक्का मार रहे हो, आपके धक्का मारने से घर की दीवार आगे पीछे नहीं खिसक सकती। अगर आपके धक्का मारने से घर की दीवार आगे पीछे खिसक रही है तो आप लेक्चर छोड़ो, पहले मिस्त्री को ढूंढो जाके, दीवार को सही करा लो, ठीक है, क्योंकि आपके धक्का मारने से दीवार को आगे पीछे नहीं जाना चाहिए, दीवार अपनी जगह रहेगी। तो हम कहेंगे work done by the force that you are applying is zero. क्यों? आप फोर्स तो लगा रहे हो लेकिन डिस्प्लेसमेंट कितनी है, जीरो है। तीसरा और अहम चीज ये है, जब कॉस थीटा क्या हो जाए, जीरो हो जाए। भैया वर्क डन किस पर डिपेंड करता है, कॉस थीटा पे करता है। जब कॉस थीटा जीरो हो जाएगा तब भी वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा। और कॉस थीटा जीरो तब होता है जब थीटा कितना होता है, 90 डिग्री होता है। थीटा 90 डिग्री से मुराद यह है कि आपके पास force is perpendicular to the displacement, force and displacement are perpendicular to each other. इसका एक बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन आया था माजी में एक बार, क्वेश्चन ये था कि आपने वो देखी वो जो, अ, रेलवे स्टेशन के ऊपर कुली होते हैं, वो जो ऑरेंज ऑरेंज कलर के लिबास में होते हैं और वो लोगों का सामान लेके जाते हैं। अब आप नोट करना कभी वो जो सामान होता है वो बेसिकली उन्होंने कहाँ रखा हुआ होता है, वो सामान उन्होंने अपने सर के ऊपर रखा हुआ होता है। सर के ऊपर रखने से मुराद ये है कि जो फोर्स लग रही है वो ऐसे लग रही है अलोंग वाई एक्सिस, और वो कुली भाई साहब ऐसे चलते हुए जा रहे हैं अलोंग एक्स एक्सिस। ये पॉइंट समझ आ रहा है आपको? ने कभी ना कभी अपने रेलवे स्टेशन गए होगे, वहाँ आपने कुली देखा है जो आगे बोलता है भाई साहब मैं आपका सामान उठा लेता हूँ। तो वो जब आपका सामान उठाता है तो वो सामान रखता है ऐसे अपने सर के ऊपर, ठीक है। वो जो सामान होता है ना मेरा बेटा, वो ऐसे रखता है अपने सर के ऊपर, ऐसे सर के ऊपर रखता है सामान और ऐसे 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 चल रहा होता है। अब जो सामान रखा हुआ है अपने सर के ऊपर, उसका सर जो सामान पे फोर्स लगा रहा है वो कहाँ लग रही है? अलोंग वाई एक्सिस। वो चल कहाँ रहा है? Along X axis. तो अल्टीमेटली होगा वो जो चल के जाएगा तो उसका वर्क डन कितना हो रहा है? जीरो हो रहा है, क्योंकि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान में एंगल कितना है? 90 डिग्री। तो अगली बार कुली आपका सामान उठाए और गाड़ी से लेके ट्रेन तक लेके जाए तो आप बोलोगे भाई पैसे किस बात के, क्योंकि जो आपने सामान उठाया और जो आप चल रहे थे वो दोनों परपेंडिकुलर थे, ऑर्थोगोनल थे, एंगल 90 डिग्री था, वर्क डन कितना हो गया? जीरो हो गया। ठीक है, बात के नताइज के जिम्मेदार आप खुद होगे, ऐसा कुछ नहीं करना, ठीक है। तो ये पॉइंट समझ में आ गया। ये, ये एक सवाल भी पूछा गया था माजी के अंदर, ठीक है। तो जब कभी भी force and displacement are perpendicular, orthogonal, normal, तो ultimately work done will be zero. ये हो गया। अच्छा, <clears throat> अब यहीं से आप एक और चीज देखोगे तो आपको नजर आएगा कि मेरा बेटा work done is dependent on cos theta. जब हम लोग, अ, वेक्टर्स का टॉपिक पढ़ रहे थे वहां पे भी हमने यही बात पढ़ी थी कि डॉट प्रोडक्ट डिपेंड करता है कॉस थीटा पे। अब कॉस थीटा की कुछ अहम कंडीशंस हैं जो समझना जरूरी है। देखो कॉस थीटा की अहम कंडीशन में पहली कंडीशन है जो आपका कॉस जीरो डिग्री होता है ना, this is plus one, और ये मैक्सिमम पॉजिटिव वैल्यू है जो डॉट प्रोडक्ट, अ, कॉस थीटा की हो सकती है। सिमिलरली जो कॉस 180 डिग्री है ना मेरा बेटा, this is minus one, और ये मैक्सिमम नेगेटिव वैल्यू है जो कॉस थीटा की हो सकती है। अब जरा समझना यहाँ पे क्या बोल रहा हूं मैं, फिर आपने वो पॉइंट नोट करना है। हमें नजर आ रहा है वर्क डन किस पर डिपेंड करता है? कॉस थीटा पे। हमने ये भी देखा कि जब कॉस थीटा जीरो है तो इसका ऑटोमेटिक मतलब क्या है कि वर्क डन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, क्योंकि वर्क डन क्या है? F S cos theta. F कुछ भी होता रहे, एस कुछ भी होता रहे। अक्सर एग्जामिनर ना ये लिख के ऐसे देता है कि भाई if vector F is non zero, similarly vector S is also non zero, यानी कि एफ भी जीरो नहीं है, एस भी जीरो नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वर्क डन क्या है? जीरो। इसका रीजन बताइए।
अगर एफ भी जीरो नहीं है, एस भी जीरो नहीं है, उसके बावजूद वर्क डन जीरो है, तो इसका एक ही मतलब है कि कॉस थीटा क्या है, जीरो, और कॉस थीटा जीरो तब होता है जब थीटा क्या होता है, 90 डिग्री, या force and displacement are perpendicular to each other. ये सवाल भी माजी में एक बार एनटीएस में पूछा गया है, ठीक है। अगर आप में से कोई डाउ ग्रेड सॉल्व कर रहा होगा तो जो Sindh के मेडिकल के Past Papers आते हैं उनमें ये क्वेश्चन है। सिमिलरली आप में से अगर कोई UHS के पास पेपर सॉल्व कर रहा है, लाहौर वाले, उनके भी है, ठीक है। अच्छा, अब हमें नजर आ रहा है वर्क डन, वर्क डिपेंड करता है किसके ऊपर, कॉस थीटा के ऊपर। जब कॉस मैक्सिमम पॉजिटिव होगा तब मैं कह सकता हूं कि जो मेरा वर्क डन होगा वो भी कैसा होगा, मैक्सिमम पॉजिटिव, हाँ या ना। मेरा वर्क डन कैसा होगा, मैक्सिमम पॉजिटिव होगा। सिमिलरली जब कॉस मैक्सिमम नेगेटिव होगा तब मैं कह सकता हूं मेरा वर्क डन भी कैसा होगा, मैक्सिमम नेगेटिव। तो आपने क्या सीखा, थीटा जीरो डिग्री से क्या मुराद होती है? थीटा जीरो डिग्री से मुराद होती है जो फोर्स है और जो डिस्प्लेसमेंट है, they are parallel to each other. क्या मुराद होती है? Force and displacement are parallel to each other. 180 से क्या मुराद होती है कि force and displacement are anti parallel to each other. तो सीखा आपने ये कि जब कभी भी फोर्स और डिस्प्लेसमेंट आपस में पैरेलल होंगे वर्क डन मैक्सिमम पॉजिटिव होगा, एंटी पैरेलल होंगे वर्क डन मैक्सिमम नेगेटिव होगा। अब दो बातें यहां समझने की हैं। पहली बात, ये बात आपको वैसे भी समझ में आनी चाहिए कि कैसे। मैंने बताया वर्क डन है क्या, प्रोडक्ट है किस किस का, फोर्स का वो हिस्सा जो डिस्प्लेसमेंट के अलोंग है मल्टीप्लाई बाय द डिस्प्लेसमेंट। अगर सोचो पूरी फोर्स ही डिस्प्लेसमेंट के अलोंग आ जाए, देखो पहले ये फोर्स है, ये डिस्प्लेसमेंट है, तो भैया इस फोर्स के आपने दो टुकड़े कर लिए, एक टुकड़ा यहां आ रहा है, एक टुकड़ा यहां आ रहा है, तो आपने जो यहां टुकड़ा था इसको डिस्प्लेसमेंट से मल्टीप्लाई किया, वर्क डन मिल गया। अब आहिस्ता आहिस्ता ये फोर्स वाला वेक्टर नीचे आ रहा है, जब ये नीचे आ रहा है तो इसका पैरेलल कंपोनेंट बढ़ रहा है और परपेंडिकुलर कंपोनेंट घट रहा है, छोटा हो रहा है। अगर ये आगे पूरा पैरेलल हो जाएगा तो इसका मतलब सारा का सारा फोर्स का कंपोनेंट क्या हो गया, पैरेलल, परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या हो गया, जीरो हो गया। इस केस में work done will be maximum, ये तो लिखा हुआ है वर्क डन मैक्सिमम पॉजिटिव होगा जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट क्या होंगे, पैरेलल होंगे। दिमाग के ढक्कन खुले। मैक्सिमम नेगेटिव होगा जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट क्या होंगे, एंटी पैरेलल। मैक्सिमम नेगेटिव का मतलब वर्क डन कम नहीं हो रहा, उतना ही हो रहा है जितना पहले हो रहा था। नेगेटिव साइन सिर्फ ये शो कर रहा है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन ऑपोजिट है। अगर आपके पास दो फोर्सेस हैं, एक फोर्स लगाया और उसी के पैरेलल डिस्प्लेसमेंट हुई, सिमिलरली वही फोर्स यहां से लगाई लेकिन डिस्प्लेसमेंट अब भी वहां पर उतनी हुई। समझना, एक डब्बा है जो 10 मीटर ऐसे जाता है, मैं फोर्स यहां लगाऊं तब भी 10 मीटर ऐसे जाता है, मैं फोर्स यहां लगाऊं तब भी 10 मीटर ऐसे जाता है। दोनों केस के अंदर वर्क डन एक ही जितना होगा। फर्क क्या होगा? फर्क होगा एक केस में वर्क डन मैक्सिमम पॉजिटिव होगा, एक केस में वर्क डन मैक्सिमम नेगेटिव होगा। पॉइंट समझ आ रहा है?
पॉजिटिविटी सिर्फ ये शो कर रही है फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में, नेगेटिव चीज ये शो कर रही है कि force and displacement are anti parallel. सही है क्या? तीन पॉइंट हो गए नोट करने वाले। अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हैं तो work done will be zero, force और डिस्प्लेसमेंट पैरेलल हैं तो work done will be maximum positive, force और डिस्प्लेसमेंट एंटी पैरेलल है तो work done will be maximum negative. Similarly हमें यहां से एक चीज और नजर आ रही है, क्या? देखो जरा, ये देखो मेरा बेटा, cos zero degree, cos 90 degree, cos 180 degree. Cos zero degree आपका होता है वन, कॉस 90 डिग्री आपका होता है, कॉस 90 डिग्री आपका होता है जीरो, कॉस 180 आपका होता है माइनस वन। जब आप जीरो डिग्री से 90 डिग्री के दरमियान में होते हो, जब आप जीरो डिग्री से 90 डिग्री के दरमियान में होते हो तो मैं कह सकता हूं मेरा बेटा कॉस थीटा मेरा होता है पॉजिटिव। क्यों? देखो कॉस जीरो डिग्री वन है, फिर कॉस 30 डिग्री पे जाओगे तो वो आपका 0.86 बनता है, कॉस 45 पे जाओगे वो 0.7 बनता है, कॉस 60 पे जाओगे वो 0.5 है। यानी कि सारी वैल्यूज कॉस की कैसी है? पॉजिटिव है। लेकिन जब आप 90 से 180 पे आते हो, 90 डिग्री से 180 डिग्री में आते हो, तो अल्टीमेटली होता क्या है मेरा बेटा? होता यह है कि आपका जो कॉस थीटा है वो नेगेटिव होता है। देखो कॉस 90 जीरो है, फिर आप कॉस 120 निकालोगे वो माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा। आप आगे चलोगे कॉस 150 डिग्री निकालोगे वो अल्टीमेटली माइनस जीरो पॉइंट eight six आ रहा होगा। कॉस 180 कितना आ रहा है? माइनस वन। तो आपने सीखा क्या? आपने सीखा ये, गौर से सुनना और लिख लेना, अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान में जो एंगल है वो लेस देन 90 डिग्री है, यानी कि एक्यूट एंगल है, यानी कि एक्यूट एंगल है, तो work done will be positive. अगर जो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान का एंगल है वो ऑब्ट्यूस एंगल है, ग्रेटर देन 90 और लेस देन 180 डिग्री है, तो वर्क डन कैसा होगा? नेगेटिव होगा। ये चीज लिख लेना। वर्क डन के पॉजिटिव और नेगेटिव होने से मुराद क्या है? वर्क डन के पॉजिटिव या नेगेटिव होने का कतई तौर पे यह मतलब नहीं है कि पॉजिटिव वाला वर्क डन ज्यादा है, नेगेटिव वाला वर्क डन कम है, ऐसा नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूं ना मिनिमम वर्क डन कितना है, तो मिनिमम वर्क डन ये होता है, जो वर्क डन जीरो होता है ये मिनिमम वर्क डन है, ये नहीं है मिनिमम वर्क डन, ये मैक्सिमम नेगेटिव वर्क डन है। कॉन्सेप्ट सही वाला जान कर जियो, सही है। ये है मैक्सिमम नेगेटिव, ये मैक्सिमम पॉजिटिव। फर्क क्या है पॉजिटिव नेगेटिव में? फर्क इतना है, पॉजिटिव का मायना फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन के अलोंग, नेगेटिव का मायना वो फोर्स जो काम कर रही है और जो डिस्प्लेसमेंट कवर हो रही है, both are anti parallel. Point समझ आ गया भैया? Force and displacement are anti parallel, clear हो गया? अच्छा, नेगेटिव वर्क डन की सर कोई मिसाल दें हमें कि फोर्स इधर लग रही है, डिस्प्लेसमेंट कहीं और हो रही है। बहुत सारी मिसालें, एक मिसाल अभी दे देते हैं आपको। जब आप, जब आप, अ, work done in a gravitational field calculate करते हो, अगर मैं किसी मार्कर को ऊपर लेके जा रहा हूं, फोर्स ऑफ ग्रेविटी इस पे कहां एक्ट कर रही है? डाउनवर्ड। मार्कर कहां जा रहा है? ऊपर। तो मैं कहूंगा negative work is being done on this marker, तभी तो इसमें एनर्जी स्टोर हो रही होती है। जब ये ऊपर से नीचे आता है तब फोर्स ऑफ ग्रेविटी कहां लग रही है? नीचे। मार्कर भी कहां आ रहा है? नीचे। In that case positive work is being done by the gravitational force on this marker, तो ये एनर्जी लिबरेट कर रहा होता है। अगर किसी बॉडी पे नेगेटिव वर्क डन हो रहा होगा वो एनर्जी स्टोर करता है, पॉजिटिव वर्क डन हो रहा होगा तो वो एनर्जी लिबरेट कर रहा होता है। ये चीज हम आगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी पढ़ रहे होंगे। खैर, तो पॉजिटिव नेगेटिव का कॉन्सेप्ट क्लियर रखना। साथ में अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के दरमियान का जो एंगल है वो लेस देन 90 डिग्री है, एक्यूट एंगल है, work done will be positive. Obtuse angle है ग्रेटर देन 90 लेस देन 180, तो वर्क डन will be negative. इस चीज का ख्याल करना, जहन में रखना। ये पांच पॉइंट, दो ये वाले, तीसरा, चौथा और ये पांचवा, जहन में रहेगा। अच्छा, बाकी आ, आगे तो हम चल रहे हैं, लेकिन यहां पे आपने वीडियो को पॉज करना और केपीके बोर्ड और बलूचिस्तान बोर्ड के अंदर एग्जाम्पल्स दी हुई हैं। अच्छा, मैंने ये इन दोनों किताबों का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप देख सकते हो। इन दोनों में मिसालें दी हुई हैं। जब आप ये पढ़ोगे ना तो वहां आपको बड़ी खूबसूरत एग्जाम्पल दी हुई हैं, पॉजिटिव वर्क डन की, नेगेटिव वर्क डन की, जीरो वर्क डन की। पॉइंट समझ आ रहा है? तो वो आप पढ़ लोगे तो आपको ये सारी बातें जो मैं अभी करके हटाऊं अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएंगी। कॉपी कर लो बच्चे जल्दी से, आगे चलते हैं। अच्छा, ये ऐसा नहीं है Sindh के अंदर या पंजाब में लिखा हुआ नहीं है, लेकिन चूंकि मैंने चारों जगह से पढ़ा है तो मुझे इन दोनों में निस्बतन ज़्यादा बेहतर मेरा, इन दोनों में से भी केपीके में जो फेडरल वाली किताब है बेसिकली उनमें ज़्यादा अच्छा लिखा हुआ है। तो इसको यहीं पे वीडियो पॉज करके पढ़ना, फिर आगे चलना। अब देखो मेरा बेटा, मैंने आपके सामने दो सवाल मेंशन किए हुए हैं। एक सवाल NUST में आया हुआ है और सारे रीसेंट क्वेश्चंस हैं 2018 में। एक सवाल आगा खान में आया हुआ है 2016 में। कहता क्या है भैया? कहता है work done by a force F acting on a particle in displacing it from a point R1 to a point R2। आपके पास ये सपोज कर लो भाई, मेरे पास एक कोई पॉइंट है यहाँ पे, इसको मैंने कह दिया पॉइंट नंबर वन। यहाँ कहीं पे मेरे पास कोई पॉइंट है मेरा बेटा, इसे मैंने कह दिया पॉइंट नंबर टू। अब ये मेरा ओरिजिन है। अब समझना ज़रा बेटे, हमने वेक्टर्स में ये बात पढ़ी थी कि ओरिजिन से किसी पॉइंट तक का जो वेक्टर होता है वो कहलाता है position vector. R one vector origin से पॉइंट वन तक का है। Similarly R two vector origin से कहां तक का है मेरा बेटा? पॉइंट टू तक का है। क्लियर है? अब कह क्या रहा है एग्जामिनर? कहता है कि भाई आपके पास एक कोई फोर्स है जो इसने दे दी यहाँ पे, ये एक्ट करती है किसी पार्टिकल पे जिसके नतीजे में वो पार्टिकल डिस्प्लेस होता है आर वन पॉइंट से are two point पे। यानी कि पार्टिकल पहले यहां था, और यहाँ से डिस्प्लेस होके मेरा बेटा कहाँ आ गया, यहाँ आ गया। यानी कि जो पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट है ना वो ये वाली है। पॉइंट समझ आ रहा है? पार्टिकल था कहाँ पे, पॉइंट वन पे, आ कहाँ गया, पॉइंट टू पे आ गया। पॉइंट समझ आ रहा है? था पॉइंट वन पे, आ कहाँ गया, पॉइंट टू पे आ गया। आपने वर्क डन निकालना है। सबसे पहले तो आपको ये डिस्प्लेसमेंट चाहिए होगी। ये डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए मैं आपको पहले भी ये बात बता चुका हूं। आप क्या करोगे, final vector minus initial vector. Final कौन सा है, देखो आपके जो डिस्प्लेसमेंट है मेरा बेटा ये कहां से कहां पर है, ये वन से टू पर है। क्यों? क्योंकि वन मेरा बेटा मेरे पास इनिशियल है, वन से शुरू हुआ है, और टू मेरा बेटा मेरे पास क्या है, फाइनल है। ये सिखाया था मैंने आपको वेक्टर में। तो आप क्या करोगे, final minus initial. Final minus initial बोले तो are to minus का आर वन, are to जो कि फाइनल पॉइंट है माइनस का आर वन, यही कह रहा है ना, in displacing it from point this to this, तो ये फाइनल है, ये इनिशियल है। कर लो भाई यहाँ पे अब जरा यही चीज, वरना हेड टू टेल रूल से भी आप साबित कर सकते हो। Are to कितना दिया है, आई माइनस का जे कैप प्लस का टू के कैप माइनस का आर वन कितना दिया हुआ है, आर वन दिया हुआ है, ये मैंने मिटा दिया मेरे बेटा ताकि मेरे पास यहाँ जगह बन जाए, आप उसको कॉपी कर लेना अपने पास। आई प्लस का जे प्लस का के, देख लो भैया सही लिखा है ना, I minus J plus two K, I plus J plus K, ठीक हो गया, बेहतरीन है। ओपन कर लो भाई इसे, आई माइनस जे प्लस का two K minus I minus J minus K, I से आई चला गया और तो कुछ नहीं जाता हुआ दिख रहा मुझे। Minus J cap minus J cap कितना हुआ, माइनस का टू जे कैप हो गया, बेहतरीन हो गया। Plus two K cap minus K cap कितना हुआ, प्लस का के कैप हो गया। यानी कि अगर मैं इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखूंगा क्या होगा, जीरो आई कैप माइनस का टू जे कैप प्लस का के कैप, यही बनेगा। आई भी आ गया, जे भी आ गया और के भी आ गया। अब मुझे क्या करना है मेरा बेटा, वर्क डन मालूम करना है। वर्क डन मालूम करने का तरीका क्या होता है, आप क्या करते हो भाई साहब, एफ डॉट आर करते हो। एफ डॉट आर जब आप करोगे, एफ कितना दिया हुआ है, आई प्लस का टू जे प्लस का थ्री के, ठीक है मेरा बेटा, डॉट आगे आपके पास क्या आ रहा है, आगे हमारे पास आ रहा है ये जो आर दिया हुआ है, आर क्या दिया हुआ है, जीरो आई कैप माइनस का टू जे कैप प्लस का के कैप, यही आ रहा है। अब सिंप्लीफाई कर लो इसे, आई के पीछे क्या है, यहाँ वन, यहाँ जीरो है, तो वन जीरो जा जीरो, यहाँ प्लस टू है, यहाँ माइनस टू है, प्लस माइनस जा माइनस और टू टू जा क्या हो गया, फोर हो गया, प्लस प्लस जा प्लस और थ्री वन जा क्या हो गया, थ्री हो गया। Simple, I dot I one, J dot J one, K dot K one, minus four plus three कितना आया, माइनस का वन जूल आ रहा है। तो ऑप्शन क्या आ रहा है हमारे पास, माइनस का वन जूल। और आपको ये बात समझ में आनी चाहिए मेरा भाई कि माइनस साइन शो क्या कर रहा है। माइनस साइन सिर्फ इस बात को शो कर रहा है कि जो फोर्स है और जो डिस्प्लेसमेंट है वो आपस में क्या है, मतलब एंटी पैरेलल है। जो फोर्स वर्क डन कर रही है और जो डिस्प्लेसमेंट हो रही है वो आपस में क्या हो गया, एंटी पैरेलल हो गया। ठीक है मेरा बेटा, इतनी बात हमें समझ में आती है। आगे देखो, अब अगला सवाल दोबारा आपके दिमाग का क्वेश्चन है। अगर आपने अच्छे तरीके से यहां तक का सारा कॉन्सेप्ट समझा हुआ है तो आप ये आराम से कर सकते हो। देखो बेटे क्या क्या रहा है, कहता है a body is constrained to move in Y direction. आपने कोई ऐसी बॉडी ली है जो कि मूव कर ही कहां सकती है, सिर्फ वाई के अलोंग कर सकती है, ठीक है। Subjected to a force of this much newton. Aga Khan 2016 में पूछा गया, कहता है body is constrained to move in Y direction, body सिर्फ वाई डायरेक्शन में मूव कर सकती है, फोर्स इतनी लगा रहे हो, बताना है work done by the force in moving a body through the distance of 10 metre. बताओ अगर बॉडी 10 मीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है इस फोर्स के नतीजे में तो वर्क डन कितना होगा। देखो भाई साहब वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, एफ डॉट एस। दो तरीके हैं इसको करने के, एक डायरेक्ट एक इनडायरेक्ट। पहले इनडायरेक्ट देख लो। फोर्स कितना दिया हुआ है, माइनस का टू आई कैप प्लस का पंद्रह जे कैप आगे प्लस का six K cap dot dot zero I cap plus ten J cap plus zero K cap. ये है इनडायरेक्ट तरीका या लंबा वाला तरीका। क्यों सर? सर आपको कैसे पता चला आई जीरो है के जीरो है? बेटे पहली लाइन पढ़ो क्या लिखा है, body is constrained to move in Y direction. Body सिर्फ मूव कहां कर सकती है, वाई के अलोंग कर सकती है। जब वाई के अलोंग कर सकती है तो एक्स पे डिस्प्लेसमेंट जीरो, जेड पे डिस्प्लेसमेंट जीरो, मल्टीप्लाई कर दो, ये वाला फैक्टर I वाला जीरो हो गया, के वाला फैक्टर भी क्या हो गया, जीरो हो गया। डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, फिफ्टीन टेन से कितना हो रहा है, वन फिफ्टी आ रहा है, और जे डॉट जे कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ये जे नहीं है, ये जूल का है, ठीक है। तो आंसर क्या है, वन फिफ्टी जूल। डायरेक्ट तरीका क्या था, देखो आपको ये बात पता है कि भाई बॉडी मूव किस डायरेक्शन में करेगी, वाई के अलोंग करेगी, तो आप इसमें से फोर्स में से वाई का कंपोनेंट निकाल लो, वाई का कंपोनेंट आप निकाल लो। जब आप वाई का कंपोनेंट निकालोगे तो देखो एक्स के अलोंग कंपोनेंट कितना है, टू, नेगेटिव एक्स के अलोंग, वाई के अलोंग कितना है, फिफ्टीन है, और डिस्टेंस कितना है, टेन। तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, एफ इंटू डी, तो क्या आ रहा है, वन फिफ्टी आ रहा है डायरेक्टली। समझ आती है? सिर्फ यही वाला कंपोनेंट आपका इफेक्टिव है वर्क डन कराने में। क्यों? क्योंकि बाकी सारे कंपोनेंट वाई के पैरेलल नहीं है। अब देखो इन्होंने चालाकी करके यहां वन नाइंटी भी दिया हुआ है, यहां इन्होंने वन सिक्सटी भी दिया हुआ है। मतलब आप में से जो बंदा गलती करेगा ना कि टेन को इन सबसे मल्टीप्लाई करेगा, टू टेन ज़ा माइनस ट्वेंटी। अब देखो जरा टेन को अगर मैं सबसे मल्टीप्लाई करता हूं, minus twenty plus one fifty plus sixty, six ten ज़ा सिक्सटी हो गया। सॉल्व करो, वन फिफ्टी में अगर मैं सिक्सटी को ऐड करता हूं कितना होता है, दो सौ दस, बीस निकाल दो कितना बनता है, एक सौ नब्बे। तो बहुत सारे लोगों का एक सौ नब्बे आंसर भी बन रहा होगा। तो आपने सिर्फ क्या करना है, अपने दिमाग के ढक्कन शक्कन खोल के काम करना है हमेशा। क्लियर हो गया मेरा बेटा? तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन थे जो वर्क डन के टॉपिक में से हमसे पूछे गए थे Past Papers के अंदर, मैंने वो यहाँ पे लिख लिए। क्वेश्चन जाहिर है और भी हैं, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट सारे रिवाइज करने के लिए they are sufficient. आगे चलते हैं, कॉपी कर लो जल्दी से इतना हिस्सा।
अब देखो मेरा बेटा, यहाँ तक हमें ये चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ जाती हैं। अभी तक जो हम बात कर रहे थे ना, हमारे पास जनरली क्या था कि हम वर्क डन निकाल रहे थे बाय अ कांस्टेंट फोर्स ना। कांस्टेंट फोर्स से क्या मुराद होती है कि हमने सिर्फ एक सवाल किया ग्राफ वाला, जो मेरा ख्याल है GIKI में आया हुआ था, जिसके अंदर हमने वेरिएबल फोर्स का तस्करा किया था, ठीक है। अच्छा मेरा बेटा, होता क्या है हमारे पास, हमारे पास ज़्यादातर केसेस के अंदर 99% केसेस के अंदर आपसे जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो work done by a constant force ही पूछे जाएंगे। यानी कि एक बॉडी के ऊपर मिसाल के तौर पे फोर्स लग रही है 10 न्यूटन की, बताइए इसने काम कितना किया, या 5 न्यूटन फोर्स से बताइए इसने काम कितना किया। लेकिन जहन में रखना, कई दफ़ा हमारे पास work done by a variable force का कॉन्सेप्ट भी आ रहा होता है, तो उसको हम किस तरह से करते हैं, जस्ट उसका एक ओवरव्यू लेंगे क्योंकि वो हमारे कोर्स में इतना तफसील से है नहीं। ये मान लो मेरा बेटा हमारे पास डिस्प्लेसमेंट कर्व है या एक्सिस है, ये मान लो फोर्स है, और मान लो मेरा बेटा कि यहाँ पे मेरे पास एक कोई फोर्स इस तरह से एक्ट कर रही है। अब हम करते क्या हैं भाई साहब, हम करते यूं हैं कि हम जो फोर्स है उसके छोटे छोटे सेगमेंट्स कंसीडर करते हैं। क्या मानते हुए देखो, मैंने ये जो मेरा ये डिस्प्लेसमेंट था ना बेटे, पूरा यहां से लेके यहां तक कोई डिस्प्लेसमेंट हुआ होगा भाई, यहां पे मान लो कोई डिस्प्लेसमेंट एक्स वन है, फिर यहां पे आते आते यकीनन कोई डिस्प्लेसमेंट एक्स टू हो जाएगा। मैंने क्या करा, मैंने दरमियान में छोटे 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 डिस्प्लेसमेंट कर लिए। ये एक्स वन से लेके यहां तक एक डिस्प्लेसमेंट, फिर ये मान लो मेरा डेल्टा एक्स टू हो गया दूसरा छोटा डिस्प्लेसमेंट, ये मान लो तीसरा डिस्प्लेसमेंट, ये मान लो मेरा चौथा डिस्प्लेसमेंट, ये मान लो पांचवा। मैंने क्या करा मेरा बेटा, जो मिसाल के तौर पे ऐसे समझ लो, एक्स वन मेरे पास है 1 मीटर, एक्स टू मान लो मेरे पास है 101 मीटर। मिसाल से समझो बात को। मान लो मेरा बेटा मेरे पास कोई एक डब्बा था, ये डब्बा पहले जो था ना 1 मीटर मार्क के ऊपर था, इसके ऊपर एक फोर्स लगना शुरू होती है, और ये जो फोर्स है ये कैसी है मेरा भाई, ये फोर्स है वेरिएबल। वेरिएबल का मतलब ये कि ये डिफरेंट पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड कर रही है। सर वो पैरामीटर क्या हो सकते हैं बेटे, वो तो डिफाइन करने वाले के ऊपर है ना कि वो पैरामीटर कौन से हो सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे जब आप रॉकेट प्रोपल्जन का टॉपिक पढ़ते हो, रॉकेट आपका ज़मीन की सतह को छोड़ता हुआ ऊपर जा रहा है, तो कौन सी फोर्स लगती है, न्यूटन की ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है। हमने ये बात पढ़ी है, F equals G M one M two divided by R square, ये फोर्स लग रही होती है। अब ये फोर्स वेरिएबल है जो रॉकेट पे एक्ट करती है, क्यों बेटे, ये डिपेंड कर रही होती है डिस्टेंस के ऊपर। अब जैसे जैसे रॉकेट दूर जा रहा है वैसे वैसे ये फोर्स क्या हो रही है, कम होती जा रही है। इसी तरह कुछ फोर्सेस टाइम डिपेंडेंट होती हैं, कुछ फोर्सेस पोजीशन डिपेंडेंट होती हैं, जैसे ये रही। तो अल्टीमेटली मैंने क्या मान लिया कि एक कोई डब्बा है जो 1 मीटर मार्क के ऊपर था, इसके ऊपर एक वेरिएबल फोर्स लगना शुरू हुई, जिसके नतीजे में कुछ देर बाद डब्बा आ गया 101 मीटर वाले मार्क पे। अगर मैं आपसे पूछता हूं डब्बे ने टोटल डिस्प्लेसमेंट कितनी कवर करी, तो आप बोलोगे फाइनल माइनस इनिशियल कितनी कवर कर ली, 100 मीटर की डिस्प्लेसमेंट कवर करी है।
अब 100 मीटर में अलग अलग लम्हे पे फोर्स अलग अलग लगी है। मैंने क्या करा, इस 100 मीटर के बहुत सारे इक्वल टुकड़े बना दिए। मान लो मैंने 1000 टुकड़े बना दिए। क्या सोच के टुकड़े बनाए, समझो जरा। मैंने इस 100 मीटर डिस्प्लेसमेंट के 1000 छोटे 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 पीसेस बना दिए। बेटे अजान हो जाए फिर हम चलते हैं वापस आगे, ठीक है मेरा बेटा। तो मैं क्या बात बता रहा था, मैं फिर रिपीट कर देता हूँ। मैं आपको ये बता रहा था कि भाई मान लो मेरे पास एक कोई डब्बा है, इसके ऊपर एक वेरिएबल फोर्स लग रही है जो कि डिफरेंट पैरामीटर्स पर डिपेंड कर सकती है। हमें सिर्फ ये पता है कि ये वेरिएबल फोर्स है और इसके नतीजे में ये डब्बा एक मीटर से उठ के कहाँ आ जाता है, 101 मीटर पे आ जाता है। अगर मैं आपसे पूछूं डिस्प्लेसमेंट कितनी है तो 100 मीटर है। हमें ये बात पता है कि इस 100 मीटर के पूरे जर्नी में ये फोर्स मुसलसल वेरी होती रही, कहीं बढ़ी कहीं कम हुई कहीं बढ़ी। मैंने क्या करा, <clears throat> इस 100 मीटर को छोटे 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 डिस्प्लेसमेंट्स में तोड़ दिया, 1000 पीसेस में तोड़ दिया। तो इसका मतलब जो मेरा एक पीस होगा, एक स्मॉल डिस्प्लेसमेंट होगा डेल्टा एक्स, वो बराबर हो जाएगा 0.1 मीटर के। कैसे निकाला, 100 को 1000 से डिवाइड कर दिया, क्लियर हो गया। अब मैंने ये छोटा डिस्प्लेसमेंट क्या सोच के सेट किया, ये सोच के सेट किया कि जब तक मेरी बॉडी ये 0.1 मीटर करेगी इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में मेरा फोर्स कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। अरे हाँ ना भाई, फोर्स यहां से लेके यहां तक मुसलसल चेंज हो रहा है, लेकिन एक छोटे से ड्यूरेशन के लिए तो कांस्टेंट होगा ना। नहीं समझे? देखो अर्थ के सरफेस के ऊपर ग्रेविटी की वैल्यू क्या होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। जब आप अर्थ के सरफेस से ऊपर जाओगे तो वैल्यू कम होना शुरू होगी। ये थोड़ी होगा कि 9.8 से डायरेक्टली जीरो हो जाए। भाई 9.8 से पहले 9.799 होगी, फिर 9.798 होगी, फिर 9.797, मतलब होते होते कम होते होते एक पॉइंट आएगा जब फाइनली 9.7 होगी। तो मैंने ये डिस्प्लेसमेंट के छोटे टुकड़े ये सोचकर करे हैं कि, कि क्या, कि मेरे पास इस ड्यूरेशन में फोर्स कैसी होगी, कांस्टेंट। तो अगर मैं क्या करता हूं, समझना जरा, अगर मैं ये छोटा सा वर्क डन कैलकुलेट करता हूं, मैं कहता हूं वर्क डन नंबर वन मेरे पास बराबर है किसके, force number one multiply by delta x one के। ये क्या मैंने करा भाई साहब, यहां से लेके यहां तक मेरे पास जो फोर्स एक्ट कर रही थी मैंने उसको 1000 पीसेस में ब्रेक कर दिया, ये मानते हुए कि ये 1000 पीसेस मिलाऊंगा तो ये वेरी कर रहे होंगे, लेकिन इंडिविजुअल हर फोर्स का एक एक पीस उस पर्टिकुलर छोटे से डिस्प्लेसमेंट में कैसा है, कांस्टेंट है। तो मैंने यहां से छोटा सा वर्क डन निकाल लिया इतने हिस्से में। फिर इसी तरह दूसरे हिस्से का मैंने वर्क डन निकाल लिया एफ टू, यानी कि जो अब दूसरी फोर्स है, multiply by delta x two. भाई साहब ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, ये कॉन्सेप्ट, ये वाला कॉन्सेप्ट है ये सारा। इसी तरह करते करते अगर मैं एन एच पीस का वर्क डन निकाल लूं, मैंने इसके 1000 पीसेस किए थे, मान लो मैंने एन पीसेस किए होते, तो अगर मैं एन एच पीस का वर्क डन निकाल लूं इस तरह से, तो अल्टीमेटली मेरा बेटा अगर मैं इन सारे वर्क डन को जमा करूंगा, अगर मैं सारे वर्क डन को जमा करूंगा तो वो ऐसे ही मिलेगा।
F one into delta x one plus F two into delta x two plus up till F n into delta x n. हाँ या ना बेटे, ऐसे ही होगा ये। तो अगर मेरा जो नेट वर्क डन है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि मेरा जो नेट वर्क डन है that will be equal to sigma I equals one to I equals N F I dot delta x I. हाँ या ना भाई साहब, ये वही चीज़ है जो मैं यहां बता रहा हूं, बस ये थोड़ी लिखी हुई आपको भयानक लगती है और कुछ नहीं है, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं हम, फिर सुनो फिर समझो। आपके पास एक फोर्स थी जो मुसलसल वेरी हो रही थी, हमें सिर्फ इतना पता है कि हमारे पास वर्क डन निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एफ डॉट एस होता है। तो मैंने कहा भाई इसे ही इस्तेमाल करना है। तरीका क्या है हमारे पास, कैसे यूज करेंगे? आपने पूरे डिस्प्लेसमेंट को छोटे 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 इक्वल पार्ट्स में ब्रेक डाउन कर दिया। आपने क्या ये सोच के ब्रेक डाउन किया कि इस छोटे पार्ट में फोर्स is not changing. हाँ, यहां की फोर्स अगर टू है, हो सकता है अगले पार्ट की फोर्स थ्री हो जाए, नो इश्यूज, लेकिन within a part force change नहीं हो रही। तो आपने एक पार्ट का वर्क डन अलग निकाला, दूसरे का अलग, तीसरे का अलग, करते करते एन वर्क डन निकाल लिए। जब आप सारे वर्क डन को जमा करोगे तो इस तरीके से लिख सकते हैं, सिग्मा का मतलब है sum of sum of summation, जो उस पर्टिकुलर पार्ट का फोर्स का कंपोनेंट है और उस पर्टिकुलर पार्ट की जो डिस्प्लेसमेंट है डॉट प्रोडक्ट। जब आप किताब में देखोगे तो किताब में आपको यही चीज ऐसे लिखी मिलेगी, sigma i equals one to I equals n F I delta x I cos theta I. परेशान नहीं होना इससे। I equals one से एन तक क्या मुराद है भाई, ये जब आई की वैल्यू वन होगी तो F one delta x one cos theta one, I की वैल्यू टू होगी तो F one delta x two cos theta two, इन सबको जमा करेंगे तो ये बन जाएगा। अब जो आप में से मैथ्स वाले बैठे हुए हैं, आप ही लोगों के इंटरेस्ट के लिए एक बात बता देता हूं। देखो इसको ऐसे समझो जरा, इंटरेस्ट के लिए बता रहा हूं, ये बात आउट ऑफ वैसे ही कोर्स है, ठीक है। किताब में एक जगह जुमला लिखा हुआ, बड़ा खूबसूरत जुमला, उसका फायदा कोई नहीं, MDCAT ECAT में कोई नहीं पूछेगा, वैसे ही इंटरेस्ट के लिए बता रहा हूं, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिफिकेशन के लिए। देखो बेटे, आपके पास ये जो ये जो ये जो विड्थ है ना डेल्टा एक्स की, ये जो विड्थ है डेल्टा एक्स की विड्थ जितनी छोटी होगी आप वर्क डन उतना एक्यूरेटली कैलकुलेट कर सकते हो। क्यों सर? देखो बेटे, इसलिए आपकी जो फोर्स है वो मुसलसल वेरी कर रही है, आपने छोटा सा पार्ट डेल्टा एक्स कंसीडर किया हुआ है, हो सकता है उसके अंदर भी फोर्स थोड़ा बहुत वेरी कर रही हो, आप डेल्टा एक्स को और छोटा कर दोगे तो फोर्स की वेरिएशन और कम हो जाएगी। तो जितना आप डेल्टा एक्स को छोटा करते जाओगे फोर्स की वेरिएशन कम होती जाएगी। तो डेल्टा एक्स को जितना छोटा करते जाओगे उतना ये फंक्शन सिग्मा से इंटीग्रेशन की तरफ मूव करता जाएगा। सिग्मा और इंटीग्रेंड में फर्क किसका होता है? Sigma डिसकंटिन्यूअस पार्ट्स को ऐड करता है, इंटीग्रेशन कंटिन्यूअस पार्ट्स को ऐड करता है। तो जो एरिया अंडर द कर्व आप कैलकु-, या हम कर क्या रहे हैं, हम एरिया अंडर द कर्व तो निकाल रहे हैं, और क्या निकाल रहे हैं? आप क्या कर रहे हो, F one delta X one क्या है, जब आप निकालते हो ये हिस्सा है F one delta X one, ये हिस्सा है F one delta X two, F two delta X two, ये क्या है F three delta X three. तो आप बेसिकली क्या कर रहे हो, area under the curve add कर रहे हो। तो जब आप कंटिन्यूस फंक्शन का एरिया अंडर द कर्व निकालोगे तो वो बेसिकली किससे आएगा, इंटीग्रेशन के साइन के साथ आएगा। तो अब आप में से जो लोग इंटीग्रेशन पढ़ रहे हो वो ये सोच के पढ़ना कि ये इतनी अहम चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें हम लोग ए लेवल्स वालों को पढ़ाते हैं जिन्होंने मैकेनिक्स रखी हुई होती है। मैकेनिक्स के जब हम एडवांस क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं तो उसमें ये सब चीज़ें आ रही होती है। ठीक है, चलो कॉपी कर लो भैया इतना हिस्सा हमें समझ में आ गया। Work done by a variable force कैसे निकालते हैं, हम डिस्प्लेसमेंट को छोटे पार्ट्स में ब्रेक करते हैं, फिर हर इंडिविजुअल पार्ट के अंदर फोर्स के साथ उसका डॉट प्रोडक्ट लेते हैं और एंड में सबको क्या करते हैं, सिग्मा करके ऐड कर लेते हैं। अच्छा मेरा बेटा, अब आगे चलते हैं और आगे चलने के बाद एक कॉन्सेप्ट और डिस्कस करते हैं, work done by the centripetal force. अब तक हम, अब तक हमें वर्क डन का अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि भाई वर्क डन कब मैक्सिमम होता है, कब मैक्सिमम पॉजिटिव होता है, कब मैक्सिमम नेगेटिव होता है, कब जीरो होता है। ठीक है, फिर हमने work done by the variable force कैसे कैलकुलेट करते हैं वो भी देख लिया, कांस्टेंट फोर्स से कैसे करते हैं वो भी देख लिया। अब देखो मेरा बेटा, सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होती है, जब कभी भी कोई बॉडी दायरे में घूमती है तो उसको दायरे में घुमाने की जो जिम्मेदार फोर्स होती है ना बेटे, इसे हम कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। मान लीजिए एक बॉडी यहां पर है, <clears throat> तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि बॉडी यहां पर है, बताइए इसका सेंट्रीपिटल फोर्स कहां होगा? तो भाई सेंट्रीपिटल फोर्स का काम क्या होता है, बॉडी को दायरे में घुमाना। तो सेंट्रीपिटल फोर्स का जो डायरेक्शन है वो हमेशा कहां होता है, टुवर्ड्स the centre. ये सेंटर है, हमेशा कहां होता है, टुवर्ड्स the centre. और जो बॉडी है उसकी जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो हमेशा कहाँ होती है, अलोंग the tangent. आपने पढ़ा होगा बॉडी के पास टेंजेंशियल वेलोसिटी होती है, बिल्कुल वैसे ही मैं बता रहा हूँ कि बॉडी की जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो कहाँ होती है, अलोंग the tangent. अगर हम ये मान के चलें फिलहाल कि बॉडी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रही है तो इस पॉइंट पे डायरेक्शन ऐसा होगा टेंजेंट का, अगर क्लॉकवाइज होती तो यही डायरेक्शन नीचे होता। इनके दरमियान में देखो मेरा बेटा एंगल कितना बन रहा है, 90 डिग्री बन रहा है। जब 90 डिग्री बन रहा है तो work done on this body कितना आ रहा होगा, जीरो आ रहा होगा। यानी कि आपने सीखा क्या मेरा बेटा, आपने ये सीखा कि जब कभी भी कोई बॉडी दायरे में घूम रही होगी तो सेंट्रीपिटल फोर्स उसके ऊपर कोई काम नहीं कर रही होगी। यानी कि आप क्या लिखोगे, work done by a centripetal force on a body that is rotating in a uniform circular motion, it will be zero. Centripetal force कोई काम नहीं करेगी, एक चीज, ठीक है। अच्छा, अब मेरा बेटा इसके बाद जो हमारा अगला कॉन्सेप्ट आता है that is the phenomena of conservative field.
अब कंजर्वेटिव फील्ड की आपने ऑब्वियस सी बात है बहुत सारी डेफिनेशंस पढ़ी हुई होंगी। दो डेफिनेशंस मैं यहाँ रिवाइज कर देता हूँ, फिर आपसे एक सवाल पूछता हूँ। देखो कंजर्वेटिव फील्ड, अच्छा बास Text Books के अंदर यही टॉपिक जो है ना वो work done in a gravitational field के नाम से है, क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड इटसेल्फ क्या है, कंजर्वेटिव फील्ड है। आपको बेसिकली यहाँ पे ना दो कॉन्सेप्ट या दो डेफिनेशंस पढ़ाई जाती हैं। पहली कंजर्वेटिव फील्ड की ये डेफिनेशन होती है, ऐसी कोई भी फील्ड जिसके अंदर work done is independent of the path followed, work done is independent of the path followed, यानी कि जो बॉडी पर काम हो रहा है वो इस पर डिपेंड नहीं करता कि पाथ कौन सा फॉलो किया जा रहा है। या दूसरी चीज ये कि net work done in a close path, net work done in a closed path is zero. Net work done in a close path is always zero. ये प्रॉपर्टी किसकी है, कंजर्वेटिव फील्ड की है। अब देखो मैं आपको थोड़ी सी कहानी रिवाइज कर देता हूँ, फिर कंजर्वेटिव फील्ड के कॉन्सेप्ट पे और इसके आने वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। जब आपने इसकी डेरिवेशन करी होगी कि भाई साबित कीजिए gravitational field is a conservative field, उसमें होता कुछ इस तरह से है भाई साहब कि आपके पास यहाँ पे मान लीजिए एक कोई पॉइंट ए होता है, यहाँ पे मान लीजिए एक कोई पॉइंट बी होता है, यहाँ पे मान लीजिए एक कोई पॉइंट सी होता है। आप कहते हो कि भाई ये तीनों पॉइंट कहाँ लाई कर रहे हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड में है। सर ग्रेविटेशनल फील्ड कौन सी है बेटे, वो जिसमें मैं और आप मौजूद हैं। हमारे ऊपर अर्थ का फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करता है, इसका मतलब हम अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड में मौजूद हैं। तो डेरिवेशन इस तरह से करते हैं कि एक पार्टिकल को आप ए से लेके जाते हो बी पे, यानी कि आप कहते हो work done in moving the body from A to B. फिर आप पार्टिकल को कहां लेके जाते हो, बी से सी पे। आप कहते हो work done in moving the body from B to C. ये एक हो गया, यानी कि ए मान लो आपका है इनिशियल पॉइंट मेरा बेटा, ए कैसा पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट, और सी कैसा है आपका फाइनल पॉइंट। यानी कि भाई साहब आपने जाना कहां से कहां पर है, आपने जाना मेरा बेटा ए से सी पर है। आपने जाना कहां है, ए से सी पे। ए से सी तक जाने के दो रास्ते, पहला ए से बी पे गए, then B से सी पे गए। दूसरा रास्ता क्या है, दूसरा रास्ता यह है कि मेरा बेटा आप ए से डायरेक्टली कहां चले गए, सी पे चले गए, और जो काम करना पड़ा वो कहला रहा है work done in moving the body from A to C. तो जब आप डेरिवेशन करते हो, जाहिर है ये डेरिवेशन का गेम नहीं चल रहा अभी, लेकिन जब आप डेरिवेशन करते हो तो आप ये चीज देखते हो कि work done in moving the body A to C बराबर है work done in moving the body A to B plus work done in moving the body from B to C. यानी कि आप ये देखते हो कि जब आप ए से सी पे जा रहे हो तो वर्क डन सेम आ रहा है, चाहे आप इस रास्ते से जाओ चाहे आप इस रास्ते से जाओ। जब आप इस रास्ते से जाते हो तो work done in moving the body from A to C वही आ रहा होता है जो इन दोनों को ऐड करके आता है। ये क्या है, पहले आप ए से बी पे गए, फिर बी से कहां गए, सी पे गए। क्लियर हो गया। अच्छा, ये इसको साबित करता है कि work done is independent of the path followed. फिर जो आप दूसरी डेरिवेशन करते हो इसी के अंदर, अच्छा जब आप बलूचिस्तान, केपी के या पंजाब बोर्ड की किताब देखोगे ये फिगर अलग अलग है, लेकिन डेरिवेशन एग्जैक्ट क्या है, सेम हुई हुई है, इसी तरह से हुई हुई है, ठीक है। डिटेल लेक्चर के अंदर इसकी डेरिवेशन भी मौजूद है। अब क्या है भाई साहब, ये मान लो ए पॉइंट है, दूसरा वाला पॉइंट बता रहा हूँ कैसे साबित करते हो। ये मान लो आपके पास सी पॉइंट है, ये दूसरा पॉइंट साबित करने के लिए आप क्या करते हो मेरा बेटा, आप ए से जाते हो बी पे, देन आप बी से जाते हो सी पे, देन सी से वापस कहाँ आते हो, ए पे आते हो। ये कहलाता है work done moving the body from A to B, then work done moving the body from B to C, then work done moving the body from C to A. जब आप इसके अंदर नेट वर्क डन कैलकुलेट करते हो तो वो कैसे करते हो, पहले आप बॉडी को कहाँ से लेके गए, ए से बी पे लेके गए, फिर बी से कहाँ लेके गए, सी पे लेके गए, फिर सी से मेरा बेटा कहाँ लेकर गए, ए पे लेके गए। तो आप देखते हो ये कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। जब नेट वर्क डन जीरो आ रहा है तो आपको वहां पे आपका टीचर ना दो बातें बताता है। क्या, पहली बात, हर वो फील्ड कंजर्वेटिव फील्ड होगी। फील्ड से मुराद होती है जिसमें कोई फोर्स एक्ट कर रही हो, जैसे ग्रेविटेशनल फील्ड में फोर्स ऑफ ग्रेविटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड में इलेक्ट्रिक चार्ज की फोर्स है, मैग्नेटिक फील्ड में कोई मैग्नेटिक फोर्स है, फ्रिक्शनल फील्ड में कोई फोर्स ऑफ फ्रिक्शन होगी, इलास्टिक फील्ड में कोई स्प्रिंग की फोर्स होगी। These are all different field forces, ठीक है, या फोर्स की फील्ड्स। खैर, तो आपको आपका टीचर बताता है कि भाई कंजर्वेटिव फील्ड की मेरा बच्चा दो हैं पहचान, दो आइडेंटिफिकेशन। पहली आइडेंटिटी क्या है कि work done is independent of the path followed. Work done initial और फाइनल पोजीशंस पे डिपेंड करता है, पाथ फॉलोड पे डिपेंड नहीं करता। और ऐसी हर वो फील्ड जिसमें वर्क डन पाथ फॉलोड पे डिपेंड ना करे वो कहलाती है कंजर्वेटिव फील्ड। दूसरी चीज, net work done in a close path क्या होता है, जीरो होता है। कंजर्वेटिव फील्ड में आप जहां से शुरू हुए अगर वापस वहीं पे आते हो घूम फिर के तो net work done will be zero. ये होता है कंजर्वेटिव फील्ड में। फिर उसके बाद आप जो है ना बड़े खुशी खुशी जब इसको साबित कर लेते हो, आपको पता चल जाता है। फिर आप जो वहाँ लिख भी लेते हो कि भाई इसकी मिसालें हमारे पास कौन कौन सी हैं। ग्रेविटेशनल फील्ड हमारी कंजर्वेटिव फील्ड है। सिमिलरली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, जो कूलम फोर्स वाली होती है चार्ज के सराउंडिंग में, वो भी आपकी कंजर्वेटिव फील्ड है। सिमिलरली आपके पास जो इलास्टिक फील्ड है जो स्प्रिंग के सराउंडिंग में होती है, ये भी कैसी है हमारे पास, कंजर्वेटिव फील्ड है। Gravitational field conservative field, electric field conservative field, elastic field भी क्या है, कंजर्वेटिव फील्ड। आप टीचर से पूछते हो सर नॉन कंजर्वेटिव फील्ड की कोई एक मिसाल दे दीजिए, तो नॉन कंजर्वेटिव फील्ड की जो मिसाल होती है वो आपका टीचर आपको देता है कि सर फ्रिक्शनल फील्ड जो है वो आपके पास कैसी है, वो आपके पास है नॉन कंजर्वेटिव फील्ड।
फ्रिक्शनल फील्ड को नॉन कंजर्वेटिव फील्ड क्यों कहा जाता है उसको भी समझ लेते हैं पहले जरा, फिर मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा। <clears throat> फ्रिक्शनल फील्ड को नॉन कंजर्वेटिव मेरा बेटा इसलिए कहा जाता है क्योंकि देखो, अगर थोड़ी देर के लिए मान लो ये पूरी कंजर्वेटिव, ये पूरी फ्रिक्शनल फील्ड है, यानी कि इस जगह पे अगर force of friction non zero है, यानी कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एग्जिस्ट कर रही है, हम ये मान रहे हैं कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, तो आप देखो जब आपकी बॉडी ए से बी पे जाएगी और बी से सी पे जाएगी तो इसने लंबा रास्ता कवर किया। जब लंबा रास्ता कवर किया तो ज्यादा फ्रिक्शन फेस करनी पड़ी, जब ज्यादा फ्रिक्शन फेस करनी पड़ेगी और जब वो ए से सी पे जाएगी तो कम फ्रिक्शन फेस करेगा, तो इन दोनों का वर्क डन सेम कैसे हो सकता है? भाई एक बंदा ए से बी पे गया, बी से सी पे आया, लंबा रास्ता इख्तियार किया, ज्यादा फ्रिक्शन फेस करी, ज्यादा एनर्जी लूज करी, ज्यादा वर्क डन किया। एक बंदा डायरेक्ट ए से सी पे गया, कम फ्रिक्शन फेस करी, कम एनर्जी लूज करी, तो वर्क डन बराबर नहीं होगा। तो फ्रिक्शनल फील्ड को नॉन कंजर्वेटिव क्यों कहते हैं? क्योंकि वर्क डन डिपेंड करता है पाथ के ऊपर। वर्क डन किस पर डिपेंड करता है? पाथ पे। पाथ लंबा होगा, डिस्टेंस ज्यादा कवर होगा, फ्रिक्शन ज्यादा होगी, एनर्जी ज्यादा लूज होगी, वर्क डन ज्यादा करना पड़ेगा। Work done is dependent on path. तो ये कई दफा पूछा गया कि frictional field is a non conservative field. अब जो ये वाला एक आपने पढ़ा है, net work done is zero in a conservative field. अब यहां से मेरा एक मासूमाना सवाल, इंतहाई मासूमाना सवाल, इंतहाई मासूमाना क्वेश्चन, मासूमाना क्वेश्चन इज कि मेरा बेटा वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है? F dot S, force of displacement का डॉट प्रोडक्ट होता है। अच्छा, यहां से आपने इसको साबित किया था, ए से बी पे गए, बी से सी पे आए, सी से ए पर आए, आपने सारे वर्क डन निकाले, जमा करा, आंसर जीरो आ रहा है। क्या हमने काइनेमेटिक्स के अंदर ये बात पढ़ी थी कि डिस्प्लेसमेंट से मुराद होती है shortest distance between initial and final point? Yes और नो? बिल्कुल पढ़ी थी। तो इस वाले के अंदर जब आप क्लोज पाथ की बात करते हो, क्लोज पाथ कौन सा होता है? जिसमें जहां से शुरू हो रहे हो वहीं खत्म हो रहे हो। अगर जहां से शुरू हो रहे हो वहीं खत्म हो रहे हो, इसका मतलब इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट कोइंसाइड कर रहा है। अगर इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट कोइंसाइड कर रहा है तो इसका मतलब है क्लोज पाथ के केस के अंदर, क्लोज पाथ के केस के अंदर डिस्प्लेसमेंट क्या होगी? जीरो होगी। जब डिस्प्लेसमेंट जीरो होगी तो वर्क डन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। सवाल समझ में आया? डाउट समझ आया? डाउट क्या है? डाउट ये है कि अगर हम क्लोज पाथ की बात करते हैं तो क्लोज पाथ के अंदर मेरा बच्चा जो इनिशियल पॉइंट है वही क्या है? फाइनल पॉइंट है। जहां शुरू वहीं खत्म, जहां से इब्तिदा करी वहीं इंतहा हो रही है, इनिशियल फाइनल पॉइंट एक ही है। तो आपके पास डिस्प्लेसमेंट कितनी है? जीरो है। और अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो work done will be automatically zero. इसमें कंजर्वेटिव फील्ड का क्या कमाल है? सवाल समझ में आया? हम ग्रेविटेशनल फील्ड को कंजर्वेटिव फील्ड साबित करने के लिए या प्रूफ करने के लिए ये डेरिवेशन करते हैं कि work done in a close path is zero. अब मेरा मासूमाना क्वेश्चन ये है कि अगर आपके पास कोई नॉन कंजर्वेटिव फील्ड होगी उसके अंदर भी तो work done in a close path zero होगा। फिर ये कहां से डेफिनेशन बन गई? अब जरा समझना यहाँ पे, ये चीज मैं वंस अगेन जो बता रहा हूं ये आउट ऑफ कोर्स है। ये बताना इसलिए पड़ रहा है मेरा बेटा क्योंकि ऑफलाइन पढ़ाने का मेरा तजुर्बा है, तो ये सवाल बच्चे के जहन में आता है। जब बच्चा काइनेमेटिक्स पढ़ता है उसके दिमाग के ढकने शकने खुलते हैं, फिर ये पढ़ता है तो ये सवाल वो कहीं ना कहीं लेके आ जाता है। वैसे ऐसे मुझे बहुत कम बच्चे मिलते हैं जो ये सवाल डायरेक्टली आगे पूछते हैं, लेकिन स्टिल यूट्यूब पे तो क्वालिटी पूरी रखनी है ना, मुझे तो नहीं पता आप में से कौन पूछेगा कौन नहीं पूछेगा। खैर, कंजर्वेटिव फील्ड की जो डेफिनेशन पढ़ाई जा रही है ये इनकम्प्लीट है। कंजर्वेटिव फील्ड की एक्चुअल डेफिनेशन क्या है वो समझ लो। ऐसी फील्ड जिसके अंदर से बॉडी को बाहर निकलने के लिए, ऐसी फील्ड जिसके अंदर से बॉडी को बाहर निकलने के लिए एक्सटर्नल एनर्जी चाहिए हो, वो फील्ड कंजर्वेटिव फील्ड कहलाती है। इसी चैप्टर में आगे चल के हम एस्केप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। अगर ग्रेविटेशनल फील्ड में से, मैं ग्रेविटेशनल फील्ड में हूं, मेरे पास एक एनर्जी है, मैं छलांग लगा सकता हूं, आगे दौड़ सकता हूं, भाग सकता हूं, क्या मैं छलांग लगा के अर्थ की फील्ड से बाहर जा सकता हूं? नहीं। क्यों? क्योंकि मेरी एनर्जी इस काबिल नहीं है कि मैं ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप कर सकूं। Same is the case with electric field. क्या मतलब? समझना जरा। आपके पास हाइड्रोजन का न्यूक्लियस है, उसके सराउंडिंग में एक इलेक्ट्रॉन है घूम रहा है, वो इलेक्ट्रॉन बाउंड हुआ हुआ है हाइड्रोजन के न्यूक्लियस के साथ, उसकी binding energy 13.6 electron volt atomic spectra में पढ़ते हैं हम लोग। वो इलेक्ट्रॉन अपनी मर्जी से बाहर नहीं घूम सकता कि चलो यार मैं बाहर जा रहा हूं, जरा टहल के ना वापस आ रहा हूं या चहलकदमी करने बाहर निकल रहा हूं, not possible. Electron वहां पे क्या हुआ हुआ है? बाउंड हुआ हुआ है। इलेक्ट्रॉन अपनी अवेलेबल एनर्जी को यूज करता हुआ बाहर नहीं जा सकता जब तक बाहर से एनर्जी ना मिले। आयोनाइजेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट पढ़ा है केमिस्ट्री में। Same is the case with conservative field. हर वो फील्ड जिसके अंदर अवेलेबल बॉडी अपनी एनर्जी को इस्तेमाल करते हुए बाहर एस्केप ना कर सके, वो क्या कहलाती है? Conservative field. हमने ये चीज़ सीखी जब मैं खुद NED का स्टूडेंट रहा हूँ 2016 के अंदर, जब मेरा फर्स्ट ईयर था NED में, 2015 दिसंबर में एडमिशन हुआ, 2016 में पहला साल था, पहले साल में पहले सेमेस्टर में कोर्स था अप्लाइड Physics। हमारे टीचर थे, बड़े ज़बरदस्त टीचर थे, सर नोमान। उन्होंने हमसे आके सवाल पूछा क्लास में, यही क्वेश्चन था कि भाई कंजर्वेटिव फील्ड क्या होती है। हम सब ने रटे रटाए, सर ऐसी कोई भी फील्ड जिसके अंदर work done independent of path है या work done in a close path is zero. रट्टा मारने में तो चैंपियन होते ही हैं ना हम सब। Work done in a close path is zero. Sir ने क्लास के अंदर ड्रॉ कर दिया। अच्छा, क्लोज पाथ का मतलब ये जहां से शुरू हुआ वहीं खत्म हुआ, initial point equal final point, displacement zero, work done zero. तो कंजर्वेटिव फील्ड का इसमें क्या सवाल है? अब आगे पीछे 80 बच्चा बैठा हुआ है यूनिवर्सिटी के अंदर और बिल्कुल ना कॉलर ऐसे ऊपर हुए हुए हैं और ये भाई मतलब हम बहुत अच्छे बच्चे हैं, यूनिवर्सिटी में बैठे हुए हैं। दो मिनट में सर ने जो है ना वो अपने स्टेटस याद दिला दिया कि बेटा आपको कुछ नहीं आता। और ये बात हकीकत है, जिस दिन आप ये समझ लो आपको सब आ गया, उस दिन आप, आप वाकई जो है ना वो बेवकूफ़ हो गए हो। जब तक आप ये समझते रहते हो कि आपको कुछ नहीं आता, आप सीखते रहते हो, सीखते रहते हो, सीखते रहते हो, सीखते रहते हो, क्योंकि नॉलेज बहुत है, सीखने के लिए टाइम और, अ, मतलब गुंजाइश कम है हमारे दिमाग में, दिल में, और जो अवेलेबिलिटी है टाइम की उसके लिहाज से, ठीक है। तो उम्मीद है आपने ये समझ लिया होगा। ये डेफिनेशन आपको शाम सीरीज़ में मिल जाएगी। शाम सीरीज़ की एक किताब है वेक्टर एनालिसिस की या टेंसर एनालिसिस की, उसमें मिल जाएगा ये सब, ठीक है। खैर इसको कॉपी कर लो। तो इसमें से भाई माजी में ये सवाल आए हुए हैं, कंजर्वेटिव फील्ड की डेफिनेशन पूछता है, तो work done is independent of the path followed या net work done in a close path is zero. कौन कौन सी मिसाल है ग्रेव-, अ, कंजर्वेटिव फील्ड की? ग्रेविटेशनल फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलास्टिक फील्ड है। इलास्टिक फील्ड वो होती है जो स्प्रिंग की होती है ना, स्प्रिंग नहीं होता, कंप्रेस एलोंगेट हो रहा होता है, जहां हुक्स लॉ लगता है, वो वाली फील्ड है। इसी तरह नॉन कंजर्वेटिव फील्ड कौन सी है? फ्रिक्शनल फील्ड है, क्योंकि फ्रिक्शनल, अगर फ्रिक्शन एग्जिस्ट कर रही है तो work done will depend on the path followed. ज़्यादा बड़ा डिस्टेंस कवर करोगे तो जाहिर है फ्रिक्शन ज़्यादा एक्ट करेगी, वर्क डन ज़्यादा करना पड़ेगा। कॉपी कर लो, आगे चलते हैं। अच्छा मेरा बेटा, ये हमारे पास कंजर्वेटिव फील्ड के साथ वर्क डन का जो हमारा कॉन्सेप्ट है ना, यहाँ पे वो ख़त्म होता है। आगे हम एनर्जी और पावर का कॉन्सेप्ट स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैंने सोचा यहाँ पे कुछ जो थोड़ी बहुत एक अच्छा सवाल आया हुआ है मार्केट के अंदर वो भी डिस्कस कर लिया जाए। अच्छा बेटे, कभी कभार मैंने आपको कहा है ना, कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो बहुत मज़ेदार होते हैं और वहाँ पे आपकी वाकई कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग चेक हो रही होती है। अब ये सवाल काइनेमेटिक्स, डायनामिक्स और वर्क पावर एनर्जी का एक खूबसूरत सा कॉम्बिनेशन है। पहले मैं आपको कहूँगा UET engineering, अ, है, यूनिवर्सिटी है, अ, लाहौर की, उसमें पूछा गया क्वेश्चन। पहले आप वीडियो को पॉज करो और सवाल को एक बार खुद से अटेम्प्ट करो, then हम करते हैं आगे। कह रहा क्या है बेटे, <clears throat> कहता है a horizontal force F pulls a 20 kilogram box at a constant speed. Speed कैसी दी हुई है? कांस्टेंट। यहां से आपको ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए भैया कि एक्सेलरेशन क्या है, जीरो है। Along a rough horizontal surface. जब उसने रफ की बात करी है ना, तो आपके जहन में कहीं ना कहीं घंटी बज जानी चाहिए कि फ्रिक्शन इन्वॉल्व है। अगर स्मूथ होता तो फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है। On a rough horizontal surface coefficient of friction between box and the floor is 0.25। आपको कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दिया हुआ है which is 0.25। Work done by the force F on the block in displacing it by 2 metre. आगे से उसने आपको डिस्प्लेसमेंट भी दे दी, वो कितनी है, 2 मीटर। और आपसे पूछ रहा क्या है भैया, वर्क डन पूछ रहा है। वर्क डन निकालने का फॉर्मूला तो इंतहाई सिंपल है, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। मसला ये है कि आपको फोर्स नहीं दी हुई, अब फोर्स हमें कैलकुलेट करनी है। किस तरह करनी है, अगर एक बार अटेम्प्ट कर चुके हो, एक बार दोबारा अटेम्प्ट करो। यहाँ पे डेटा बनवा दिया, मास भी गिवन है, ये रहा मास गिवन है हमें, मास हमें कितना गिवन है? 20 किलोग्राम। वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस, उससे निकालना है, फोर्स नहीं है बस यहां पे गिवन। अब देखो कैसे करेंगे। देखो भैया <clears throat> हमारे पास ये है वो डब्बा, इस डब्बे के ऊपर मान लीजिए जो फोर्स लग रही है, फोर्स एफ जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो यहां लग रही है आगे की तरफ। फ्रिक्शन, जब मैं आपको डायनामिक्स पढ़ा रहा था मैंने वहां बताया था फ्रिक्शन का काम क्या है, बॉडी के मोशन को अपोज करना। अगर ये बॉडी आगे की तरफ डिस्प्लेसमेंट कवर कर रही है तो फ्रिक्शन कहां एक्ट कर रही होगी? फ्रिक्शन पीछे की तरफ एक्ट कर रही होगी, हाँ या ना? अब अगर तो मुझे ये कहा जाता, देखो अब मुझे ये चीज नजर आ रही है कि बॉडी जा कहां रही है, बॉडी जा कहां रही है मेरा बेटा, बॉडी is moving forward या body is moving in the right hand side direction. तो मैं ये कह सकता हूं कि F minus F will be equal to M A. Sir ये क्या हरकत कर दी आपने? बेटे मैंने आपको जब न्यूटन का सेकंड लॉ पढ़ा रहा था मैंने आपको अनबैलेंस फोर्स का कॉन्सेप्ट बताया था। मैंने क्या बताया था? बड़ी फोर्स माइनस छोटी force will be equal to unbalance force. अब एक फोर्स सीधे हाथ पे ले जा रही है, एक फोर्स उल्टे हाथ पे ले जा रही है। बड़ी कौन सी हुई? जो सीधे हाथ पे ले जा रही है। यानी कि आप बोलोगे strong force minus weak force will be equal to M A. तो स्ट्रॉन्ग फोर्स हो गई एफ, वीक फोर्स क्या हो गई? ये हो गई। अब एफ माइनस का F will be equal to M A, ये पूरा फैक्टर क्या हो जाएगा? जीरो, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या है? जीरो है। इससे आपको क्या पता चला? इससे ये पता चला कि F will be equal to F, यानी कि जितनी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बॉडी पे एक्ट कर रही है उतनी ही फॉरवर्ड फोर्स है। अब सवाल दोबारा पढ़ो, पहली line, horizontal force F pulls a box at a constant speed. अगर यहां पे लिखा होता कि ये एक्सेलरेटेड स्पीड में जा रहा है, एक्सेलरेशन करता हुआ जा रहा है, तो आप एफ कैसे निकालते? तो आप बोलते F will be equal to M A plus F, वहां से आप फोर्स निकालते। तो एम ए और एफ उसमें क्या होता, फिर ऐड हो रहा होता। लेकिन अभी उसने कहा कि वो कैसे जा रहा है, कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है। जब कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है तो एक्सेलरेशन जीरो हो गया, यानी कि जो फोर्स आगे लेके जा रही है और जो फ्रिक्शन पीछे, मतलब रगड़ है उसकी ताकत, वो बराबर हो जाएगी। और ये एफ मैं निकाल सकता हूं, एफ का फॉर्मूला पढ़ाया था, म्यू आर या म्यू एन, आर क्या होता है? Normal reaction. अब देखो भाई, सरफेस का नॉर्मल रिएक्शन कहां होगा? अपवर्ड। और सरफेस के ऊपर जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी लग रही है मेरा बेटा, वो कहां लग रही है? डाउनवर्ड। तो आर को एम जी से रिप्लेस कर सकता हूं क्योंकि वर्टिकल एक्सिस के अलोंग कोई मूवमेंट नहीं हो रही। तो ये बन जाएगा मेरा बेटा mu M G, mu M G बन गया। म्यू कितना दिया हुआ है? म्यू मुझे दिया हुआ है 0.25। मास कितना दिया हुआ है? 20 दिया हुआ है। जी कितना लेंगे? जी को मैं ले रहा हूं 9.8। सर जी को आपने 9.8 क्या सोच के लिया? ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ये भी मैंने काइनेमेटिक्स में बताया था। ऑप्शन देखिए जरा सारे, क्या आपको ऑप्शन 9.8 के मल्टीपल में नजर आ रहे हैं? ये सोच के मैंने जी को 9.8 लिया है। 9.8 का टेबल याद रखना सिंपल है भाई, 9.8 वन ज़ा 9.8, 9.8 टू ज़ा का मतलब है 9.8 में 10 ऐड कर दो, पॉइंट टू पीछे आ जाओ। 9.8 में अगर मैं 10 ऐड करूंगा तो क्या बनेगा, 19.8, दो पीछे आ जाओ 19.6, यानी कि 9.8, 19.6, 29.4, 39.2, 49। आगे चलते जाओ बस इस तरीके से। अब पॉइंट टू, पॉइंट टू कहाँ आते जाओगे, पीछे आते जाओगे उठ के। समझ लग गई? इस तरह से हम ये करते हैं। तो ये हमें नजर आ रहा है भाई, ये टेबल उसका है, ठीक है। तो 9.8 ले लिया। अब क्या करना है, सॉल्व कर लेते हैं। ये जो 0.25 है मेरा बेटा, इस 0.25 को समझिएगा जरा, अगर मुझे इसको सिंप्लीफाई करना है तो 0.25 को मैं लिख सकता हूं हम वन अपॉन फोर, हाँ या ना, <clears throat> one upon four multiply by two, और ये जो टेन था बेसिकली इसको टू इंटू टेन लिख देते हैं, इतना डायरेक्ट नहीं करते, ठीक है। ये हो गया 0.25 को वन अपॉन फोर लिखा, ट्वेंटी को टू इंटू टेन लिखा और इसको ऐसे कर दिया। जब ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे आपस में तो क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा वन अपॉन टू, देखो टू वन ज़ा और टू टू ज़ा फोर हो गया, और यहाँ पे ये क्या हो गया, 98 हो गया। भाई समझ आया है? इसको इससे कैंसिल करा तो वन बाई टू और मल्टीप्लाई करते डेसिमल एक स्टेप आगे चला गया, 98 हो गया। 98 को टू से डिवाइड करो तो क्या आ गया, 49, यानी कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कितनी एक्ट कर रही है, 49 न्यूटन, और फॉरवर्ड फोर्स भी इतनी एक्ट कर रही है, तभी तो बॉडी किस तरह मूव कर रही है, विद अ कांस्टेंट स्पीड। अब क्या करना है, वर्क डन निकालना है, वर्क डन निकाल लेंगे भाई, सिंपल है। एफ इंटू एस, फोर्स कितनी लग रही है, 49, और आपके पास जो डिस्टेंस है वो कितना है, 2 मीटर है, तो 49 टू अपने पास कितना हो गया, 98 जूल्स। आंसर कितना आता है हमारे पास, 98 जूल्स। और बिल्कुल इसका आंसर हमारे पास कितना आ रहा है, 98 जूल इसका हमारे पास करेक्ट आंसर है। ये वो काम है जो इस फोर्स ने किया है। अगर आपसे पूछा जाता कि फ्रिक्शनल फोर्स ने इस पे कितना काम किया तो माइनस नाइनटी एट, फ्रिक्शनल फोर्स पीछे लग रही है, बॉडी आगे जा रही है, एंगल 180 डिग्री हो गया तो वो माइनस नाइनटी एट होता। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे जब आप किताब पढ़ोगे तो जहां कंजर्वेटिव फील्ड है ना, वहां पे कुछ Text Books में work done in gravitational field का कॉन्सेप्ट है, तो work done in gravitational field भी हम इसी तरह से निकालते हैं। तो क्या हो जाता है भाई, फोर्स कितनी लग रही होती है, एम जी, और डिस्टेंस कितना कवर हो रहा होता है, एच। भाई ग्रेविटेशनल फील्ड में आप किसी बॉडी को ऊपर लेके जाते हो ना, हाँ या ना। अगर मैं किसी बॉडी को ऊपर लेके जा रहा हूं और आपसे पूछ रहा हूं बताइए work done by the gravitational force कितना है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स कितनी होती है, M G weight of the body के बराबर, डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है, एच हाइट के बराबर, और अल्टीमेटली मेरा बेटा जो इन दोनों के दरमियान का एंगल होगा वो कितना होगा, कॉस 180। क्यों, बॉडी ऊपर जा रही है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी नीचे लग रही है, कॉस 180 कितना हो जाएगा, माइनस वन, तो ये हो गया माइनस का M G H. This is the work done by the gravitational force on an object that is being lifted in the upward direction. समझ आ गई भैया ये सारी बातें यहां तक? कॉपी कर लो। यहां पे हमारा वर्क डन का कॉन्सेप्ट खत्म होता है, इसके आगे हम एनर्जी का कॉन्सेप्ट स्टार्ट कर रहे हैं। अब देखो मेरा बेटा, अगर आप नोट करोगे तो एनर्जी का जो यूनिट होता है वो भी जूल होता है और वर्क डन का जो यूनिट है वो भी क्या है, जूल है। तो इन दोनों का कॉन्सेप्ट जरा अच्छी तरह समझ लेना कि भैया एनर्जी क्या होती है। Energy is the ability to do work. Work, आपने कोई काम किया, फोर्स लगाया, डिस्टेंस कवर हुआ, वर्क is done. Energy क्या है? काम को करने की सलाहियत। एक बॉडी के पास जितनी एनर्जी होगी टेक्निकली स्पीकिंग वो उतना ही काम कर सकता है। अरे भैया तुम कहां गिर गए? एक बॉडी के पास जितनी एनर्जी होगी वो टेक्निकली उतना ही काम कर सकता है, ठीक है। तो एनर्जी क्या होती है भाई? एबिलिटी टू do work, काम को करने की सलाहियत। अब हमारे पास यहाँ पे कोर्स के अंदर दो टाइप की एनर्जीज की इन्वॉल्वमेंट है, या आ रही होगी बार बार। एक काइनेटिक एनर्जी है और एक पोटेंशियल एनर्जी है। अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट समझ लीजिएगा बेटे। काइनेटिक एनर्जी किसी भी बॉडी के मोशन पे डिपेंड करती है। अगर कोई भी बॉडी मूव कर रही है, उसके पास स्पीड है, तो अल्टीमेटली उसके पास क्या होगी? काइनेटिक एनर्जी होगी। Kinetic energy is dependent on the motion of the object, ठीक है मेरा बेटा। इसको हम यूं कहते हैं, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है half M V square. M से मुराद मास है, वी से मुराद स्पीड है, वेलोसिटी नहीं है। एनर्जी स्केलर क्वांटिटी है। काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करती, स्पीड पे डिपेंड करती है। इस जुमले को लिखने के बाद इस पे बड़ा सा डब्बा बना के हाईलाइट कर देना, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जब हम पढ़ रहे होंगे सेकेंड ईयर में चैप्टर 14 15, वहां पे आप यही चवल मारोगे। काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी डिपेंडेंट नहीं है। मतलब समझो एक गाड़ी है, वो 5 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है सीधे हाथ की तरफ, कुछ देर बाद उसने ऐसे टर्न किया और अब यही गाड़ी 5 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है नीचे की तरफ। कुछ देर बाद इसने टर्न किया और अब यही कार 5 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है उल्टे हाथ की तरफ। तो पोजीशन 1, पोजीशन 2, पोजीशन 3, तीनों पोजीशन में गाड़ी की वेलोसिटी अलग अलग है। Velocity is a vector quantity जो मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन पे डिपेंड करता है। मैग्नीट्यूड भले सेम है लेकिन डायरेक्शन कैसा है, अलग अलग है। तो V one, V two, V three तीनों वेलोसिटीज क्या है, अलग अलग है। लेकिन काइनेटिक एनर्जी यहां की, यहां की, यहां की कैसी होगी, सेम होगी, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का दारोमदार स्पीड पर है, वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड पर है। तो स्पीड, स्पीड, स्पीड सेम है, तो ultimately kinetic energy will be same. तो जहन में रखना और अपने जहन में अब इस बात को अच्छी तरह बसा लेना कि काइनेटिक एनर्जी का ताल्लुक स्पीड ऑफ the body से होता है और काइनेटिक एनर्जी हर उस बॉडी के पास मौजूद होती है जो कि बेसिकली मूव कर रही होती है। अच्छा, पोटेंशियल एनर्जी क्या है बेटे? पोटेंशियल एनर्जी आती है, पोटेंशियल एनर्जी कोई भी बॉडी एक्वायर कब करती है? जब कभी भी work is done against the field. Sir हमने तो सुना था हाइट गेन करते हैं, आपने आधी बात सुनी थी, पूरी बात सुनो। आप किसी भी फोर्स फील्ड के अगेंस्ट में काम करोगे तो बॉडी जिसके ऊपर ये काम किया जाएगा वो बॉडी पोटेंशियल एनर्जी एक्वायर करेगी। फिर सुनो, एक फोर्स फील्ड है, फोर्स फील्ड से मुराद है कोई एक जगह है जिसमें कोई ताकत लग रही है जो आपसे काम करवाना चाहती है और आप उसका उल्टा काम कर रहे हो, इसको हम कहते हैं अगेंस्ट द फील्ड जाना। मिसाल के तौर पे ग्रेविटेशनल फील्ड की क्या इच्छा है, क्या ख्वाहिश है? वो चाहती है कि हर बॉडी ऊपर से नीचे की तरफ आए, और टेक्निकल जबान में बताऊं तो वो चाहती है हर बॉडी अर्थ के सेंटर की तरफ एक्सेलरेट करे, यही चाहती है, ये उसकी इच्छा है, ख्वाहिश है। अगर आप अर्थ के सरफेस से ऊपर जा रहे हो तो आप अगेंस्ट द ग्रेविटी काम कर रहे हो, तो बॉडी गेन करेगी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, जिसे हम कहते हैं M G H, gravitational potential energy that is given by M G H. सही हो गया सर? ये तो अभी आपने कहा था work done, work done in the gravitational field है। हाँ तो मेरे लाल यही तो पढ़ा रहा हूं, जब आप किसी बॉडी को ऊपर लेके जा रहे हो, अगेंस्ट द फील्ड काम कर रहे हो इस पे, तो जितना काम आप इसके ऊपर अगेंस्ट द फील्ड कर रहे हो वही काम तो इसके अंदर in the form of energy store हो रहा है। पॉइंट समझ आया? बॉडी को ऊपर लेके जा रहे हो, against the gravitational field work done कर रहे हो, तो जितना वर्क डन कर रहे हो वही इसके अंदर स्टोर हो रहा है in the form of gravitational potential energy. इसी तरह मेरा बेटा एक होती है elastic potential energy. Elastic potential energy simple harmonic motion वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, हाफ के एक्स स्क्वायर फॉर्मूला होता है। कैसे आता है भाई ये, वो क्या होती है समझना जरा। देखो एक स्प्रिंग है, आपने स्प्रिंग को जबरदस्ती दबा दिया, स्प्रिंग चाह रहा था मैं ऐसे ही रहूं, आपने जबरदस्ती दबा दिया उसे। अब आपने अगेंस्ट द स्प्रिंग फील्ड उस पर काम किया, वो इसमें in the form of energy store हो गया। जैसे ही हाथ हटाओगे स्प्रिंग एकदम प्रेशर के साथ आगे आएगा। सबसे अच्छी मिसाल टॉम एंड जेरी के अंदर वो पंचिंग बॉक्सेस देखें, उसमें पंच लोड हुआ हुआ होता है और बॉक्स का ढकना बंद होता है। बेचारा टॉम जो होता है मेरी तरह का मासूम बिल्ला, वो जैसे ही ढकना हटाता है तो अल्टीमेटली वो पंच निकल के आता है, उसके मुंह पे लग जाता है। तो वो क्या हुआ हुआ है, जेरी ने चूंकि Physics पढ़ी हुई है तो उसको ये बात पता है कि भाई उसने स्प्रिंग को कंप्रेस करके रखा हुआ है, स्प्रिंग लोड हुआ हुआ है, जैसे ही वहां से हटेगा वो पंच बाहर आएगा, अगले के मुंह पे लग जाएगा आगे। इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी। सिमिलरली हमारे पास होती है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, ये हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर। ये क्या होती है भैया, मान लीजिए आपके पास ये एक पॉजिटिव चार्ज है, यहां पे मान लीजिए एक और पॉजिटिव चार्ज है। अब ये वाला चार्ज जिसको मैं सोर्स चार्ज कह रहा हूं, ये टेस्ट चार्ज को रिपेल कर रहा है, लेकिन मैं जबरदस्ती इस टेस्ट चार्ज को उठा के इसके करीब लेकर आ रहा हूं। ये वाले भैया इसे रिपेल कर रहे हैं क्योंकि like charges repel each other, मैं इसको जबरदस्ती यहां लेकर आ रहा हूं, तो गोया मैं इस टेस्ट चार्ज के ऊपर अगेंस्ट द फील्ड लाने की वजह से काम कर रहा हूं। जब काम कर रहा हूं तो इसको एनर्जी मिल रही है, इसको जो एनर्जी मिल रही है that is electrostatic potential energy. तो आपने सीखा क्या मेरी इतनी तकरीर के बाद? आपने सीखा ये कि जो पोटेंशियल एनर्जी होती है that is basically the work done against the electrical field, work done against the electrical field. Negative sign ये शो कर रहा है कि work is being done against the electrical field. Set हो गया।
तो हमारे पास यहाँ कोर्स के अंदर जो शामिल होगी अभी इस चैप्टर के अंदर वो है gravitational potential energy, that is M G H. अभी आगे चल के थोड़ी देर में एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी भी पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल ये पढ़ लो। ये जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, ये हमारे पास ये वाला फॉर्मूला हम नॉर्मली तब यूज करते हैं मेरा बेटा जब एच की वैल्यू स्मॉल होती है। क्यों सर? इसलिए कि मेरा बेटा आप देखो यहाँ पे फॉर्मूले के अंदर आपको जी नजर आ रहा है। जी से क्या मुराद है? Gravitational acceleration. आगे चल के जब आप ग्रेविटेशनल मोशन का चैप्टर पढ़ोगे तो आपको ये बताया जाएगा ये जो जी है ये 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर सिर्फ सरफेस पे होती है। सरफेस से ऊपर जाओगे तो वैल्यू क्या होती है? कम होना शुरू हो जाती है और इसका पूरी एक इक्वेशन होती है G equal G M E divided by R E plus H का होल स्क्वायर। इससे ये वेरी होना शुरू हो जाती है। याद आ रही है सब चीजें? Where H is the distance from the surface of earth, जाहिर है कहीं ना कहीं जाके वो जीरो भी हो जाती है। तो ये जब आपके पास h का वैल्यू कम है, जहां पे g का वैल्यू आपके पास कांस्टेंट रह सकता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वहां पे हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं, वरना हम फॉर्मूला दूसरा यूज करते हैं, उस पर अभी मैं आता हूं। क्लियर है? अच्छा, ये जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली अगर आप देखोगे तो आपको ये चीज नजर आएगी कि भाई जब h की वैल्यू जीरो है, h zero का क्या मतलब है? Surface of earth. H zero का क्या मतलब है? Surface of earth. तो आप देखना आगे जब हम ये देखेंगे सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर हम कहते हैं कि हमारे पास ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या है? जीरो है। तो अर्थ के सरफेस को अक्सर जगहों पे जीरो पोटेंशियल सरफेस कहा जाता है, और जैसे जैसे आप अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या होती है? बढ़ती चली जाती है। तो ये दो फॉर्मूले ध्यान में रहेंगे। एक ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कब आती है? जब आप अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फील्ड जा रहे होते हो। क्लियर है? सिमिलरली काइनेटिक एनर्जी कब आती है? जब बॉडी हमारी मूव कर रही होती है। क्लियर हो गया? कॉपी कर लो इतना हिस्सा, आगे चलते हैं। अब मेरा बेटा आप अपनी डेली रूटीन के अंदर अक्सर देखते होंगे कि आपके पास एनर्जी एक शक्ल से दूसरी शक्ल में कन्वर्ट हो रही है। जैसे मैं आपको सबसे अच्छी एग्जांपल पोटेंशियल एनर्जी की देता हूं, उससे मैंने एक पॉइंट क्लियर करना है और उससे रिलेटेड एक पास पेपर का क्वेश्चन डिस्कस करना है। अक्सर आपने देखा होगा कि एनर्जी एक शक्ल से दूसरी शक्ल में कन्वर्ट हो रही है। सर कोई मिसाल दें। बेटे हम सबके घर के अंदर इलेक्ट्रिक मोटर लगी हुई होती है। जो इलेक्ट्रिक मोटर होती है ना मेरा बेटा, इसका काम क्या होता है? इलेक्ट्रिक मोटर का काम यह होता है कि ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेती है और इसको कन्वर्ट करती है किसमें? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में। क्या होता है, हमारे घरों के अंदर पानी का अंडरग्राउंड टैंक होता है जिसमें पानी आता है, आके स्टोर हो जाता है, और उसकी मदद से हम वो पानी ऊपर वाली टैंकी में लिफ्ट कर रहे होते हैं या चढ़ा रहे होते हैं। वो कैसे करते हैं? मशीन लगी हुई होती है, मशीन पानी को ऊपर फेंक रही होती है। Electrical energy is being converted into potential energy. अब अगर आपने किसी भी मशीन का कैलकुलेट करना हो कि इसके काम करने की क्या सलाहियत है, या ये जो काम कर रही है ये बेसिकली कितनी एफिशिएंटली काम कर रही है। एफिशिएंसी क्या होती है समझना। एफिशिएंसी ये होती है कि आपने 100 जूल एनर्जी खर्च करी और काम किया 90 जूल का, तो आपकी एफिशिएंसी है 90%, क्योंकि आपने 100 जूल के एवज 90, 90 जूल का काम कर लिया। तो हम एफिशिएंसी को कैसे डिफाइन करेंगे भाई? एफिशिएंसी is काम कितना किया, output work done divided by input work done multiply by 100। ठीक है मेरा बेटा, अभी एक मिसाल से समझाता हूं बात को। आउटपुट कितना मिला, इनपुट कितना था, मल्टीप्लाई बाय 100। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी एफिशिएंसी क्या थी। क्लियर है? मैं सवाल लिख दूं जरा, फिर आगे चलते। अब देखो मेरा बेटा, ये हमारे सामने जो है ना एक सिंपल सा क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये हमारे सामने एक ये सवाल लिखा हुआ है। कहता है machine needed 1000 joule of energy to raise a 10 kilogram block at a distance of 6 metre. अब पहले जरा इसका पहली लाइन छोड़ दो थोड़ी देर के लिए। अब ये देखो कि इस मशीन का काम क्या है। इसका काम है 10 किलोग्राम का एक ब्लॉक है जिसको लिफ्ट करना है 6 मीटर हाइट पे। I repeat again, 10 kilogram का एक ब्लॉक है जिसको लिफ्ट करना है कितना, 6 मीटर हाइट पे। हमें पता है अगर हमने 10 किलोग्राम के किसी ब्लॉक को ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है तो हमें अगेंस्ट the gravity काम करना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली जितना काम करना पड़ेगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं एम जी एच से। ठीक है, मास कितना दिया है 10, जी कितना है हमें नहीं दिया हुआ, हम 10 ले लेंगे। ठीक है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो राउंडेड ऑफ वैल्यू है। हाइट कितनी है भाई, 6 मीटर है। सिंप्लीफाई करो, 10 10 से 100, 100 को 6 से मल्टीप्लाई किया 600 जूल। फिर बोल रहा हूं सिर्फ इतना हिस्सा पढ़ो, सिर्फ इतना हिस्सा पढ़ो, पीछे वाला छो-, छोड़ दो थोड़ी देर के लिए। आप देखो, to raise a 10 kilogram block at a distance of 6 metre, अगर आपने 10 किलोग्राम के एक ब्लॉक को 6 मीटर हाइट पे लिफ्ट करना है तो how much energy do you need, 600 joule. अब पढ़ो फिर पीछे वाली लाइन, आपको ये जो क्या कॉन्सेप्ट पढ़ाया था ये बिल्कुल समझ में आ जाएगा और किताब में जो लिखा हुई चीजें उसको पढ़ने में मजा भी आएगा। कहता क्या है, machine needed 1000 joule of energy to do this. Machine को कितनी एनर्जी चाहिए थी, 1000 जूल एनर्जी चाहिए थी ये काम करने के लिए। आपने बताना है मशीन की एफिशिएंसी क्या है। एफिशिएंसी क्या होती है, आउटपुट अपॉन इनपुट। आउटपुट कितना है मशीन का, 600 जूल। भैया मशीन ने क्या किया, 10 किलोग्राम का ब्लॉक 6 मीटर ऊपर उठा दिया, उसके लिए एक्चुअल एनर्जी कितनी थी, 600 जूल। यानी कि ये मशीन का है आउटपुट। मशीन ने इनपुट कितना लिया, 1000 जूल का इनपुट लिया, मल्टीप्लाई बाय 100, सॉल्व कर लो, दो जीरो से दो जीरो मर गए, एक जीरो से एक जीरो और मर गया, टेन सिक्स कितना होता है, सिक्सटी परसेंट, यानी कि मशीन की एफिशिएंसी कितनी है, साठ फीसद है। आर्मी मेडिकल कॉलेज 2014 में पूछा गया क्वेश्चन। हमारी ये फेडरल बोर्ड की एग्जांपल भी है, एग्जांपल नंबर 4.2 या 4.3, I don't remember exactly, लेकिन है ये एग्जांपल चैप्टर 4 की है, 2 या 3 एग्जांपल है। तो अब देख रहे हो आप ये सिंपल तरीन क्वेश्चन, मैंने इसी क्वेश्चन से इसका कॉन्सेप्ट समझा दिया। अब आप यहां पे एक चीज लिख सकते हो कि भाई साहब रियल लाइफ के अंदर, रियल लाइफ के अंदर efficiency can never be 100%, efficiency will always be less than 100% due to losses. उनके लॉसेस भी होते हैं। आप घर में अपने पानी की मोटर को हाथ लगाना जब वो चल रही हो, मतलब बाहर से अंदर हाथ घुसाने को नहीं कह रहा, हाथ लगाओगे तो देखोगे वो गर्म हो रही है, तो वाइंडिंग में जो हीट एनर्जी रिलीज हो रही है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से कन्वर्ट हो रही है। तो पॉइंट समझ आ गई ये बात की। तो ये एफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट था हमारा, ठीक है मेरा बेटा, कॉपी कर लीजिए जल्दी से, आगे चलते हैं। अब देखो मेरा बेटा, इसी के अंदर जो अभी हमने बात की थी ना पोटेंशियल एनर्जी की, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का हमने अभी अभी ताज़ा ताज़ा क्या फॉर्मूला पढ़ा था, एम जी एच। अब देखो मेरा बेटा, ये वाला फॉर्मूला हमारे पास वैलिड कब है। अच्छा पहले मैं इसकी, अ, डिस्कशन में जाने से पहले एक बात बता देता हूँ कि हमारे पास जितने भी क्वेश्चंस आएंगे ना, जितने भी क्वेश्चंस हमारे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आएंगे जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी को लेकर होंगे, उसमें हमारा एम जी एच का फॉर्मूला ही इस्तेमाल हो रहा होगा। लेकिन ये डायरेक्ट एक्सप्रेशन एक दो बार पूछी गई है तो हमें हमारा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। साथ साथ जब हम किताब पढ़ रहे होंगे तो भी हमें समझ में आनी चाहिए चीज़ें, ठीक है भाई साहब। ये फॉर्मूला वैलिड है जब तक आपका एच बहुत ज़्यादा छोटा होता है आर ई के मुकाबले में। आर ई से मुराद है radius of earth. Radius of earth क्या है? अर्थ के सेंटर से लेके सरफेस तक का फासला तकरीबन 6400 किलोमीटर्स होता है, 6.4 10 की पावर 6 मीटर्स होता है। खैर, जब तक एच की वैल्यू बहुत छोटी है, 10-15 मीटर ऊपर जा रहे हो, या आप इसको यूं भी कह सकते हो जब तक आपके पास जी की वैल्यू कांस्टेंट है, या जी की वैल्यू कितनी है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जब तक जाहिर है आप ज्यादा हाइट कवर नहीं करोगे, जी की value will remain constant at 9.8 metre per second square, तब तक आप आराम से ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो। उस वक्त तक के लिए हमारे लिए जो हमारा आर्बिट्रेरी रेफरेंस होता है, आर्बिट्रेरी रेफरेंस का मतलब होता है अपनी मर्जी से बनाया हुआ एक रेफरेंस। जैसे हमने अपनी मर्जी से एक रेफरेंस डिसाइड कर लिया, हमने कहा कि भाई अर्थ का जो सरफेस है, अर्थ के सरफेस के ऊपर जो एच है, एच क्या हो जाएगा भैया, जीरो हो जाएगा। जब एच जीरो हो जाएगा तो अर्थ के सरफेस को हम मान के चलते हैं कि ये हमारा जीरो पोटेंशियल एनर्जी वाला पॉइंट है, ये एक रिलेटिव पॉइंट है या आर्बिट्री पॉइंट है। एक्चुअल में अर्थ के सरफेस के ऊपर जी की वैल्यू जीरो नहीं होती है, ये तो हमने मान लिया ना भाई। हमने क्या माना, हमने ये माना कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हम कहां से कैलकुलेट कर रहे हैं, विद रिस्पेक्ट टू अर्थ।
यही है ना, क्या था ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी? जब आप अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फील्ड जाओगे तो वही होगा ना। तो अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फील्ड तो जैसे जैसे आप सेंटर ऑफ अर्थ से दूर जाना शुरू हुए अगेंस्ट ही था वो, नहीं समझे? अगर मैं अर्थ के ऊपर खड़ा हुआ हूं तो जब मैं यहां से ऊपर की तरफ उठना शुरू हो रहा हूं तो मैं मजीद अगेंस्ट काम कर रहा हूं। मैं सेंटर से जब यहां आया हूं पहले ही अगेंस्ट काम करता हुआ आया हूं। अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड क्या चाहती है, मैं कहां जाऊं, अर्थ के सेंटर की तरफ एक्सेलरेट करता हुआ जाऊं, ठीक है। जब मैं सेंटर से ऊपर आ रहा हूं मैं पहले ही अगेंस्ट काम कर रहा हूं, सरफेस पे आके रुक गया। अब मसला ये है कि हम लोग जब ये सब चीज़ें पढ़ते हैं हम सरफेस को मानते हैं कि ये हमारा रेफरेंस है, आर्बिट्री पॉइंट है, जीरो पॉइंट है। यहां से जब आप ऊपर जा रहे हो तो you are basically going against the gravity, H को आप मानोगे जीरो और वो आपका जीरो पोटेंशियल है। वहां से आप ऊपर जा रहे हो तो आप वहां पे क्या कर रहे हो, पोटेंशियल एनर्जी गेन कर रहे हो। छोटी हाइट के लिए जब तक जी का वैल्यू कांस्टेंट है, फिक्स है, ये चीज़ें बहुत खूबसूरती से चलती हैं और बैठती जाती हैं। लेकिन जब आपकी हाइट बड़ी होना शुरू हो जाती है, जब आपके पास एच की वैल्यू ग्रेटर देन आर ई होना शुरू हो जाती है, आप सरफेस ऑफ अर्थ से इतना ऊपर चले गए कि twice the radius of earth, thrice the radius of earth, four time the radius of earth, जहां पे जाके जी की वैल्यू चार गुना नौ गुना कम होना शुरू हो गई, तब जाहिर है आपके पास ये वाली एक्सप्रेशन वैलिड नहीं रहेगी। क्लियर हो गया। फिर वहां पे हम क्या करते हैं, वहां पे हम एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकालते हैं। हम ये जो एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी निकालते हैं, ये जो हमने फॉर्मूला निकाला है, ये फॉर्मूला निकाला था हमने एक आर्बिट्रेरी रेफरेंस से। ये जो एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की हमारे पास इक्वेशन है, माइनस का G M into M E divided by R E, ये क्या है कैसे है सब बताता हूं, बस डेरिवेशन नहीं कराऊंगा क्योंकि डेरिवेशन के लिए डिटेल सेक्शन है, ठीक है, हम रिवीजन कर रहे हैं अभी सिर्फ। ये है एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू। ये वैल्यू उस पॉइंट से कैलकुलेट की गई है जहां पे एक्चुअल में पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है। आप बताओ एक्चुअल में पोटेंशियल एनर्जी जीरो कहां होगी? भैया एक्चुअल में मैं कह सकता हूं पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगी जब जी का वैल्यू जीरो हो जाएगा, हाँ या ना? और जी का वैल्यू जीरो कहां होता है? जी का वैल्यू जीरो होता है इंफिनिटी पे जाके, मतलब अर्थ के सरफेस से बहुत दूर जाके कोई एक पॉइंट आएगा जहां पे जी का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। उस जीरो पॉइंट से जो एक्चुअल जीरो पॉइंट है वहां से आपने वैल्यू निकाली है। ये है एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू कहां पर, अगर कोई बॉडी मौजूद है at the surface of earth, उसके लिए ये वैल्यू है हमारे पास एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की। अब जरा यहां समझना जरा, अब जरा यहां पे एक चीज अच्छे से समझ लीजिएगा। ये कैपिटल जी जो है ये आपका यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, 6.673 power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर। ये एम से मुराद है वो बॉडी जो जिसकी आप gravitational potential energy actual zero point से कैलकुलेट कर रहे हो। एम ई से मुराद मास ऑफ अर्थ है, आर ई से मुराद रेडियस ऑफ अर्थ तो है, लेकिन यहां पे डिनोमिनेटर में जो डिस्टेंस लिखा जाएगा ये है distance of object from the centre of earth, distance of object from the centre of earth. जाहिर है जब कोई आपका जो बॉडी है वो सरफेस ऑफ अर्थ पे मौजूद है तो उसका सेंटर से फासला कितना होगा, आर ई। अगर सरफेस से थोड़ा ऊपर मौजूद है तो फासला क्या होगा, आर ई प्लस एच। क्यों भाई, ये देखो, ये देखो, ये सेंटर है, सेंटर से सरफेस तक का फासला कितना है मेरे बच्चे, आर ई। अगर बॉडी यहां मौजूद है तो क्या हो जाएगा, आर ई प्लस एच आएगा यहां लिखा हुआ। भैया समझ आ रहा है, हाँ या ना? क्लियर हो गया? अरे भैया इतना हिस्सा क्लियर हुआ? ठीक है मेरा बेटा, अपने पास क्या चीज क्विकली क्या क्या चीज रिवाइज कर सकते हो, जल्दी जल्दी वो चीज रिवाइज कर लो ताकि आपको दोनों फॉर्मूले में समझ में आ जाए। पहला पॉइंट तो मैंने ये बताया भाई, हमारे जितने भी न्यूमेरिकल आएंगे ना, आंखें बंद करके ये क्वेश्चन जहन में रख लेना। तो सर आप इतनी लंबी कर क्यों रहे हैं फिर? इसलिए मेरा बच्चा, ताकि जब आप किताब पढ़ो तो आपको उसमें सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हो। एम जी एच क्या करता है, पोटेंशियल एनर्जी निकाल के देता है। मसला क्या है, ये तब काम करेगा जब जी का वैल्यू फिक्स है, चेंज नहीं हो रहा। आप इतनी हाइट पे बॉडी को नहीं लेके जा रहे कि दरमियान में जी का वैल्यू चेंज हो गया है, सही है। आप ऐसी जगह पे हो जहां पे जी का वैल्यू फिक्स है, या अर्थ का जो सरफेस है, arbitrary reference zero potential value, वहां से आप कुछ कर रहे हो इसके अंदर, ठीक है, आप कुछ हाइट गेन कर रहे हो, ये है आ गया। मसला ये कि जब आप ज्यादा हाइट कवर करोगे तो जी का वैल्यू चेंज हो जाएगा। भाई दरमियान में आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे गए तो दरमियान में पहले 9.8 था, अब 9.5 हो चुका है। जाहिर है डायरेक्ट तो नहीं हुआ होगा, ग्रेजुअल डिक्रीमेंट आया होगा 9.7, 9.6 फिर 9.5। तो आप ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट कर ही नहीं सकते इस इक्वेशन से। Then you are bound to use this equation. ये कैसे निकाली गई है, डेरिवेशन में नहीं गया, मैंने डायरेक्टली बताया कैसे निकाली है। आपने एक पॉइंट लोकेट किया जहां पे एक्चुअल में पोटेंशियल एनर्जी जीरो थी। ये पॉइंट कहां पर है, ये पॉइंट इंफिनिटी पे, सरफेस ऑफ अर्थ से बहुत दूर है। वहां पे जी का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वहां से आपने ये कैलकुलेशन करी है। और ये, ये जो आपने एक्सप्रेशन लिखी हुई है ये कहां के लिए है, at the surface of earth के लिए। अगर सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर कोई बॉडी मौजूद है तो with reference to the actual point जहां पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो थी, जिसको जीरो पोटेंशियल पॉइंट कहते हैं, उस जीरो पोटेंशियल पॉइंट के रेफरेंस से इस पॉइंट पे इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, minus G M into capital M E upon R E. अब जरा इसको एक और चीज समझना, यहां पे अच्छे तरीके से समझना, पॉइंट क्लियर करना जरा। देखो, अगर मैं किसी बॉडी को ऊपर लेके जाता हूं तो मुझे अगेंस्ट द ग्रेविटी काम करना पड़ता है, हाँ या ना? इसका मतलब क्या है, जरा सोचो सोचो सोचो। अगर एक ये मार्कर यहां मौजूद है, मैं इसको ऊपर लेके जा रहा हूं, मुझे अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फील्ड काम करना पड़ेगा इसको ऊपर ले जाने के लिए। इसका मतलब जब ये मार्कर यहां मौजूद है, अर्थ इसे अपने पास अट्रैक्ट करके बैठा हुआ है, हाँ या ना?
अर्थ इसे पांच जूल से अपने पास अट्रैक्ट करके बैठा हुआ है। जब मैं इसे ऊपर लेके जा रहा हूं तो मुझे इस पांच जूल के अगेंस्ट में पांच जूल का काम करना पड़ रहा है, तब जाके मैं इसे ऊपर लेके जा रहा हूं और वो एनर्जी इसके अंदर क्या हो रही है, स्टोर हो रही है। पॉइंट समझ आ रहा है? तो ये वो एनर्जी है, सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर एक बॉडी है, तो बॉडी को सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर अर्थ ने इतनी एनर्जी से होल्ड किया हुआ है। जब आप इसको ऊपर लेके जाओगे तो अल्टीमेटली होगा क्या, वो ये एनर्जी जब आप वर्क डन करोगे तो आप अगेंस्ट द ग्रेविटी काम कर रहे हो, यही एनर्जी बॉडी के अंदर क्या हो रही होगी, स्टोर हो रही होगी। नेगेटिव साइन सिर्फ ये इंडिकेट कर रहा है कि ये जो आपने पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करी है ये किसी ऐसी पॉइंट के ऊपर है जो ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर है। सेम यही कॉन्सेप्ट हम एटॉमिक स्पेक्ट्रा में पढ़ेंगे। जब आप एनर्जी कैलकुलेट करोगे शेल की और वो नेगेटिव में आ रही होगी तो वहां पे आप यही कहोगे ये आपने किसी ऐसी पॉइंट की एनर्जी निकाली है जो बाइंडिंग स्टेट है। बाइंडिंग का मतलब क्या है, जहां न्यूक्लियस की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट कर रही है। Same is the case over here. Earth की जो ग्रेविटेशनल फील्ड है उसमें आप किसी भी पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करोगे वो हमेशा कैसी आएगी, नेगेटिव आएगी। अगर पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव आ रही है इसका मतलब ये पॉइंट जिसकी आपने पोटेंशियल एनर्जी निकाली है इसको अर्थ ने बाइंड नहीं किया हुआ, अर्थ ने होल्ड नहीं किया हुआ, अर्थ का होल्ड यहां नहीं है, अर्थ की अट्रैक्शन यहां नहीं है, ये वाला पॉइंट अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से क्या है, बाहर है। ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लेना, आगे एस्केप वेलोसिटी में, अ, नाचते गाते फिर रहे होगे। पॉइंट समझ आ गया? ये क्या है, absolute gravitational potential energy of a body that is placed on the surface of earth. Earth के ऊपर किसी भी बॉडी को ग्रेविटेशनल एनर्जी जितनी ताकत से पुल कर रही है वो ये है। आप जब ऊपर जाओगे तो आप अगेंस्ट द ग्रेविटी काम करोगे, वही काम बॉडी के अंदर in the form of energy store हो रहा होगा। नेगेटिव साइन क्या शो कर रहा है कि ये जिस पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी है वो पॉइंट अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर है, बाइंडेड, अ, फंक्शन है या बाउंडेड स्टेट है या, अ, ऐसी जगह है जहां पे अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड एग्जिस्ट करती है, अर्थ उसे अपने पास वापस बुलाने की सलाहियत रखता है। जितने तरीकों से बता सकता हूं मैं बता रहा हूं, ठीक है। अच्छा, जाहिर है जब ऊपर जाओगे, ऊपर जाने के बाद वो पॉइंट जहां जी जीरो हो जाता है वहां पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा, potential energy will be positive. Set है, क्लियर हो गया। अच्छा, अब मिसाल के तौर पे जब हमने at the surface of earth की बात करी, सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है माइनस का G M E into M divided by R E. अब अगर एक बॉडी हाइट पे आ गई, कुछ हाइट कवर कर ली और हाइट यहाँ पे छोटी मोटी नहीं है, अच्छी हाइट है, तो यहाँ पे अगर मुझे निकालनी होगी तो क्या बनेगा, माइनस का G M into M E divided by R E plus H, ये बन जाएगा, हाँ या ना, आर ई प्लस एच बन जाएगा। किताब में इसको एक और तरह भी लिखा हुआ है, मैंने बोला वो भी बता दूं आपको मैं। माइनस का G M into M E divided by, अगर मैं यहां से आर ई कॉमन ले लेता हूं तो क्या बनेगा, one plus H upon R E बन जाएगा ये, हाँ या ना। अरे भैया आर ई कॉमन लिया तो यहां आर ई बच गया, यहां एच के पास आर ई नहीं था तो उसके डिनोमिनेटर में आर ई आ गया। देखो मैंने क्या किया, आर ई को वापस अंदर भेजूंगा तो आर ई वन ज़ा आर ई, आर ई को एच अपॉन आर ई से मल्टीप्लाई करूंगा तो आर ई आर ई मर जाएगा, एच वापस बच जाएगा, तो सही काम किया। One plus H upon R E को अगर मैं ऊपर ले जाता हूं आर ई रहा as it is. One plus H upon R E को अगर मैं ऊपर ले जाता हूं तो ये क्या बनेगा, one plus H upon R E की पावर माइनस वन, यही बनता है मेरा बेटा। ये ये वाली जो एक्सप्रेशन लिखी है, this is absolute gravitational potential energy at some height h above the surface of earth. इसको हम आगे भी सॉल्व कर सकते हैं और फिर हमारे पास वो जो बाइनोमियल एक्सपेंशन का फॉर्मूला है ना, वो आ जाता है one plus n x plus n n minus one upon two factorial into x square वाला, वो जो बाइनोमियल, अ, थ्योरम में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर ये माइनस वन यहाँ आ जाएगा, one minus h upon R E हो जाएगा और आगे की टर्म हम निगलेक्ट कर देते हैं। तो ये भी होता है, एक एक्सप्रेशन किताब में लिखी हुई है, लेकिन आपके लिए बस इतनी बात जानना और इतनी बात जानना जरूरी है। जल्दी से अगर मैं सम अप कर लूं तो दो, अगर आपको बोला जाए gravitational potential energy at the surface of earth with respect to the arbitrary reference MGH, with respect to the actual zero potential point minus G M into capital M E upon R E. Set है, क्लियर हो गया। माइनस साइन क्या शो कर रहा है, ए टू जेड चीजें बता दी, कॉपी कर लो जल्दी से, आगे चलते हैं। अच्छा मेरा बेटा, अब हम लोगों ने एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट समझ लिया। अब इसी से रिलेटेड हमारे पास एक क्वेश्चन बनता है एस्केप वेलोसिटी को लेकर, ठीक है। अब एस्केप वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट इसी से डील करता है। अब जितनी बातें मैंने आपको बताई हैं बस आपने वो जहन में रखनी है, साथ साथ आप हेडिंग लगा लो अपने साथ एस्केप वेलोसिटी की, ठीक है। अच्छा <clears throat> बेटे, हमने ये बात पढ़ी है कि अगर कोई बॉडी सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर मौजूद है तो absolute gravitational potential energy at the surface of earth क्या फॉर्मूला है, माइनस का G M into M E divided by R E, जिसमें इस माइनस साइन का ताल्लुक सिर्फ इस चीज़ से है कि भाई साहब वो ये बता रहा है कि ये जो पॉइंट है जिसके ऊपर आप ग्रेविटेशनल एनर्जी कैलकुलेट कर रहे हो ये अर्थ की फील्ड के अंदर है, दैट्स इट। अब अगर मैं आपसे पूछता हूं कि भाई एस्केप वेलोसिटी क्या होती है, देखो देखो मेरा बच्चा, अगर मैं ये मार्कर है, इस मार्कर को ऐसे ऊपर की तरफ उछालूंगा तो क्या होगा सर, मार्कर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। मार्कर ऊपर इसलिए जा रहा है कि मैंने उसको इनिशियल वेलोसिटी दी थी in the upward direction. Marker नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि इसे फोर्स ऑफ ग्रेविटी वापस पुल कर रही है। अगर मैं इसे ज़्यादा एनर्जी से फेंकूंगा तो थोड़ा ज़्यादा ऊपर जाएगा, लेकिन फिर भी क्या होगा, नीचे आ जाएगा। आप अपनी एनर्जी जो इसको दे रहे हो ना, बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, एक वक्त आएगा जब ये वापस नहीं आएगा। वो वेलोसिटी जिससे अगर आप किसी बॉडी को थ्रो करो और ग्रेविटेशनल फील्ड उसे वापस पुल ना कर सके, ऐसी वेलोसिटी को हम कहते हैं एस्केप वेलोसिटी। I repeat, एक ऐसी वेलोसिटी जिससे अगर आप किसी बॉडी को थ्रो करो और वो बॉडी वापस ना आ सके तो उसको हम कहते हैं एस्केप वेलोसिटी। क्लियर है? अब जरा समझना, अगर मेरा बेटा एक बॉडी सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर मौजूद है तो मुझे ये बात पता है कि एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी उसके पास कितनी है, G M into M E divided by R E, यही है ना भाई। यानी कि मैं ये कह सकता हूं अर्थ ने सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर इस बॉडी को इतनी एनर्जी से रोक के रखा हुआ है, हाँ या ना? अरे भैया मैं जैसे जैसे ऊपर जा रहा हूं, इस बॉडी को अगर मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो मैं बॉडी पे काम कर रहा हूं, जैसे जैसे मैं काम करूंगा जो बेसिकली इसकी जो, जो अर्थ इसको होल्ड कर रहा है उसकी फोर्स क्या होगी, वीक होती जाएगी, हाँ या ना? तभी तो जाके बहुत दूर वाले पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। पॉइंट समझ आ रहा है? अच्छा, तो जब मैं वर्क डन करूंगा तो वो एनर्जी बॉडी के अंदर स्टोर होती जाएगी, अर्थ की फील्ड इसके ऊपर वीक होती जाएगी, जितना दूर होगा अर्थ की फील्ड उतनी क्या होगी, वीक होगी। अगर मैं बॉडी को इतनी ही एनर्जी प्रोवाइड कर दूं, गौर से सुनना, एक बॉडी सरफेस ऑफ अर्थ के ऊपर है, अर्थ ने उसको इतनी ताकत से होल्ड किया हुआ है, अगर मैं इतनी ही एनर्जी बॉडी को प्रोवाइड कर दूं तो इसका मतलब बॉडी जीरो पॉइंट पे चली जाएगी, हाँ या ना? बॉडी उस पॉइंट पे चली जाएगी। अगर मैं बॉडी के ऊपर इतनी ही एनर्जी के बराबर वर्क डन कर दूं तो बॉडी कहां चली जाएगी, वहां चली जाएगी जहां पे जीरो पोटेंशियल है। तो ये कॉन्सेप्ट है आपका एस्केप वेलोसिटी का, यानी कि आप जो बॉडी को काइनेटिक एनर्जी दे रहे हो, जाहिर है बॉडी को बाहर जाने के लिए वेलोसिटी चाहिए, तो आप बॉडी को क्या दे रहे हो, काइनेटिक एनर्जी। कितनी काइनेटिक एनर्जी दे रहे हो, इतनी काइनेटिक एनर्जी कि वो ग्रेविटेशनल फील्ड को एस्केप कर जाए, तो वो कितनी होगी, G M into M E upon R E के बराबर होगी। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, ये मैंने क्या हरकत करी है। देखो मेरा बेटा, वो मिनिमम काइनेटिक एनर्जी जो आपने बॉडी को दी ताकि वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड एस्केप कर जाए, that should be equal to वो एनर्जी जिससे अर्थ ने बॉडी को सरफेस पे रोक के रखा हुआ था, तो वो मैं आ गई यहाँ पे। अब अगर मैं काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला यहाँ पुट करता हूँ, वो क्या हो जाएगा, हाफ एम वी एस्केप का square will be equal to G M into M E divided by R E. Sir यहाँ पे ये we escape क्यों आया? क्योंकि मेरा बेटा ये काइनेटिक एनर्जी इस काबिल है कि इस बॉडी को कहां ले जाए, जीरो पोटेंशियल पॉइंट पे, अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर ले जाए, इसलिए यहाँ पे we escape आ रही है। एम से एम क्या हो गया, मर गया, टू को वहां ले जाओ, तो आपके पास एस्केप वेलोसिटी का स्क्वायर किसके बराबर आ रहा है, two G into M E divided by R E के बराबर आ रहा है। अगर मैं अंडर रूट लेता हूं तो एस्केप वेलोसिटी की इक्वेशन क्या आती है, two G into M E divided by R E. This is the formula to calculate the escape velocity of a particular planet. दो पॉइंट यहां नोट करने के। पहली चीज, एस्केप वेलोसिटी बॉडी के मास पे डिपेंड नहीं कर रही, एस्केप वेलोसिटी बॉडी के मास पे डिपेंड नहीं कर रही। देखो एस्केप वेलोसिटी डिपेंड कर रही है मास ऑफ द प्लेनेट पे, डिपेंड कर रही है distance of the body from the centre of the planet. R E से मुराद है रेडियस ऑफ अर्थ, लेकिन यहां पे मेरा बेटा मैंने पहले भी बताया था, फिर बता रहा हूं, यहां पे आर ई क्यों लिखा हुआ आ रहा था, ये क्या चीज है, ये था मेरा बेटा distance of the body from the centre of earth. अब चूंकि आप बात कर रहे हो सरफेस ऑफ अर्थ की, तो सेंटर से सरफेस तक का जो फासला होता है वो बेसिकली कितना होता है, आर ई होता है, इसलिए आर ई आ रहा है। लेकिन मैंने लास्ट एक्सप्रेशन में यहाँ पे अगर कोई हाइट एच है तो आर ई प्लस एच का कॉन्सेप्ट भी दिया था, तो ऐसा सवाल भी बन सकता है अगर वो किसी हाइट एच से उसे बाहर लेके जाएंगे तो यहाँ पे आर ई प्लस एच आ रहा होगा, सिंपल, ठीक है। तो डिपेंड कर रहा है मास ऑफ अर्थ, डिपेंड कर रहा है distance from the centre of earth के ऊपर। क्लियर हो गया? यानी कि जो वैल्यू मैं अभी कैलकुलेट करूंगा, जैसे आर ई की वैल्यू, रेडियस ऑफ अर्थ की वैल्यू 6400 किलोमीटर्स होती है। इसी तरह जो आपका मास ऑफ अर्थ होता है वो भी मेरा ख्याल है कोई सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर किलोग्राम होता है। यस, जो आपका मास ऑफ अर्थ, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, सब वैल्यूज किताब में लिखी हुई है। ये होता है mass of earth, radius of earth तकरीबन 6400 किलोमीटर्स होता है, यानी कि six point four into ten की पावर सिक्स मीटर। जी जो होता है वो आपका ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, six point six seven power minus eleven newton metre square per kilogram square. जब आप मेरा बेटा ये सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट करते हो तो आपके पास जो एस्केप वेलोसिटी है वो एस्केप वेलोसिटी कुछ निकल के आती है 11.3 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 3 मीटर पर सेकेंड, यानी कि तकरीबन तकरीबन ये बनती है 11 किलोमीटर पर सेकेंड। यानी कि मेरा बेटा अगर आप किसी भी बॉडी को 11 किलोमीटर पर सेकेंड की रफ्तार से थ्रो करते हो, 11 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से थ्रो करते हो, तो अल्टीमेटली वो जो बॉडी है वो ज़मीन की सतह पे वापस नहीं आएगी और वो उस पॉइंट पे चली जाएगी जहां पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एक्चुअल में क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। ये फिनोमिना क्या कहलाता है, एस्केप वेलोसिटी का फिनोमिना। माजी में एक बार ये सवाल पूछा गया है, तो एस्केप वेलोसिटी 11.2, 11.3 इंटू टेन की पावर 3 मीटर पर सेकेंड होती है, यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरी बात, escape velocity is independent of the mass of the object जिसको आप बाहर भेज रहे हो, कहीं नहीं आ रहा mass of the object, depend करती है प्लेनेट के पैरामीटर्स के ऊपर। जैसे अर्थ के लिए ये कैलकुलेट करिए, जुपिटर पे कैलकुलेट करेंगे, जुपिटर का मास रखेंगे, जुपिटर का रेडियस रखेंगे, क्योंकि सरफेस ऑफ जुपिटर से अगर निकालेंगे तो, तो उसके लिए अलग आएगी। सिमिलरली किसी और के लिए करेंगे तो उनके लिए अलग आ रही होगी। ठीक है मेरा बेटा, क्लियर हो गया? कॉपी कर लो जल्दी से, आगे चलते हैं। मेरा बेटा इसी एक्सप्रेशन को ना आप एक और तरह से भी लिख सकते हो, वो भी देख लो। यहां पे हमें ये चीज पता है, G equal G M E divided by R E का स्क्वायर, ये ग्रेविटेशनल मोशन में पड़ा हुआ है। इस आर ई के स्क्वायर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, R E into R E. तो अगर एक आर ई को मैं वहां ले जाऊं तो G into R E will be equal to G into R E will be equal to G M E divided by R E, यही बन जाएगा। लाके यहां वैल्यू पुट कर दो, V escape will be equal to under root two, ये G M E upon R E की जगह पे क्या लिख दिया मैंने, जी इंटू आर ई। ये भी वही चीज है आपके पास मेरा बेटा, कैलकुलेट करोगे आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ठीक है मेरा बेटा, समझ आती है यहाँ पे? क्लियर है भैया? अच्छा जनाबे वाला, <clears throat> आगे चलते हैं, अब जरा कुछ और चीज़ें समझते हैं इसी में। कॉपी कर लो जल्दी से। अच्छा मेरा बेटा, अब इसी के अंदर जब हम लोग आगे चलते हैं एनर्जी के फिनोमिना के अंदर, तो हमारे पास एक आता है law of conservation of energy, या हम कहते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम। सर ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। हाँ मेरा बेटा, एक ही चीज़ के एक दो नाम है, परेशान नहीं हो, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, सब आपको समझ में आ जाएगा अच्छे तरीके से। बस आपने अपनी एनर्जी डाउन नहीं होने देनी है, ठीक है। चलो भैया, वर्क एनर्जी थ्योरम क्या होता है? देखो, law of conservation of energy क्या कहता है? कहते हैं भाई energy can neither be created nor be destroyed, only it can be transform from one शक्ल टू अदर शक्ल। यही कहता है, <laughs> ऐसे ही कहता है ना। तो अभी हम यही चीज़ देखने जा रहे हैं। हमने दो किस्म की एनर्जीज पढ़ी हैं, एक काइनेटिक है और एक पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है मेरा बेटा। अब देखो, ये मान लीजिए हमारे पास रेफरेंस है, यानी कि ये हमारे पास ज़मीन है, ठीक है, और ये मान लो मेरा बेटा यहाँ पे मेरे पास कोई एक बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग की यकीनन कोई ना कोई हाइट भी होगी। हाइट हमेशा हम ज़मीन से नापते हैं, जहन में रखिएगा। हाइट मान लेते हैं इस बिल्डिंग की कितनी है मेरा बेटा, एच है, ठीक है। अब यहाँ कहीं पे मेरे पास एक कोई ऑब्जेक्ट है, इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया पॉइंट ए का। मेरा बेटा जब मैं इस ऑब्जेक्ट को ड्रॉप करूंगा तो जाहिर है ये बॉडी कहां पे आएगी, बॉडी ऊपर से नीचे आएगी। जब बॉडी ऊपर से नीचे आएगी, मान लो कुछ पॉइंट बाद पॉइंट बी पे आ गई, फिर पॉइंट सी पे आ गई। पॉइंट सी बिल्कुल ज़मीन वाला पॉइंट है, मतलब ज़मीन पे आके स्ट्राइक करने से जस्ट पहले। पॉइंट ए और बी के दरमियान में जो फासला है वो मैंने मान लिया कितना है मेरा बेटा, डी डिस्टेंस है। तो ये बचा हुआ डिस्टेंस कितना हो जाएगा मेरे पास, भाई टोटल हाइट एच है, डी इसने यहां कवर कर लिया, तो बचा हुआ कितना हो जाएगा, एच माइनस डी। सर समझा क्या रहे हैं, पहले एक बार बता दे जरा। समझा ये रहे हैं बेटे, एक पॉइंट से अगर मैं बॉडी को ड्रॉप करता हूं, जब बॉडी नीचे जा रही होगी तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही होगी और काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही होगी। ऐसा क्यों सर? इसलिए कि मेरा बेटा जैसे जैसे बॉडी नीचे आ रही है उसकी हाइट जमीन से क्या हो रही है, कम हो रही है। देखो एब्सोल्यूट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हमने पढ़ लिया, सीख लिया, खत्म कर दो उसे। अब आ जाओ वापस अपने एमजीएच वाले फॉर्मूले पे। हाइट ज़्यादा होगी ज़मीन से तो अल्टीमेटली आपके पास जो पोटेंशियल एनर्जी वो बढ़ जाएगी, ज़मीन की तरफ आ रहे होगे तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। जब बॉडी को ड्रॉप किया, बॉडी ऊपर से नीचे आ रही है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो रही है, कम हो रही है। Law of conservation of energy कहता है कि एनर्जी मरती नहीं है, तो जो पोटेंशियल एनर्जी खर्च हो रही है वो कहीं ना कहीं और नजर आएगी। कहां नजर आती है? In the form of kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही होती है क्योंकि बॉडी की स्पीड नीचे आते हुए क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब समझना जरा, <clears throat> अगर मैं मेरा बेटा पॉइंट ए पर कैलकुलेशन करूं, जरा समझना, पॉइंट ए पर अगर मैं आपसे पूछता हूं पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, एम जी एच। आप बोलोगे M G multiply by height at point A. Height at point A कितनी है, एच के बराबर है। भाई ए पॉइंट पे हाइट हमेशा यहां से निकालते हैं, ये आपका रेफरेंस है, जो जमीन होती है ना वहां से हाइट निकालते हैं, तो वो कितना है आपका, एच है, तो पोटेंशियल एनर्जी ये रही।
Kinetic energy at point A कितनी है? जीरो है। सर जीरो क्यों है? क्योंकि मैंने आपको कहा है अभी अभी कि आपने बॉडी को ड्रॉप किया है। ड्रॉप करने का मतलब मैं डायनामिक्स, काइनेमेटिक्स सब में पढ़ा चुका हूं। फ्री फॉल मोशन में ड्रॉप से मुराद होती है कि initial velocity is zero. Body को जब आपने पकड़ा हुआ था तो बॉडी डिस्को नहीं कर रही थी, बॉडी रुकी हुई थी अपनी जगह पे, तो काइनेटिक एनर्जी ये रही। अगर मैं आपसे पूछता हूं बताइए total energy at point A कितनी है, तो टोटल एनर्जी इन दोनों का सम होगा, सम कर लोगे तो वो कितना आ रहा है, एम जी एच आ रहा है। अच्छा, अब बॉडी गिरते गिरते कहां आ गई, पॉइंट बी पर आ गई। अब जरा जल्दी से पॉइंट बी पर ये दोनों एनर्जीज कैलकुलेट कर लें ताकि मैं अपनी बात समझा सकूं। पॉइंट बी पर अगर मुझे पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, एम जी एच बी, यही है ना भाई, एम जी एच होता है। एच बी का क्या मतलब है, पॉइंट बी तक की हाइट। तो अगर आप पॉइंट बी तक की हाइट देखोगे, अब बच्चा यहां पे मारता है बोंगी, क्या पॉइंट बी तक की हाइट वो लेता है डी। बेटा डी कैसे हो सकती है, हाइट कहां से नापते हैं? अगर आप किसी कमरे में खड़े हुए हो और किसी को बोलो अपनी हाइट नापे, आपकी हाइट नापे, तो वो हाइट जमीन से आपके सर तक नापेगा या छत से आपके सर तक नापेगा? कहां से नापेगा हाइट? जमीन से नापेगा। जमीन आपका रेफरेंस होती है। तो जमीन से पॉइंट बी तक की हाइट कितनी है, H minus D, H minus D, ठीक है। तो क्या बन गया, ये बन गया एम जी एच माइनस का एम जी डी, यानी कि पहले एम जी एच थी, अब इसमें से एम जी डी क्या हो गया, कम हो गया। अच्छा, अगर मुझे काइनेटिक एनर्जी निकालनी है पॉइंट बी पर तो क्या होगा भाई, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, हाफ एम वी बी का स्क्वायर। लेकिन सर आपने तो कहा कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी। बेटे बिल्कुल जीरो थी, तो जब बॉडी ऊपर से नीचे आ रही है तो उसकी वेलोसिटी तो वक्त के साथ साथ बढ़ेगी ना। क्यों सर? क्योंकि जब बॉडी नीचे आ रही है फ्री फॉल मोशन कर रही है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, हर सेकेंड में 10 मीटर पर सेकेंड बढ़ेगी। चलो अभी इसको निकालते हैं जरा। अगर मैं यहां पे थर्ड इक्वेशन अप्लाई करूं, two A S equal V F square minus V I square, कहां से कहां पे, जब बॉडी ए से बी पर आई, जब बॉडी कहां से कहां आई मेरा बेटा, ए से बी पर आई। काइनेमेटिक्स अच्छा होना चाहिए भैया, ए इनिशियल है बी फाइनल है, तो जो ग्रेविटी ए है उसकी जगह पे जी डाल दिया। डिस्टेंस बॉडी ने ऊपर से नीचे आते हुए कितना कवर किया, डी कवर किया, हाँ या ना। फाइनल वेलोसिटी का मतलब है वेलोसिटी एट पॉइंट बी, यानी कि वी बी का स्क्वायर हो गया। समझ आ रहा है ना भाई, क्योंकि जो मैं ए से बी तक पे लगा रहा हूं, तो जब मैं ए से बी तक पे लगा रहा हूं तो ए मेरा इनिशियल पॉइंट है और बी मेरे पास क्या है, फाइनल पॉइंट है। तो माइनस वी ए का स्क्वायर हो गया। वी ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि ए पॉइंट के ऊपर जाहिर है जब आपने बॉडी को ड्रॉप किया था उस लम्हे बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी मेरा बेटा, जीरो थी, तो ये तो खत्म ही हो गया। तो यहां पे आपके पास वी बी स्क्वायर कितना निकल के आ गया, वी बी स्क्वायर आ गया अपने पास टू जी डी के बराबर आ गया। सेट है। अब अगर मैं यहां पुट करता हूं half M multiply by two G D, two से टू चला गया तो कितना आ रहा है भैया, ये एम जी डी आ रहा है। अब आप यहां से जरा एक चीज नोट करो, क्या कि भाई साहब आपके पास पहले पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी, M G H, kinetic energy कितनी थी, जीरो। अब आपकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, M G H minus M G D, यानी कि जो पहले थी इसमें से एम जी डी का फैक्टर क्या हो गया, माइनस हो गया। अब नोट करो काइनेटिक एनर्जी कितनी है, एम जी डी। क्या आपको ऐसा नजर नहीं आ रहा कि जो एम जी डी का फैक्टर यहां माइनस हुआ है वो यहां आके प्लस हो गया है? हाँ या ना? यानी कि मैं इसको ऐसे कह सकता हूं, जब बॉडी ऊपर से नीचे आ रही है ड्यूरिंग द डाउनवर्ड मोशन, जो पोटेंशियल एनर्जी का लॉस हो रहा है that is equivalent to the gain in kinetic energy. हाँ या ना? जो पोटेंशियल एनर्जी खर्च हो रही है वो कहां जा रही है, गेन इन काइनेटिक एनर्जी में। आप इसको ऐसे भी निकाल सकते हो, कैसे? आप बोल सकते हो कि भाई साहब जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है that is basically equal to the change in kinetic energy, और पोटेंशियल एनर्जी का चेंज माइनस में आएगा, काइनेटिक एनर्जी का चेंज पॉजिटिव में आएगा, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी खर्च हो रही है जबकि काइनेटिक एनर्जी गेन हो रही है। समझ आई ये बात? कैसे निकाल सकते हो भाई? फाइनल माइनस इनिशियल कर लो। फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, एम जी एच माइनस का M G D, final potential energy minus initial कितनी है, एम जी एच, यही है ना भाई, final minus initial. Similarly final kinetic energy कितनी है, M G D minus initial kinetic energy कितनी है, जीरो। एम जी एच से एम जी एच मर गया, क्या आया, माइनस का M G D will be equal to plus का एम जी डी। यही बात मैं आपको वहां डायरेक्टली समझा रहा था कि भैया जितनी आपकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है, काइनेटिक एनर्जी आपकी उतनी क्या हो रही है, बढ़ रही है। समझ आती है बात की? क्लियर हो गया? एक बात तो ये क्लियर। दूसरी बात, टोटल एनर्जी हर पॉइंट पे कंजर्व है। कैसे? आपने टोटल एनर्जी पॉइंट ए पे निकाली, एम जी एच आ रही है। टोटल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल एनर्जी, लिख लेना अपने पास। Total energy is the sum of kinetic and potential energy always, हमेशा। अगर मुझे पॉइंट बी पे टोटल एनर्जी निकालनी हो तो total energy at point B will be equal to potential energy at point B plus kinetic energy at point B. Potential energy at point B कितनी आई थी, ये लिखी हुई अभी निकाली थी, एम जी एच माइनस का M G D plus kinetic energy point B पे कितनी आई थी, एम जी डी आई थी, माइनस एम जी डी से प्लस एम जी डी मर गया, कितनी आ रही है टोटल एनर्जी कितनी आ रही है, एम जी एच के बराबर आ रही है। तो देखो यही थी पहले भी एम जी एच, अब भी यही आ रही है। दो बातें हमने साबित करी है वर्क एनर्जी थ्योरम में। पहली कि चाहे डाउनवर्ड मोशन हो चाहे अपवर्ड मोशन हो, at each and every point total energy that is the sum of kinetic and potential energy will always remain constant, which is the basic statement of law of conservation of energy. हाँ, ये हो सकता है कि कुछ पार्ट काइनेटिक में हो कुछ पार्ट पोटेंशियल में हो। जैसे स्टार्ट में सारी की सारी पोटेंशियल थी, काइनेटिक वाज जीरो।
दरमियान में आपने देखा कुछ पोटेंशियल है, कुछ क्या काइनेटिक। सिमिलर पैटर्न पे अगर आप पॉइंट सी पे कैलकुलेट करोगे तो सारी की सारी काइनेटिक में कन्वर्ट हो चुकी होगी और पोटेंशियल का पार्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि ड्यूरिंग द डाउनवर्ड मोशन हो क्या रहा है कि आपके पास जो पोटेंशियल एनर्जी है that is being converted into what, that is being converted into kinetic energy. अब इसकी जब हम एक्सप्रेशन लिखते हैं ना, वर्क एनर्जी थ्योरम की एक्सप्रेशन, वो एक्सप्रेशन हम इस तरह से लिखते हैं कि जो पोटेंशियल एनर्जी है this is being converted into kinetic energy. ये उस वक्त है जब आपकी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जीरो है। अच्छा, अब थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि अगर हमारे पास एयर रेजिस्टेंस मौजूद है, एयर रेजिस्टेंस का काम क्या होता है मेरा बच्चा जरा समझना, जरा समझना यहाँ पे। अगर ये मार्कर को मैं ऊपर से फेंकता हूं, हमें ये समझ में आ गया जैसे जैसे मार्कर नीचे आ रहा है वो अपनी पोटेंशियल एनर्जी लूज आउट कर रहा है और काइनेटिक एनर्जी क्या कर रहा है, गेन कर रहा है। हाइट कम हो रही है, स्पीड बढ़ रही है, समझ आती है बात। अगर दरमियान में हवा मौजूद है, हम ये सारे चैप्टर्स ये मान के चल रहे होते हैं कि एयर रेजिस्टेंस is negligible. अगर मान लो हवा मौजूद है तो क्या होगा, एयर का काम क्या है, रेजिस्ट करना। जब ये रेजिस्ट करेगा तो जब ये मार्कर नीचे आएगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी का एक हिस्सा एयर रेजिस्टेंस को ओवरकम करने में जाएगा, बचा हुआ हिस्सा काइनेटिक एनर्जी बनाने में जाएगा। पॉइंट समझ आया? मिसाल समझो, आपकी एक हडल रेस चल रही है स्कूल में। हडल रेस क्या होती है, वो जिसमें ऑब्स्टिकल होते हैं, छलांगे छलूंगे मार के क्रॉस करना होता है, बचपन में कभी खेली होगी। आप भागते हुए गए, आगे हडल आ गया, आपका काम है भागते हुए जाना। अब क्या करोगे आप, छलांग मार के हडल को क्रॉस करोगे, वरना टकरा के गिर जाओगे। जब आपने छलांग मारी उसमें एनर्जी गई, गई ना, बाकी की एनर्जी भागने में जा रही है, लेकिन छलांग मारने का मतलब है ऑब्स्टिकल को ओवरकम करने में भी एनर्जी गई। Same is the case here, marker ऊपर से नीचे आ रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी का कुछ हिस्सा एयर रेजिस्टेंस के अगेंस्ट काम करने में जाएगा, सही है, और बाकी का पार्ट कहां जाएगा, काइनेटिक एनर्जी में। इसका मतलब अगर एयर रेजिस्टेंस है तो पोटेंशियल एनर्जी दो कामों में खर्च होगी, एक work done against the air resistance plus increasing the kinetic energy. अगर पोटेंशियल एनर्जी, अगर एयर रेजिस्टेंस है, यानी कि अगर force of friction non zero है, जाहिर है हवा की भी तो रगड़ की ताकत होती है ना, जिसे हम ड्रैग फोर्स कहते हैं, थ्रस्ट फोर्स पढ़ाई थी स्ट्रोक थ्योरम के अंदर, तो वही है बेसिकली विस्कोसिटी का कॉन्सेप्ट। विस्कोसिटी सिर्फ लिक्विड में नहीं आती, फ्लूइड्स में आती है, एयर भी तो फ्लूइड है मेरे भाई, ठीक है। तो जो पोटेंशियल एनर्जी है ये दो काम कर रही है, एक work done against the air friction, दूसरा इंक्रीजिंग द काइनेटिक एनर्जी। यहां पे पोटेंशियल एनर्जी खर्च हो रही है और काइनेटिक एनर्जी क्या हो रही है, बढ़ रही है। समझ आ गई बात की मेरा बेटा। ये हमारे पास था वर्क एनर्जी थ्योरम।
अब एक और चीज समझ लो यहां पे <clears throat> मेरा बेटा, यहां से हमें यह बात समझ में आ गई कि change in potential energy is equivalent to change in kinetic energy. अगर काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है, पोटेंशियल एनर्जी भी चेंज हो रही है, ये बात तय है, ठीक है। फिर एक और चीज लिखवाता हूं। अगर मैं इस मार्कर को ऊपर लेके जा रहा हूं, मार्कर को ऊपर उछालता हूं या मार्कर को मैं ऊपर लेके जा रहा हूं मिसाल के तौर पे, तो मैं काम कर रहा हूं इस मार्कर के ऊपर, हाँ या ना, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब जरा सपोज करो मैं मार्कर को ऊपर उछालता हूं, मैंने क्या किया, मार्कर को ऊपर उछाल दिया। जब मैंने मार्कर को ऊपर उछाला, फोर्स ऑफ ग्रेविटी कहां एक्ट कर रही है, डाउनवर्ड। मार्कर कहां जा रहा है, अपवर्ड। काइनेटिक एनर्जी कम होगी या बढ़ेगी, कम होगी। काइनेटिक एनर्जी जितना कम होगी, क्या मैं कह सकता हूं पोटेंशियल एनर्जी उतना बढ़ेगी, हाँ या ना? और क्या मैं कह सकता हूं that will be the work done by the gravitational force on this marker. यानी कि मैं यूं कह सकता हूं कि किसी भी बॉडी पे जो वर्क डन होता है that is equivalent to the change in kinetic energy, हाँ या ना? ये है आपकी वर्क एनर्जी थ्योरम की एक्सप्रेशन, वर्क एनर्जी थ्योरम। एक और मिसाल से समझाता हूं, पहले एक मिसाल समझो फिर दूसरी मिसाल से समझाता हूं। ये हमने कई जगह पे यूज करना है आगे। देखो भैया, मैंने मार्कर को ऊपर उछाल दिया। जब मैंने मार्कर को ऊपर उछाला होगा, मार्कर की सर्टेन स्पीड होगी, ऊपर जाते जाते इसकी स्पीड क्या हो रही है, कम हो रही है। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी में चेंज आ रहा है, हाँ या ना? आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। ऊपर जाते हुए काइनेटिक एनर्जी क्या हो रही है, कम हो रही है। गोया काइनेटिक एनर्जी में चेंज आ रहा है, इतनी बात पे तो हम एग्री करते हैं अच्छे तरीके से। क्लियर हो गया? ये जो चेंज आ रहा है ये क्यों आ रहा है बेटे? ये चेंज इसलिए आ रहा है क्योंकि फोर्स ऑफ ग्रेविटी इसके ऊपर काम कर रही है। फोर्स ऑफ ग्रेविटी इस पे क्या कर रही है, काम कर रही है। क्या काम कर रही है? फोर्स अगेंस्ट लग रही है, ये ऊपर जा रहा है। तो जितना काम हो रहा है, जितना काम हो रहा है that is equivalent to the change in kinetic energy. या मैं यूं भी कह सकता हूं कि this is equivalent to the change in potential energy. अब जरा समझो सारे कॉन्सेप्ट को मिला के जो अभी तक हमने दो ढाई घंटे में पढ़ा है। काम हुआ मार्कर पे by the gravitational force, kinetic energy कम हुई, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी, सब चीजें इंटर रिलेटेड नजर आ रही हैं, हाँ या ना? तो अपने पास लिख लेना वर्क एनर्जी थ्योरम क्या है, work done on an object equals the change in kinetic energy of that object. आप किसी भी बॉडी पे काम करोगे तो it will be equal to the change in kinetic energy of that object. Change का मतलब है काइनेटिक एनर्जी बढ़ भी सकती है, कम भी सकती है। अगर जो बॉडी का डायरेक्शन ऑफ मोशन है उसी सिम्त में फोर्स लगाओगे तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, जो डायरेक्शन ऑफ मोशन है उसके अगेंस्ट फोर्स लगाओगे तो काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी। काइनेमेटिक्स में पढ़ाई थी बात, एक बॉडी जा रही है, आप उसी डायरेक्शन में फोर्स लगाओगे तो स्पीड विल इंक्रीज। बॉडी जा रही है, आप फोर्स उल्टे सिमत में लगाओगे तो स्पीड विल डिक्रीज। बॉडी जा रही है, सेम डायरेक्शन में फोर्स लगाया, स्पीड बढ़ी तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, जहन में रखना।
अगर force parallel to the direction of motion है तो अल्टीमेटली जो काइनेटिक एनर्जी है वो क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, क्योंकि स्पीड बढ़ रही है। अगर force opposite to the direction of motion है तो क्या होगा, आपके पास काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि स्पीड बेसिकली क्या हो रही है, कम हो रही है। This is the phenomena of work power energy, work energy theorem. Copy कर लो मेरा बेटा जल्दी से, आगे चलते हैं। चलो मेरा बेटा, अब यहाँ पे हमारा एनर्जी का कॉन्सेप्ट अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचता है। अब हमारे पास आखिर के एक दो छोटे-छोटे मासूमाना टॉपिक बाकी रह गए। एक है भैया द फिनोमिना ऑफ पावर। <clears throat> अच्छा मेरा बेटा, पावर हमारे पास क्या होती है? Power is rate of doing work या rate of consumption of energy. अक्सर बच्चे जो है ना बेचारे मासूम जो है ना वो पावर और वर्क डन को आपस में कंफ्यूज कर रहे होते हैं, तो इसकी बड़ी एक सिंपल सी मिसाल है जो मैं अक्सर दिया करता हूँ। अ, देखो, पावर का ताल्लुक जो है ना वो मशीन की एफिशिएंसी के साथ है। मिसाल के तौर पे एक कोई कोचिंग सेंटर है, उसके अंदर तीन टीचर्स हैं, एक बिलाल है, एक साद है, एक उमर है। तीन टीचर हैं, तीनों Physics पढ़ाते हैं। मिसाल के तौर पे सर बिलाल भी Physics पढ़ाते हैं, सर उमर भी पढ़ाते हैं, सर साद भी पढ़ाते हैं, ठीक है। अब सूरत हाल क्या है कि प्रीलिम्स हुए या मॉक एग्जामिनेशन हुए, एक हज़ार बच्चों ने दिए, एक हज़ार Physics की कॉपियाँ चेक होने के लिए मिल गई, या मान लो नाइन हंड्रेड ने दिए ताकि समझना आसान हो जाए, नाइन हंड्रेड बच्चों ने प्रीलियम दिए तो कॉपियाँ डिस्ट्रीब्यूट हो गई। सर बिलाल के हिस्से में तीन सौ कॉपियाँ ही चेक करने के लिए, सर साद के पास भी तीन सौ गई, सर उमर के पास भी तीन सौ गई। सर साद ने दो दिन में तीन सौ कॉपियाँ चेक कर दी, सर उमर ने चार दिन में ये काम किया, सर बिलाल ने छः दिन में ये काम किया। अब अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि बताइए कि तीनों ने जो वर्क डन किया वो एक जैसा है या अलग-अलग है, तो आपका आंसर अगर है कि अलग-अलग है तो बिल्कुल गलत आंसर है। हम तीनों ने काम एक जितना किया, मैंने भी तीन सौ कॉपियां असेस करी, साद ने भी और उमर ने भी। फर्क किस चीज का है? फर्क टाइम का है। अगर मैं आपसे पूछता हूं क्या रेट ऑफ डूइंग वर्क, काम को करने की रफ्तार हम तीनों की एक जैसी है? बिल्कुल नहीं। मेरी सबसे कम है, साद की सबसे ज्यादा है, उमर की इंटरमीडिएट है। तो इससे आपने सीखा क्या? आपने ये सीखा कि पावर क्या है? रेट ऑफ डूइंग वर्क, काम को करने की रफ्तार is basically power. कितने कम वक्त में आप कितना ज्यादा काम कर सकते हो, that is power. जितने कम वक्त में आप जितना ज्यादा काम कर सकते हो, that will be power. ठीक है मेरा बेटा। तो पावर किसी मशीन की ना एफिशिएंसी डिफाइन करता है। हम अक्सर हमारे घरों में मोटर लगी हुई होती है ना, प्लम्बर आके कहता है सर आप एक एचपी के बजाय दो एचपी की मोटर यूज करें, आपकी टंकी जल्दी भर जाएगी। दो एचपी की मोटर लगाने से क्या होगा? क्या जो टंकी है उसमें कोई, अ, मतलब कोई <clears throat> जिसे कहना चाहिए बरकत हो जाएगी, ज़्यादा पानी स्टोर करेगी? नहीं, पानी उतना ही स्टोर करेगी। पहले अगर टंकी आपकी दस मिनट में भरती थी, अब शायद पाँच मिनट में भर जाएगी। रेट ऑफ डूइंग वर्क क्या हो गया? बढ़ गया। अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूंगा तो it will be joule per second, समझते हो, जूल पर सेकेंड। और जूल बेसिकली क्या होता है मेरा बेटा? न्यूटन मीटर पर सेकेंड।
अच्छा, न्यूटन को मैं खोल सकता हूं kilogram metre per second square में, हाँ या ना, और मल्टीप्लाई बाय एक मीटर आ गया एज it is, upon में सेकंड आ गया। देख रहे हो, न्यूटन को खोला मैंने kilogram metre per second square में, metre per second as it is आ गया। अगर डायमेंशन कैलकुलेट करता हूं, एनर्जी की डायमेंशन मैंने निकाली नहीं है, जहन में रखना वही वाली है जो वर्क डन वाली है, ठीक है। किलोग्राम के लिए आ गया यहाँ पे एम, दो मीटर है तो हो गया एल स्क्वायर, अपॉन में तीन बार सेकंड लिखा है तो हो गया टी क्यूब। क्या बनता है ये, एम एल स्क्वायर टी की power minus three, this is the dimension of power. और यूनिट क्या बनता है, जूल पर सेकंड, या मेरा बेटा इसी को हम कहते हैं क्या, वॉट, ठीक है। एक चीज और ध्यान में रखना है यहां से, जूल पर सेकंड वॉट होता है, या power is basically energy upon time. Energy का एक फॉर्मूला ये भी हम अक्सर यूज करेंगे, पावर मल्टीप्लाई बाय टाइम। और एनर्जी की यूनिट क्या होती है, जूल, और पावर क्या है, पावर की यूनिट क्या है, वॉट, और टाइम क्या है, सेकेंड। ये जहन में रखना, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में बहुत काम आने वाला है हमारे, ठीक है। तो जूल इक्विवेलेंट होता है वॉट सेकेंड के। एक जूल एनर्जी को अगर डिफाइन करना हो तो कैसे करेंगे, अगर आपके पास एक वॉट की कोई डिवाइस है, उसको आपने एक सेकेंड इस्तेमाल किया, एक वॉट पावर की डिवाइस को एक सेकेंड इस्तेमाल किया, तो एनर्जी कितनी खर्च होगी, एक जूल खर्च होगी। सेट हो गया। अच्छा, इतनी बात हमें समझ में आ जाती है कि पावर है क्या। पावर स्केलर क्वांटिटी है भैया, जहन में रखेंगे। अच्छा, अगर मैं पावर का ही फर्दर एक्सप्रेशन एक और ड्राइव करूं, वर्क डन अपॉन टाइम है। अगर मेरा बेटा मैं वर्क डन को ओपन करूं, वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट अपॉन में क्या आ गया, टी आ गया। अगर मैं यहां पर ये जो मेरे पास है एस अपॉन टी, ये जो मेरे पास है एस अपॉन टी, अगर मैं इसको देखता हूं तो अल्टीमेटली ये क्या बनता है, एफ डॉट बी बनता है। तो power can also be defined as the dot product of force and velocity. Power can also be defined as the dot product of force and velocity. यानी कि फोर्स अगर आपको वेक्टर फॉर्म में दी हो, वेलोसिटी अगर आपको वेक्टर फॉर्म में दी हो, तो मेरा बेटा इनको अगर आप डॉट प्रोडक्ट लोगे तो अल्टीमेटली आपको पावर मिल जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से जैसे ये हमारा जो यूनिट था ये एसआई के अंदर था या एमकेएस में था। अगर मैं नॉन एसआई यूनिट सीजीएस की बात करूंगा तो सीजीएस में यही वर्क डन अपॉन टाइम का जो यूनिट बनता है, यानी कि पावर का जो यूनिट बनता है, that is erg per second. Erg per second क्या है, वही डाइन सेंटीमीटर पर सेकेंड। इसी तरह एफपीएस में अगर आप जाओगे, एफपीएस में क्या था, पाउंड फिट वर्क डन का था, अभी पढ़ा था, पर सेकेंड आ जाएगा। क्लियर है। इसी तरह आप देखोगे एक और यूनिट हम अक्सर यूज करते हैं, HP. HP stands for horse power, horse power, horse घोड़ा, हॉर्स पावर। एचपी बेसिकली एक बड़ा यूनिट है पावर को एक्सप्रेस करने का, मोटर वगैरह हम अमूमन एचपी में एक्सप्रेस करते हैं।
एक एचपी बराबर होता है 746 वॉट के या 550 पाउंड फिट पर सेकंड के। ये जाहिर है आपका एसआई कन्वर्जन है, ये आपका एफपीएस कन्वर्जन है। HP is nothing but a large unit of power जो हम अक्सर यूज करते हैं मोटर वगैरह की पावर को एक्सप्रेस करने के लिए। तो एक हॉर्स पावर में 746 वॉट होता है या 550 पाउंड फिट पर सेकेंड होता है। क्लियर है बच्चे? कॉपी कर लो इतना हिस्सा, आगे चलते हैं, इसके एक दो सवाल देखते हैं। अब देखो मेरा बेटा, जो टॉपिक हमने पढ़ा है उससे रिलेटेड एनटीएस 2013 में आया हुआ एक क्वेश्चन आपके सामने मैंने लिखा हुआ है। कहता है आपके पास एक फोर्स है that is acting on a body for 4 second. ये आपको फोर्स दिया हुआ है वेक्टर फॉर्म में, कितनी देर के लिए एक्ट कर रहा है? 4 सेकंड के लिए कर रहा है। Produces a displacement of this much metre. क्या निकालना है भाई साहब? पावर निकालना है। अच्छे से पढ़ चुके हैं अभी तक हम फॉर्मूला पावर का, क्या था? Work done upon time. आगे ओपन कर देंगे तो क्या बन जाएगा? F dot S divided by T, यही बनेगा ना मेरा बेटा, हाँ या ना? यही बन जाएगा। वैल्यूज प्लेस कर दें, एफ कितना दिया है? Two I cap plus three J cap plus four K cap dot, आगे डिस्प्लेसमेंट कितना दिया हुआ है? Three I cap plus four J cap plus five K cap, यही दिया हुआ है, यही दिया हुआ है। अपॉन में मेरा बेटा टाइम कितना दिया हुआ है? Time is given to be 4 seconds. Solve कर लो, टू थ्री ज़ा डॉट प्रोडक्ट लो लेना आता है ना, आई वाला आई से, जे वाला जे से, के वाला के से। टू थ्री ज़ा सिक्स, इधर जे के पीछे थ्री, वहाँ फोर है, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, इधर फोर है उधर फाइव है, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, डिनोमिनेटर में क्या आ गया? 4 आ गया। ऐड कर लीजिए, 20 में 12 ऐड करा तो 32, 32 में 6 ऐड करा तो 38, 38 डिवाइडेड बाय 4। सॉल्व करेंगे, फोर नाइन ज़ा होता है 36, 38 में से 36 गया 2 बचा, डेसिमल लगा दिया, यहाँ 0 लगा दिया, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, क्या बना? 9.5। तो 9.5 what is the correct answer. Clear हो गया बेटे? पास पेपर में आपकी किताब की एग्जांपल्स और एंड ऑफ चैप्टर प्रॉब्लम्स आए हुए हैं, वो आपने लाजमी सॉल्व करने हैं, किसी हाल में आप उनको छोड़ नहीं सकते, ठीक है। चलो कॉपी कर लो जल्दी से और आगे चलते हैं और लास्ट पार्ट इसका मुकम्मल करते हैं। अब इसका जो लास्ट पार्ट है ना मेरा बेटा, वर्क पावर एनर्जी हम मुकम्मल कर चुके, इसी के अंदर एक और रिलेशन से रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन बनते हैं, उस क्वेश्चन पे मैं जा रहा हूं। वो क्वेश्चन माजी में आपको बहुत दफा पेपर में नजर आएंगे, काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम को लेके। मोमेंटम हम डायनामिक्स में ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ठीक है। लीनियर मोमेंटम की बात हो रही है, लीनियर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है M into V, we have already done that, ठीक है। अच्छा भाई साहब, अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की आपसे इक्वेशन पूछता हूं तो क्या है? हाफ एम वी स्क्वायर, ऐसे ही है। अगर मैं यहां पे एम से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो देखना जरा क्या बनेगा, ये बनेगा एम स्क्वायर वी स्क्वायर बटे में आ जाएगा टू एम, हाँ या ना।
अगर मैं यहाँ पे एम वी को एक तरफ कर दूं और ऊपर स्क्वायर आ जाए, अपॉन में क्या आ जाएगा टू एम, क्या बन जाएगा ये P square upon two M. तो आप बार बार देखोगे कि मैं ये रिलेशन यूज कर रहा हूं, काइनेटिक एनर्जी का मोमेंटम के साथ रिलेशन है P square divided by two M. ठीक है मेरा बेटा, पॉइंट समझ आ गया। काइनेटिक एनर्जी का मोमेंटम के साथ रिलेशन क्या है, P square upon two M, समझ आती है। अब यहां पे कभी कभार ना जो अच्छा पढ़ने वाला बच्चा होता है उसके दिमाग में एक डाउट आता है। क्या डाउट आता है? सर आपने एम से मल्टीप्लाई डिवाइड किया मोमेंटम से रिलेशन बनाने के लिए, अगर मैं इसे ऐसे कर देता, हाफ एम वी स्क्वायर होता है ना फॉर्मूला, अगर मैं ऐसे तोड़ के लिख दूं तो ये क्या बनेगा, पी वी अपॉन टू। ये लो, ये भी एक रिलेशन बन गया। अब क्या करना है, बच्चे के दिमाग और दिल में, फेफड़े में, गुर्दे में एक डाउट आता है। क्या डाउट आता है? सर आपने एम से मल्टीप्लाई डिवाइड क्यों किया? मोमेंटम से रिलेशन बनाने के लिए। तो सर अगर आप एम we square को ऐसे लिखते, वी अलग करते, एम वी यहां करते तो भी तो बन रहा है। अगर आपके दिल, दिमाग, गुर्दे, फेफड़े कहीं भी ये डाउट आ रहा है, इसका मतलब आपके दिमाग के ढक्कन आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो गए। अब ये वाला रिलेशन हम कभी भी नहीं लेके जाते, उसका रीजन है। क्या रीजन है? रीजन कॉन्सेप्चुअल है। क्या रीजन है भैया? किसी बॉडी पे जब ताकत लगती है तो वो उसकी वेलोसिटी भी चेंज करती है, मोमेंटम भी चेंज करती है। भैया वेलोसिटी चेंज होती है तो मोमेंटम ऑटो पे चेंज हो जाता है। अब मसला ये है कि आपने किसी बॉडी पे ताकत लगाई तो ये भी चेंज, ये भी चेंज, एक इक्वेशन में दो वेरिएबल्स, ये अच्छा साइन नहीं है। तो एक इक्वेशन में एक ही वेरिएबल होना चाहिए। अब आपने किसी बॉडी के ऊपर ताकत लगाई तो यहां पे देखो मोमेंटम चेंज होगा लेकिन मास चेंज नहीं होगा। ताकत लगा के आप मास चेंज नहीं कर सकते। अगर ताकत लगाने से मास चेंज होता तो जिंदगी में सारे मोटे और पतले लोग दोनों के मसले हल थे। कोई मोटा है वो बोले भाई ताकत लगा थोड़ी, वो पतला हो जाएगा। जो पतला है वो थोड़ी ताकत लगवा के मोटा हो जाएगा। जिम विम के तो कॉन्सेप्ट ही खत्म हो जाते। ठीक है, मेरे लिए भी पतला होना आसान हो जाता। तो पॉइंट समझ में आ रहा है, there is no such thing as, ठीक है। तो इसलिए हम ये वाला रिलेशन लेके चलते हैं, जहन में रखिएगा। अच्छा, इसी से अगर मैं मोमेंटम को सब्जेक्ट बना लूं, तो अगर मैं मोमेंटम को सब्जेक्ट बनाऊंगा क्या बनेगा, P square will be equal to two M K, वही काइनेटिक एनर्जी, अंडर रूट लूंगा तो P will be equal to under root two M K E. ठीक है भाई साहब, ये जहन में रहेगा, कॉपी कर लो जल्दी से, आगे चलते हैं। अब इसके रिलेटेड जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं ना मेरा बेटा, वो क्वेश्चन हमने करने हैं। ऑल्दो के इससे रिलेटेड हमारे पास शॉर्टकट अवेलेबल है, लेकिन मैं वो शॉर्टकट आपको नहीं सिखाऊंगा, उसका रीजन आपको सवाल करने के बाद समझ में आएगा, पहले नहीं आएगा समझ में। तो मैं यहां लिख लेता हूं जो हमने अपने फॉर्मूले अभी पढ़े। अब अच्छे तरीके से आपने देखते चलना है, बहुत आसान सा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बनता है इससे, बहुत आसान सा, बिल्कुल परेशान नहीं होना, बहुत बकरी सा है। सवाल यह है, सवाल यह है, if, if momentum of a body increases by, if momentum of a body increases by 20% then find, find the percentage change in kinetic energy. मेरा बेटा बिल्कुल परेशान हुए बगैर इस तरह के आपने सवाल पहले भी कई दफ़ा देखे होंगे। शॉर्टकट का रट्टा मारना is never a solution to any physics problem. Physics के प्रॉब्लम को समझने का एक ही तरीका है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिफिकेशन। बस इस पे आने से पहले मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे ज़रा आपको पहले, अ, रिवाइज करा दूं। देखो बेटे, अगर कहीं पे लिखा हुआ है ना 20%, तो परसेंटेज का मतलब होता है डिवाइडेड बाय 100, और जब डिवाइड बाय 100 होगा तो डेसिमल दो जीरो है, दो स्टेप पीछे जाएगा, तो एक और एक दो, तो ये लिखा हुआ है 0.2। 20% को मैं 0.2 लिख सकता हूं या 0.2 को मैं 20% लिख सकता हूं। जब परसेंटेज लगा हुआ है तो डेसिमल दो स्टेप पीछे जाएगा, अगर इसको परसेंटेज में एक्सप्रेस करना है तो डेसिमल दो स्टेप आगे जाएगा। जैसे अगर लिखा हुआ है 0.3, दिस इज 30%, कहीं लिखा हुआ है 0.45, दिस इज 45%। क्लियर है? जब हमें किसी चीज़ के बारे में नहीं पता होता तो इनिशियली जहन में रखिएगा, इनिशियली हम चीज़ को मान के चलते हैं कि इनिशियली आपकी चीज़ है 100%। 100% मतलब मैं आपको जो चीज़ दे रहा हूं वो 100% है। मिसाल दे रहा हूं, अगर जैसे मैंने अपने बिजनेस में कुछ पैसा इन्वेस्ट कर दिया, वो जितना भी पैसा है उसे मैं कह रहा हूं 100%, कुछ प्रॉफिट हुआ तो 100% में वो चीज़ ऐड हो जाएगी, नुकसान हुआ तो वो माइनस हो जाएगा। जैसे मैंने इन्वेस्ट किया, उसे कह दिया 100%, at the end of day मेरे पास आया 130%, इसका मतलब मुझे 30% का फायदा हो गया। At the end of day मेरे पास आया 80%, मुझे 20% का लॉस हो गया। सेट हो गया। ये बेसिक चीजें दो चार जहन में रख लेना बस, और कुछ नहीं चाहिए। परसेंटेज कैसे निकालते हैं? डिवाइड बाय 100 करके। सेट है। अब देख क्या क्या रहा है, मोमेंटम ऑफ अ बॉडी अगर आप इंक्रीज करते हो by 20% then find the percentage change in kinetic energy. अच्छा, आपको फॉर्मूला पता है मेरा बेटा, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? P square divided by two M. Set है भाई साहब। आप कह दो कि आपका जो इनिशियल मोमेंटम है वो कितना है? पी है। इनिशियल मोमेंटम क्या है? पी है। देखते चलो आहिस्ता आहिस्ता, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, 10-15 सेकंड में आप खुद भी कर लोगे। इनिशियल मोमेंटम कितना है? पी है। फाइनल मोमेंटम कितना होगा? क्या मैं कह सकता हूं फाइनल मोमेंटम होगा जो इनिशियल मोमेंटम है प्लस जितनी परसेंटेज उसके अंदर चेंज हुई है। हाँ या ना? भैया एक बंदे की सैलरी है 100 रुपए, उसमें 20% का इजाफा हो गया, तो आप क्या बोलोगे? नई सैलरी क्या है? 100 रुपए जो पुरानी सैलरी थी प्लस 20% ऑफ 100 रुपए। हाँ या ना? अरे भैया अगर एक बंदे की सैलरी 100 रुपए है, नई सैलरी अगर 20% इजाफे के बाद आ रही है, how will you calculate that? सौ पर सौ रुपए प्लस 20% ऑफ 100 रुपए। सेट है। तो आपने बोला भैया फाइनल मोमेंटम जो है वो क्या है? जो इनिशियल मोमेंटम था प्लस 20% ऑफ पी। भाई चेंज इतना ही है ना, 20% का चेंज आया है। कहते हैं मोमेंटम चेंज कितना हुआ, मोमेंटम इंक्रीज बाय, तो इंक्रीज था तो यहां मैंने प्लस लगा दिया। अब 20% को मैं लिख सकता हूं 0.2, 0.2 क्यों लिखा, 20 डिवाइड बाय 100, डेसिमल दो स्टेप पीछे आ जाएगा। ये क्या हो गया मेरा बेटा, 1.2 पी बन गया, हाँ या ना? अभी एब्जॉर्ब करते चलो। अच्छा फॉर्मूला आपको पता है, अगर मैं कहता हूं कि मेरे पास इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी बराबर हो जाएगी P square upon two M के, हाँ या ना? अच्छा फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या हो जाएगी, फाइनल मोमेंटम का स्क्वायर अपॉन टू एम। भाई फॉर्मूला ये है ना, P square upon two M. जब इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी तो यहाँ पे मोमेंटम भी इनिशियल आया था, इनिशियल मोमेंटम कितना था, पी के बराबर था। जब काइनेटिक एनर्जी फाइनल है तो मोमेंटम भी कौन सा आ रहा है, फाइनल वाला। अच्छा K final will be equal to final momentum कितना दिया हुआ है, 1.2 पी ऊपर स्क्वायर आ गया, अपॉन में क्या आ गया मेरा बेटा, टू एम। सेट हो गया। स्क्वायर दोनों पे आएगा, 1.2 पे स्क्वायर अलग आएगा, पी पे स्क्वायर अलग आएगा, और टू एम को मैंने इसके नीचे लिख दिया। क्या इस 1.2 को मैं लिख सकता हूं 12 अपॉन 10? बेसिक मैथ्स अगर देखी हुई समझ में आ जाएगा। ये जो मेरे पास P square upon two M है, ये P square upon two M initial kinetic energy के बराबर है, हाँ या ना? और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी है मेरे पास, के है। सर ये कैसे पता चला? इनिशियल काइनेटिक एनर्जी आप वन के लोगे, वन के क्यों ले रहे हो बेटे? इनिशियली जो भी चीज होती है उसे आप 100% लेते हो, तो अगर इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है उसे आप क्या कहोगे, वो है 100% ऑफ के, मतलब वन के, hundred upon hundred is one, ठीक है। तो यह आ गया मेरे पास के, 12 का स्क्वायर कितना होता है 144, अपॉन में 10 का स्क्वायर क्या हो गया 100, ऐसे ही हो गया। अपॉन में जो 100 लिखा हुआ है इसको मैं ऐसे परसेंटेज में एक्सप्रेस कर सकता हूं, हाँ या ना? अपॉन में 100 क्या हो जाएगा परसेंटेज, तो 144% ऑफ के। पहले दोबारा से मैं सारे स्टेप रिवाइज कर रहा हूं, तसल्ली से आराम से देखो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। सबसे आसान क्वेश्चन है ये। मैं इसका शॉर्टकट भी करा सकता था जो आपका आंसर 2 सेकंड में निकाल देगा, उसका फायदा नहीं है, आप फंस जाओगे। क्यों वो भी बताता हूं, पहले सवाल सीखो। देखो भाई, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के लेंगे हमेशा, ये बेसिकली के का कॉन्सेप्ट बता दिया ना, वन के या 100% ऑफ के। सिमिलरली इनिशियल मोमेंटम आप हमेशा पी लोगे या 100% ऑफ पी लोगे या वन पी, एक ही बात है ना, सबका मतलब एक ही है, ठीक है। <clears throat> अच्छा, फाइनल मोमेंटम कैसे निकाला, यहां से आपका काम स्टार्ट है। आप बोलोगे फाइनल मोमेंटम क्या है, देखो इसने कहा मोमेंटम इंक्रीज हुआ बाय 20%, if momentum of the body increases by 20%, तो आपने बोला जो इनिशियल मोमेंटम है प्लस जितना चेंज आया, तो आपने बोला P plus zero point two P one point two P हो गया, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है P square upon two M, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी होगी तो मोमेंटम भी फाइनल वाला आएगा, हो गया। फाइनल मोमेंटम की जगह आया 1.2 पी, ऊपर स्क्वायर आया अपॉन टू एम, स्क्वायर अलग कर लिया, ये हिस्सा आपका के के बराबर हो गया। 1.2 को खोल के लिख दिया 12 अपॉन 10, स्क्वायर आया 144, स्क्वायर आया 100, 144%। ये जो आपके पास वैल्यू आई है, ये आपके पास आई है फाइनल काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू। फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी है, 144%।
अब इसने पूछा क्या था? इसने पूछा था चेंज बताइए। चेंज कैसे निकालते हो आप, जरा मुझे बताओ चेंज कैसे निकालते हो? चेंज निकालते हैं final kinetic energy minus initial kinetic energy. Final kinetic energy कितनी आई है? 144% ऑफ के। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी थी? इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी के, या मैं कह सकता हूं 100% ऑफ के, हाँ या ना? भाई जब इसको, जब इसको परसेंटेज में रखा हुआ है तो इसे भी परसेंटेज में रखे हुए, इसे सिर्फ के नहीं लिख सकते आप, समझना ये बात गौर से बच्चे। इसको आपने परसेंटेज में रखा है तो यहां भी परसेंटेज होनी चाहिए, ये है सिर्फ के ही लिखा हुआ। 100% का मतलब क्या होता है? 100 अपॉन 100, तो माइनस करोगे तो क्या बनता है? 44%। यानी कि अगर आपके पास मोमेंटम 20% चेंज हुआ तो काइनेटिक एनर्जी कितना चेंज हुई? 44%। अब समझो अगर मैं आपसे यही सवाल करता, अब देखो ये सवाल हमारा कितना जल्दी हो रहा है और आपने पूरी लॉजिक भी सीखी है। अगर मैं आपको कहता if momentum of a body increases by 30% तो बताओ, पहले एक बार वीडियो पॉज करके खुद करो, फिर मैं बता रहा हूं। 30% देखो, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के होगी, इनिशियल मोमेंटम पी होगा, फाइनल मोमेंटम क्या होगा? Initial momentum plus percentage change. Initial momentum क्या है? पी एज ऑलवेज। 30% का मतलब 0.3 पी, ऐड करोगे तो 1 पी प्लस 0.3 कितना हो गया? 1.3 पी। ये एज इट इज हो जाएगा, यहां आएगा 1.3 पी का स्क्वायर अपॉन 2 एम, स्क्वायर 1.3 पे भी आया, इस पे भी आया, ये पूरा के के बराबर हो गया, ये हो जाएगा 13 अपॉन 10। 13 का स्क्वायर होता है 169, बेसिक मैथ्स पढ़ा चुका हूं, अपॉन 100, 169%। फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी आ रही है? 169%। चेंज कितना आया? 169% माइनस 100% कितना आया? 69% का। सेम एक्सरसाइज रिपीट करो 40% के साथ। 40% करोगे यहां आएगा 0.4, ये हो जाएगा 1.4, 1.4, 14 अपॉन 10, 14 का स्क्वायर 196 अपॉन में 100, 196%, 196% सेट है। तो अब क्या हो जाएगा? चेंज कितना आएगा? 96% का आएगा। समझ आ गई? सेट है। अब अक्सर यहां पे आपका एग्जामिनर एक काम और कर देता है, क्या? अगर आपका एग्जामिनर मिसाल के तौर पे आपको कहे कि भाई इसके आगे वो कह दे कि मिसाल के तौर पे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है 10 जूल, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या है? 10 जूल है। आपको कह रहा है find the final kinetic energy as well as change in kinetic energy. अब यहां पे उसने सवाल कर दिया मेरा बच्चा चेंज थोड़ा सा। अभी तक हम परसेंटेजेस में घूम रहे थे, हमें पता था इनिशियल काइनेटिक एनर्जी 100% ऑफ के है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी 144% ऑफ के है। के क्या है? Initial kinetic energy. Change कितना आ रहा है? 44% का आ रहा है, माइनस करके निकाल लिया। अब उसने कहा कि अगर इनिशियल काइनेटिक एनर्जी 10 जूल है तो बताइए फाइनल कितनी है और चेंज कितना आ रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, यही सब करेंगे, यही सब करेंगे, बिल्कुल यही सब करेंगे। और फाइनल काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, आज निकालते हैं अभी। फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी आई है? 144%। परसेंट मतलब क्या होता है? Upon 100 multiply by initial kinetic energy. Initial kinetic energy कितनी है? 10 जूल, मल्टीप्लाई कर दो, सिंपल सॉल्व कर लो, आ गया आंसर।
फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी आ रही है मेरा बेटा? 14.4 जूल। चेंज, चेंज कैसे निकालते हैं? फाइनल माइनस इनिशियल। तो भाई 14.4 फाइनल है, 10 इनिशियल है, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, क्या आ रहा है? 4.4 joule. This is the benefit या एडवांटेज अगर आप कॉन्सेप्चुअली चीज को पढ़ते हो, आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, वो किसी भी तरह सवाल घुमा के दे सकता है। समझ आ गया बात? तो आपने इसको करा यहां पे। अगर आप इतना हिस्सा सीख गए हो तो मैं आपको फिर से एक बार ये चीज करा रहा हूं। अब की बार मैं सवाल थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं। देखो अब की बार सवाल चेंज कर रहा हूं, फिर आपको शायद ज्यादा बेहतर अंदाज में समझ में आ जाएगा कि हमने यहां पे शॉर्टकट का इस्तेमाल क्यों नहीं किया। देखो अब आपको सवाल में कहा जा रहा है, आपने पहले ये चार सवाल करने हैं, 20, 30, 40 और 50 वाला भी एक करना। कह रहे हैं if momentum of a body decreases by 20% then find the percentage change in kinetic energy. आपने चूंकि Physics पढ़ी हुई है ढंग से कॉन्सेप्चुअली, आप बोलोगे भैया इनिशियल काइनेटिक एनर्जी को मान लिया के जो के बराबर है P square upon two M के बराबर। सिमिलरली इनिशियल मोमेंटम आपका पी है और फाइनल मोमेंटम कैसे निकालते हैं? जो भी इनिशियल मोमेंटम होता है minus percentage change in momentum. Sir minus क्यों करा अब आपने? माइनस इसलिए किया कि अब उसने क्या कहा, डिक्रीज कह दिया। चलो करो भैया, फाइनल मोमेंटम क्या हो जाएगा? पी माइनस का कितना चेंज हुआ? 20% ऑफ पी। यही तो कह रहे हैं भाई, पहले था पी, अब 20% डिक्रीज हो गया, तो पी माइनस का 20% ऑफ पी, यानी कि ये बन जाएगा पी माइनस का 0.2 पी। इसके पीछे 1 है, 1 में से 0.2 पी निकला तो क्या बना? 0.8 पी। और आप चाहो तो ये समझ भी सकते हो 0.8 पी से मुराद क्या होती है। अगर परसेंटेज में एक्सप्रेस करना है, डेसिमल दो स्टेप आगे जाएगा, अबे हाँ या ना, 0.8 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइडेड बाय 100, यही होगा ना, डेसिमल दो स्टेप आगे जाएगा, एक और एक दो, 80% ऑफ पी। तो बिल्कुल सही कर रहे हैं हम लोग। देखो सवाल पढ़ो क्या लिखा हुआ है, मोमेंटम कितना डिक्रीज हुआ है, 20% डिक्रीज हुआ है, तो पहले अगर 100% था तो अब 20% कम होने के बाद कितना हो जाएगा, 80% हो जाएगा। ये वैसे ही बता रहा था मैं समझाने के लिए, ठीक है। अब आ जाओ आप इधर आओ, आप बोलोगे फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी है, फाइनल मोमेंटम का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m। अच्छा भैया, final kinetic energy will be equal to final momentum कितना है, 0.8 पी। मैंने एक ही स्टेप में दोनों को अलग अलग कर लिया ना, <clears throat> square दोनों पे आ गया। आगे चलो, 8 अपॉन 10 ऊपर स्क्वायर आ गया, मल्टीप्लाई बाय ये क्या इनिशियल काइनेटिक एनर्जी हो गई। 8 क्या चीज़ है, 64 अपॉन में क्या आ गया ये 100 मल्टीप्लाई बाय के क्या बना ये 64% ऑफ के। फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी आई है, 64% ऑफ के। इनिशियल कितनी थी, 100% ऑफ के। चेंज निकालना है, चेंज कैसे आएगा, चेंज कैसे आएगा? फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल है 64% ऑफ के, इनिशियल है के और के के पीछे 1 है, 1 का मतलब 100% है, 100% ऑफ के। चेंज कितना आ रहा है? माइनस का 36% ऑफ के। यानी कि अगर आप मोमेंटम को 20% डिक्रीज करते हो तो kinetic energy will decrease by factor of 36%। समझ आ गया? सिमिलरली अगर मैं यहां कहता decrease by factor of 30% तो क्या होता? ये एज इट इज चलता, यहां आता 0.3, 1 माइनस 0.3 वुड हैव बीन 0.7, 0.7, 7 अपॉन 10, 7 का स्क्वायर 49, यहां आता 49%, 49 माइनस 100 करते माइनस का 51% चेंज आता। पॉइंट समझ आया? अब, अब मसला क्या है, अगर मैं आपको शॉर्टकट पढ़ाता तो इंक्रीमेंट मोमेंटम के लिए अलग शॉर्टकट होता, डिक्रीज करने के लिए शॉर्टकट अलग होता। अभी आगे दो तरह के और सवाल आएंगे, उनके लिए शॉर्टकट अलग होता। आप इसी में भूल भुलैया में घूमते रहते, कब कौन सा कहां पे क्या शॉर्टकट लगाना है। दिस वाज द रीजन के शॉर्टकट नहीं कर सकते थे। अगर आपकी मेमोरी बहुत अच्छी भी थी, रट्टा भी लगा सकते थे, तो क्या होता कि आप इन चारों के लिए एक शॉर्टकट का रट्टा मार लेते। लेकिन अगर यही सेम क्वेश्चन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एनर्जी ऑफ अ कैपेसिटर का आता, फंस जाते। अब आप कर सकते हो कैसे, हमने सीख लिया अभी K equal P square upon two M वाला। एनर्जी ऑफ अ कैपेसिटर का फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर। अगर मैं आपको कहता हूं पोटेंशियल 20% इंक्रीज हो गया, बताएं एनर्जी स्टोर्ड बाय कैपेसिटर कितने परसेंट इंक्रीज होगी? आप सेम तरीके से निकाल सकते हो, बिल्कुल सेम तरीके से। इनिशियल पोटेंशियल वी मान लिया, इनिशियल एनर्जी ई मान ली, फाइनल एनर्जी हो जाएगी फाइनल पोटेंशियल का स्क्वायर सी अपॉन टू के बराबर। उसके बाद लेके आगे सॉल्व कर सकते हो। लेकिन अगर आपने शॉर्टकट से रट्टा मारा हुआ होता है, आप ये काम नहीं कर सकते। समझ आ गई बात की? दिस इज द रीजन कि हम शॉर्टकट अवॉइड करा रहे होते हैंगे। ठीक है मेरा बेटा, चलो अब इसी में एक और सवाल देखते हैं। अभी तक हम मोमेंटम को चेंज कर रहे थे और काइनेटिक एनर्जी का चेंज हम साथ-साथ कैलकुलेट कर रहे थे। ठीक है, <clears throat> अब कहानी में थोड़ा ट्विस्ट लाते हैं और मेरा बेटा काइनेटिक एनर्जी को चेंज करते हैं। <clears throat> अगर मैं कहता हूं if kinetic energy of a body increases by 100%, kinetic energy of a body increases by 100%, then find the percentage change in momentum. देखो बेटे बिल्कुल सेम सवाल है, बस फर्क क्या है, पहले मोमेंटम चेंज करके काइनेटिक एनर्जी पे इंपैक्ट देख रहे थे, अब क्या है, अब काइनेटिक एनर्जी चेंज करके मोमेंटम पे इंपैक्ट देख रहे हैं। दैट्स द ओनली डिफरेंस जो यहां पर है और कोई फर्क इसके अंदर अपने पास नहीं है। समझें जरा बात को समझें। वही है भाई, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी को आपने कह दिया के या 100% ऑफ के, इनिशियल मोमेंटम को आपने कह दिया पी या 100% ऑफ पी। अब इसने कहा गया Kinetic energy of a body increases by 100%, मतलब, मतलब ये कि final kinetic energy is initial kinetic energy plus 100% of initial kinetic energy. अरे भैया ऐसे ही तो कैलकुलेट करते हैं, कैसे निकालते हो? एक बंदे की सैलरी है उसमें 20% का इजाफा हुआ, कैसे निकालोगे? जो इनिशियल सैलरी है प्लस 20% ऑफ द इनिशियल सैलरी, ऐसे ही होगा। सिंपल हो गया ये। ये कितना है? के। 100% का मतलब क्या होता है? 1 के। कितना हो गया ये? मिला के हो गया अपने पास 2 के। क्लियर है? कितना हो गया? 2 के हो गया। सेट है? आ जाओ भैया, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है? अंडर रूट टू एम के। जब इनिशियल मोमेंटम है तो काइनेटिक एनर्जी भी इनिशियल होगी। अच्छा, अगर मैं फाइनल मोमेंटम की बात करूंगा तो ये क्या हो जाएगा? Under root two M K F final kinetic energy आएगी। अच्छा, फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी है? टू के के बराबर है। अब यहां पे आपने गलती क्या नहीं करनी, इस 2 को इस 2 से मल्टीप्लाई नहीं करना आपने। क्यों बेटे? वरना फॉर्मूला में कन्वर्ट कैसे करोगे? देखो ये टू एम के एक तरफ हो गया और ये 2 एक तरफ हो गया। इस 2 को इस 2 से मल्टीप्लाई करने वाली भयानक गलती कभी नहीं करना। वजह बेटे देखो हम करने क्या लगे, हम अंडर रूट टू को इस वाले 2 को अलग किया और इस वाले जो अंडर रूट टू एम के है इसको मैं कह दूंगा ये किसके बराबर है? पी के बराबर है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करके बैठ जाओगे तो मैं पी को कैसे कहूंगा? वो पॉइंट समझ आ गया? तो फाइनल मोमेंटम कितना हो रहा है? अंडर रूट टू पी के बराबर है और अंडर रूट टू बेसिक मैथ्स में सिखाया था 1.414 के बराबर होता है और आगे क्या आ गया? पी आ गया। अगर मुझे इससे परसेंटेज में एक्सप्रेस करना है, परसेंटेज में जब एक्सप्रेस करते हैं डेसिमल दो स्टेप आगे जाते हैं, परसेंटेज खत्म करते हैं डेसिमल दो स्टेप पीछे आता है। अरे भैया सिखाया था ना 1.414 परसेंटेज में लेके जाना है तो क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो डेसिमल दो स्टेप आगे जाएगा, क्या बनेगा 141.4%। क्या बना ये, डेसिमल दो स्टेप आगे गया तो 141.4% ऑफ पी। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास आया फाइनल मोमेंटम। अब आपसे इसने पूछा क्या था, इसने बोला था चेंज बताइए, चेंज कैसे निकालेंगे, इसमें से इनिशियल को माइनस कर देंगे, फाइनल माइनस इनिशियल। फाइनल कितना है 141.4%, इनिशियल कितना है 100%, माइनस करोगे तो परसेंटेज चेंज इन मोमेंटम कितना आएगा 41.4% आएगा, 41.4% ऑफ पी। हाँ मेरा बेटा समझ आई बात? अगर समझ में आ गई है इसको करो इंक्रीजेस बाय, अगर मैं इसको करता हूं लेट से इंक्रीजेस बाय 300%, क्या करता हूं इसे मैं लेट से इंक्रीजेस बाय 300%, देखो क्या होगा, एज इट इज चलेगा, यहां आएगा थ्री के, थ्री के प्लस के कितना हो गया फोर के, फोर के यहां पे आएगा, यहां आएगा 4, ये टू एम के as it is, two M के अपना पी कह दोगे, ये जो 4 था 4 का रूट कितना होता है 2, यहां 2 आ जाएगा, 2 का मतलब हो गया 200%।
Two hundred percent. Two hundred percent का मतलब क्या हो जाएगा कि चेंज आया हंड्रेड परसेंट का, इनिशियल था हंड्रेड परसेंट, फाइनल है टू हंड्रेड परसेंट, चेंज कितना आया? चेंज हमारे पास आया कितने का मेरा बेटा? हंड्रेड परसेंट का। क्लियर हो गया। इसी तरह वो ये भी कह सकता है कि भाई अगर मिसाल के तौर पे हमारे पास जो इनिशियल मोमेंटम था वो मिसाल के तौर पे टेन न्यूटन, टेन क्या उसका यूनिट क्या होती है, एम वी से अगर मैं निकालूंगा तो ये हो गया kilogram metre per second, second से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे, हाँ ठीक है, न्यूटन सेकंड। वो आपको कहता है भाई इनिशियल मोमेंटम अगर आपका टेन न्यूटन सेकंड है, बताइए फाइनल मोमेंटम क्या है, इसी सवाल में अगर कह रहे हैं तो फाइनल मोमेंटम क्या हो जाएगा, one point four one four into P. काम आप यही करोगे, इनिशियल मोमेंटम गिवन है, ये एक्सप्रेशन आ गई, आखिर में क्या करोगे one point four one four multiply by ten कर दोगे, क्या बन गया फोर्टीन पॉइंट वन फोर आ गया। इनिशियल गिवन है टेन, फाइनल कितना हो गया फोर्टीन पॉइंट वन फोर। चेंज कैसे निकालेंगे, दोनों को माइनस कर दोगे। भैया समझ आ रहा है, क्लियर हो गया? अच्छा, अगर समझ में आ रहा है, बिल्कुल लास्ट चीज इसके अंदर, अगर मैं आपको सेम सवाल में बोलूं कि मोमेंटम को अगर मैं डिक्रीज कर दूं, अभी तो मैं इंक्रीज कर रहा था जब से मोमेंटम को, अगर मैं मोमेंटम को डिक्रीज कर दूं, लेट से मैं कहता हूं मिसाल के तौर पे कि भैया मोमेंटम ऑफ अ बॉडी, ताकि सारे केसेस हो जाए ना, डिक्रीजेज बाय थर्टी सिक्स परसेंट, कितना डिक्रीज हुआ thirty six percent, find the percentage change in P. अभी भी सवाल में नहीं आया तो मैं फिर से नए सिरे से स्टार्ट करा रहा हूं, देख लो। कहता है kinetic energy of a body decreases by thirty six percent. सबसे पहले तो आपने काइनेटिक एनर्जी को मेरा बेटा कह दिया के, इनिशियल मोमेंटम को मेरा बेटा आपने कह दिया पी के बराबर, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही है, मतलब final kinetic energy will be equal to initial kinetic energy minus जितना चेंज आ रहा है, that is thirty six percent of initial kinetic energy. Set है। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी है, के माइनस थर्टी सिक्स परसेंट, मतलब जीरो पॉइंट थ्री सिक्स ऑफ के। यहां लिखा है वन, वन में से जीरो पॉइंट थ्री सिक्स निकालेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स फोर बन जाएगा। ऐसे ऐसे भी कर सकते हो कि भाई यहां अगर मैं हंड्रेड परसेंट लिखता हूं, हंड्रेड परसेंट माइनस थर्टी सिक्स परसेंट कितना होगा, सिक्सटी फोर परसेंट, सिक्सटी फोर परसेंट क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स फोर के। जैसे लिखना चाहो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलो भैया, जब हम आगे चलते हैं तो हमें पता है इनिशियल मोमेंटम बराबर है two M initial kinetic energy के, फाइनल मोमेंटम हमारे पास बराबर है, हमारे पास बराबर है two M multiply by the final kinetic energy के। क्लियर है? अगर हम इसको ला करके यहां पुट करेंगे तो ये बनता है two M multiply by final kinetic energy कितनी आई है, जीरो पॉइंट सिक्स फोर के। अब जो भयानक मिस्टेक या वाहियात काम आपने नहीं करना वो है जीरो पॉइंट सिक्स फोर को टू से मल्टीप्लाई नहीं करना, क्योंकि वरना फॉर्मूले में ये चीज़ कन्वर्ट नहीं होगी। तो ये हो जाएगा भाई साहब under root two M K multiply by इस जीरो पॉइंट सिक्स फोर को मैं ऐसे लिख सकता हूं सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाय हंड्रेड, हाँ या ना, हाँ या ना लिख सकते हैं ना।
लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो मेरे पास अंडर रूट टू एम के है, ये बेसिकली किसके बराबर हो गया, ये इनिशियल मोमेंटम के बराबर हो गया। 64 का रूट क्या होता है 8, और 100 का रूट क्या होता है 10। तो क्या बना ये 0.8 पी बन गया, ऐसे ही बन गया ना मेरा बेटा, 0.8 पी बन गया। परसेंटेज में एक्सप्रेस करेंगे, डेसिमल दो स्टेप आगे जाएगा, यानी कि 80% ऑफ पी हो गया, सेट हो गया। यानी कि समझना जरा, समझना गौर से समझना, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी आपकी 100% थी, आपने 36% काइनेटिक एनर्जी कम कर दी, मोमेंटम डिक्रीज कितना हुआ 80%? बिल्कुल भी नहीं, मोमेंटम डिक्रीज हुआ 20%। सर क्यों, ये तो 80 आया है मेरे लाल, ये जो 80 आया है ये क्या है, ये आया है फाइनल मोमेंटम। चेंज कैसे निकालते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल, 80 माइनस 100, चेंज कितना आया है 20% का। यानी कि अगर आप काइनेटिक एनर्जी को 36% कम करोगे तो मोमेंटम कितना डिक्रीज होगा, momentum will decrease by a factor of 20%। Clear है मेरा बेटा? सबसे पहले आपने इनिशियल काइनेटिक एनर्जी को के कह दिया, इनिशियल मोमेंटम को पी कह दिया। इसने कहा काइनेटिक एनर्जी 36% डिक्रीज हुई, तो आपने कहा जितनी इनिशियल थी उसमें 36% माइनस कर दो, ये निकाल लिया हमने। फिर ये फॉर्मूला आया, फाइनल काइनेटिक एनर्जी डाली, वैल्यूज लाके पुट करी यहाँ पे, टू एम के को सेपरेट किया, ये हो गया सिक्सटी फोर अपॉन हंड्रेड, ये हो गया मोमेंटम के बराबर, ये हो गया 8, ये हो गया अपने पास 10, 0.8 पी परसेंटेज में कन्वर्ट किया 80% of P. This is the final momentum. Initial था 100%, कम होके कितना रह गया 80%। चेंज कैसे निकालेंगे, फाइनल माइनस इनिशियल, 20% आ रहा है चेंज। अब अगर ये एक्चुअल वैल्यू भी दी होगी तो भी कर लोगे, इनिशियल मोमेंटम पता है, फाइनल निकालना है आपको, ये वैल्यू गिवन है ना, पुट कर दो लाके, 0.8 मल्टीप्लाई बाय 10, 10 इनिशियल गिवन था, कितना आया 8 न्यूटन सेकेंड, यानी कि 10 न्यूटन सेकेंड था। जब आपने काइनेटिक एनर्जी 36% कम करी तो कितना हो गया 8 न्यूटन सेकेंड। चेंज कितने का आया, 2 न्यूटन सेकेंड का चेंज आया। मेरा बेटा these were the concepts related, related to work, power and energy. पूरा चैप्टर हमने एक शॉट में रिवाइज किया है, उम्मीद है आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आया होगा, मजा भी आया होगा, ठीक है। तो आपने मुझे बताना है लाजमी कि आपको समझ में आया, मजा आया और क्या आपको नई चीजें सीखने को मिली या नहीं मिली।